Hi guys, good afternoon to all of you. क्या हाल चाल आप लोगों का? स्वागत है सही बच्चों का आज के आपके इंटर के लेक्चर नंबर टू में। लास्ट लेक्चर के सेटल डाउन हो जाओ फटाफट से, जो भी बच्चे बीच में घूम रहे हैं। हाँ भाई, हेलो। सभी लाइव वाले स्टूडेंट्स का भी बहुत बहुत स्वागत है। और शुभम कुमार और जो भी मेरी टीम से लाइव देख रहा है, अगर लाइव चैट में कोई भी अनवांटेड कमेंट आए तो टाइम आउट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा ब्लॉक कर देना। हाँ जी, चलो जी। बेटा आप लोग लेट हो, चलिए जी स्टार्ट करेंगे। लास्ट क्लास का आप लोगों को याद है कुछ कि जब भी हम किसी क्लाइंट का इंटरनल ऑडिट करते हैं, ओ सॉरी इंटरनल ऑडिट नहीं करते, हम स्टैट ऑडिट करते हैं, तो उसका सबसे पहला स्टेप क्या होता है? सर हम सबसे पहले ना जाकर क्लाइंट से उसके फाइनेंशियल लेंगे और उस फाइनेंशियल की चेकिंग स्टार्ट कर देंगे। नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। हम सबसे पहले क्लाइंट प्लेस पर जाएँगे और सबसे पहले वॉक थ्रू करेंगे। वॉक थ्रू के अंदर क्या करते हैं सर? हम वॉक थ्रू के अंदर तीन काम करते हैं। सबसे पहले हम उस कंपनी का जिस भी एरिया का मैं ऑडिट करने की सोच रहा हूँ, जैसे कि लेट्स से एग्जांपल लेते हैं परचेज, उस परचेज के पूरे प्रोसेस को मुझे क्या करना पड़ेगा? अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। सेकंड स्टेप पे हम उस प्रोसेस के अंदर कंपनी में कितने रिस्क हैं उन रिस्क को अंडरस्टैंड करेंगे। एंड थर्ड वन, उन रिस्क को उन रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, अब आप मेरे वर्ड्स को थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, उन रिस्क को मिटिगेट करने के लिए या फिर रिड्यूस करने के लिए कंपनी, आवाज बहुत तेज है, आप लोग अपनी गुल्लू गुल्लू तो बंद करो, आवाज बढ़ाएँगे, आप शांत हो जाओ एक बार, आवाज इंक्रीज करवा देंगे, ऑडियो बढ़वा देंगे आपके लिए। बेटा हाँ जी, तेरह हजार आपने मेरे को दिए हैं, मेरे को सुनो अभी, कोई बात नहीं, छोड़ दो, भाड़ में जाने दो जो भी है, आपने सिर्फ, मैं बोलूँगा सिर्फ अब, ठीक है, सुनिएगा।
कंट्रोल्स को कम करने के लिए, देखो मैं दो वर्ड यूज कर रहा हूं, अब आपको ध्यान से सुनना होगा। मैनेजमेंट क्या करती है? अब आवाज सही आई? आवाज प्रॉपर है यार, आप नहीं आ रही, कम आ रही है, थोड़ा सा और बढ़ा दो, एक सेकंड। आप पांच मिनट के बाद हम डिसाइड करेंगे कि आवाज कम है या ज्यादा है, आफ्टर फाइव मिनट्स। मैनेजमेंट क्या करती है, जो रिस्क है उस प्रोसेस के अंदर, उन रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, मैंने दूसरा एक और वर्ड यूज किया है, या फिर रिड्यूस करने के लिए वो क्या लगाते हैं, कंट्रोल लगाते हैं। आप एक ऑडिटर उन कंट्रोल को भी वॉक थ्रू के अंदर टेस्ट करता है, अरे नहीं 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 नहीं, अंडरस्टैंड करता है। टेस्टिंग तो स्टेप नंबर वन पे कभी भी, तो वॉक थ्रू के अंदर हमने तीन काम किए, understanding the process, understanding the risk and understanding the control to reduce और मिटिगेट those risk. जब हमारा स्टेप नंबर वन कंप्लीट हो गया वॉक थ्रू, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे हम सोचेंगे, एक डिसीजन मेकिंग लेंगे। उस डिसीजन मेकिंग में हम क्या करते हैं, याद करो, हम ये सोचते हैं कि जो क्लाइंट ने कंट्रोल्स बना रखे हैं या जो हमें डिस्कशन में बताया गया है, क्या वो कंट्रोल की डिजाइनिंग सही है या नहीं। याद है वो डिजाइनिंग वाली बात? दोबारा बताता हूं एक बार। मान लीजिए आप सब लोग इस क्लासरूम में आए, there is a risk. देखो हर कंपनी के हर स्टेप पे आपको एक चीज देखने को मिलेगी, that is risk. अब इस क्लासरूम में जब स्टूडेंट आए तो एक रिस्क था, वो रिस्क बताओ क्या था? अरे वो आपका रिस्क था, मेरा रिस्क बताओ। मेरा रिस्क ये था कि हो सकता है कुछ अनऑथराइज एंट्री हो गई हो। यस और नो? यार धंधे वाले दिमाग से सोचना चालू करो अब आप प्लीज। एक बिजनेस पे रिस्क क्या था? एज ए कंपनी सोचो, अभी एज ए ऑडिटर मत सोचना, एज ए कंपनी सोचो मेरे बिजनेस में रिस्क क्या था। दो पार्टी इन्वॉल्व है। अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करूं तो in this current scenario two parties are involve और two different companies are involve. One is CA India and other one is IGP. अब ऐसा हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट अनऑथराइज तरीके से आकर बैठ जाएं, यहां पे मेरा फाइनेंशियल रिवेन्यू लॉस है, हाँ या नहीं, है ना? तो अब मैं कंट्रोल लगा सकता हूं कि तिवारी जी आपने हर बच्चे की एंट्री को प्रॉपरली चेक करना है, हाँ या ना? तिवारी जी कहेंगे जी बताओ कैसे चेक करना है, मैं तो नजरें देख लिए बता देता हूं एडमिशन है या। तो ये एक मेरा कंट्रोल है। ये क्या एक IGP ने कहा कि पिछले 12 साल से 15 साल से तिवारी जी स्कैनिंग मशीन से कम नहीं है। वो बच्चे को बच्चा, अरे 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 सुनो, बच्चा जैसे ही गुजरता है उनको पता होता है कि इसकी फीस कितनी आ चुकी, इसका नाम क्या है, इसके पिताजी का नाम क्या है। सुनो सुनो सुनो, अब आप भावना लो भाई, अब कंसेप्ट में हम, ठीक है। मैंने कहा यार ये क-, अब ऑडिटर आए, आप बच्चों को तो पता है ये कंट्रोल इफेक्टिव है। अब ऑडिटर साहब आए और उन्होंने कहा यार ये कंट्रोल, मैंने पूछा, मैं, मैं मैनेजमेंट हूं, मान लो हमारे ऑडिटर साहब आए कि आप सर रिवेन्यू कैसे इंश्योर करते हो कि कंप्लीट है। मैंने कहा हर बच्चे की एंट्री चेक होती है। उसने कहा कैसे? मैंने कहा देखो ये रहे। उसने कहा यार एक second, now I am on the concept. मैंने पहले भी बोला है मजाक करेंगे भरपूर करेंगे, लेकिन अगर आपका बेस हिल गया ना तो मैं मंजिलें नहीं खड़ी कर पाऊंगा। तो ऑडिटर कहता है कपिल साहब अब मैं मैनेजमेंट हूं, यार ये कंट्रोल की डिजाइनिंग तो मुझे समझ नहीं आ रही आपकी, आपका कंट्रोल मुझे इफेक्टिव नजर। मैं तो सोच के आया था कि आपने स्टूडेंट्स को एक I card दे रखा होगा जिसपे एक बारकोड होगा और आपने कोई ना कोई मशीन लगा रखी होगी, जब भी कोई स्टूडेंट आएगा अपने बारकोड को स्कैन करेगा, अगर वैलिड बारकोड है एंट्री अप्रूव हो जाएगी, he will inside the classroom. मैंने कहा फिर तो इसमें भी रिस्क है। क्या रिस्क है? उसने कहा अभी सोचो, सुनो सिर्फ सर, एक बंदा एक एंट्री लेके आ गया, यहां से बंदा एक दूसरा बंदा कहे भाई तेरे I card दियो, वो बाहर जाएगा और वापस से नए बच्चों को लेके एंट्री कर लेगा, अभी भी रिस्क है। मैंने कहा कैसी बात करते हो, एक बारकोड कितनी बार स्कैन होगा? एक ही बार स्कैन होगा। उसने कहा अच्छा फिर भी रिस्क है। मैंने कहा क्या रिस्क है? कि आज मैं जाऊंगा कल तुम्हारी भाभी जाएगी। मैंने कहा ये रिवेन्यू लॉस नहीं है, ये रिवेन्यू लॉस, हाँ ये बात सही है, जहां पे मैं दो लोगों की फीस ले सकता था वहां मुझे एक बंदे की, एक पर्सन की फीस मिली, हाँ या ना। लेकिन मेरी सीट कितनी ब्लॉक हो रही है एक दिन में? एक ब्लॉक हो रही है। मूवी टिकट कोई भी खरीदे जाए कोई भी, किसको क्या फर्क पड़ता है, थिएटर वाले की तो एक सीट गई है ना। तो मेरा ये शो है, 400 सीट है, मुझे 400 की फीस दे दो, कोई भी आके बैठे, हाँ या ना। हाँ अगर 5 चेयर एक्स्ट्रा लगे तो मैं 5 चेयर की फीस अलग से, बेटा कंट्रोल के प्रोस्पेक्टिव से समझो। तो ये रिस्क तो है कि आपने फीस ली एक्स से, I card बना एक्स का, लेकिन आ कौन रहा है वाई। मैंने कहा इस रिस्क को ना मैं एक्सेप्ट कर लेता हूं, क्योंकि ये रिस्क मेरे लिए बहुत मटेरियल नहीं है, फाइनेंशियल इसका कोई बहुत ज्यादा इंपैक्ट नहीं है। तो ऑडिटर ने वॉक थ्रू के अंदर क्या किया, सबसे पहले प्रोसेस को समझा, उस प्रोसेस के अंदर हर स्टेप पे बहुत सारे क्या थे, रिस्क थे, उन रिस्क को अंडरस्टैंड किया, उन, उन रिस्क को या तो मिटिगेट किया होगा मैनेजमेंट ने। हालांकि सही बताऊं कभी भी किसी रिस्क को मिटिगेट करना तो पॉसिबल ही नहीं है।
आप कितने भी कंट्रोल बना दो, कोई ना कोई वो कंट्रोल तोड़ के आपको दिखा देगा। तो चांसेस ऑफ मिसस्टेटमेंट या चांसेस ऑफ लॉसेस हमेशा, मैं कितने भी कंट्रोल क्यों ना लगा दूं, मैं कहूंगा I card छोड़ो, बार कोड, अब तो फेस स्कैन होगा। आजकल आपका मोबाइल आपका फेस स्कैन करता है ना कि बच्चा जैसे ही आएगा गेट खुलेगा। मैं कह रहा हूं उसका भी तोड़ मिल जाएगा बच्चों को, उसका भी कोई ना कोई डेविएशन हो जाएगा। यस और नो? तो जनरली मैनेजमेंट क्या करती है, कंट्रोल लगाकर अपने रिस्क को रिड्यूस करती है। जीरो कर पाएगी क्या कभी भी? सर जीरो नहीं कर पाएगी। वो क्यों नहीं कर पाएगी? सर ह्यूमन एरर हो सकते हैं, IT system में फेलियर हो सकता है। कंट्रोल किसने बनाया? मैं कौन हूं फिलहाल? किसने कंट्रोल बनाया? मेरे बुआ का लड़का आ गया, मेरे चाचा का लड़का, इस बार सीए कर रहा है वो, उसका फोन आया था भैया आपकी क्लास लेने आना है। मैंने कहा आ जाना भाई। मेरे सगे चाचा का लड़का, वो अभी लाइव देख रहा होगा शायद, ठीक है। उसने कहा भैया मेरे को आपकी क्लास लेनी है। मैंने कहा ठीक है भाई आ जा, ये पूछने की क्या बात है। अब एक बात बताओ, कंट्रोल बनाया था कि क्लास के अंदर बिना फीस के एंट्री नहीं होएगी, मैंने बनाया था, क्या उस बच्चे की हो रही है? हो रही है। किसने ब्रेक किया कंट्रोल? मैनेजमेंट ने। तो क्या मैनेजमेंट अपने कंट्रोल को ओवरराइड कर सकती है? कर सकती है जी। तो आप कैसे बोल सकते हो सब कुछ सही है, जब जिसने बनाया उसी ने अगर ब्रेक कर दिया तो कैसे हंड्रेड परसेंट सही कैसे हुई चीजें? तो कभी भी, और एक अपने को कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस भी करना पड़ता है। आज हर एक स्टेप की एक कॉस्ट होती है। मुझे लग रहा है कि अगर मैं बच्चों का फेस स्कैन करवाता हूं तो it will cost me ten lakh rupees. या फिर दूसरा ऑप्शन है Tiwari ji, in that case में भी तीन से पांच स्टूडेंट अनऑथराइज एंट्री ले ले तो the overall loss to me may be like let's say दस बच्चे की भी फीस ले ली जाए तो लाख रुपए मोटा मोटा। तो मैंने कहा यार now tell me, it's good to install face scanning machine और Tiwari is best for us? Tiwari is best for us, क्योंकि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस यही कहता है भाई अपने को किसी बिजनेस स्टेप पे कितना लॉस हो सकता है, तो मैनेजमेंट को यह देखना पड़ेगा कि अपने को इसको कितना कम करना है और कम करने की कॉस्ट क्या है, फायदा कितना होगा। तो ये सारी चीजें देखने पड़ेंगे या नहीं पड़ेंगी? तो मैनेजमेंट भी जो कंट्रोल लगाती है ना वो रिस्क को रिड्यूस करने के लिए लगाती है। अब जब ऑडिटर वॉक थ्रू में अंडरस्टैंडिंग ले लेता है तो ही decide by his professional judgement. बेटा एक होती है जजमेंट, एक होती है, दोनों में क्या डिफरेंस है?
जजमेंट तो आज आप भी ले रहे हो कि कपिल सर कैसे लग रहे हैं, मोटापे से भरे हुए हैं, हाँ या ना? आप, आप बहुत सारी जजमेंट ले रहे हो, लेकिन एक जजमेंट आप लोगे 50 क्लास के बाद, यस और नो, कि भाई क्या पढ़ा दिया, ऑडिटर बना दिया, आपका लेवल अलग होगा आज की सोच में और 50 दिन के बाद की सोच में क्या डिफरेंस होगा? मैं कह रहा हूं आज की सोच में और 5 दिन के बाद की सोच में, after 5 class your thinking will be changed. आप आज भी जजमेंट ले रहे हो, after 5 class you have some judgement, but that will be a professional judgement. क्यों? क्योंकि आपने उसके लिए प्रॉपर ट्रेनिंग ली है, आपने लर्निंग ली है। तो ऑडिटर भी क्या करता है, after understanding the process, risk and control, on the basis of his past experience, जो उसने नॉलेज गेन किया है उसके बेस पे वो डिसाइड करता है कि इस कंपनी ने जो कंट्रोल लगा रखे हैं, जो डिजाइन किए हुए हैं, क्या ये कंट्रोल मेरी जजमेंट पे इफेक्टिव है भी या नहीं है। अगर मुझे लगता है कि भाई इफेक्टिव नहीं है, then I will not move to the second step, जो कि क्या था, टेस्ट ऑफ, मैं उस स्टेप पे जाऊंगा ही नहीं। जब जो चीज बेकार है उसको चेक करने का कोई मतलब है क्या? अब फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे बगल में भाई बैठा है, आपने इसको देखा, आपने कहा साला चश्मिश है, आपको पसंद ही नहीं आया, तो आप बताओ आप बात आगे बढ़ाओगे? बताओ आप बात नहीं, आप बात आगे ही नहीं बढ़ाओगे। क्यों? लोंडा अपनी पसंद का ही नहीं है। जब कंपनी के कंट्रोल ही हमारी जजमेंट में, ओ सॉरी, हमारी प्रोफे, अब देखो मैं ऐसे गलतियां करूंगा, एक ही खी के साथ अगर आप मेरे को सही जवाब भी दोगे तो मुझे ज्यादा अच्छा लगेगा। जब आप कंट्रोल की डिजाइनिंग पे एक डिसीजन मेकिंग कर रहे हो and you are deciding on the basis your judgement, no sir, on the, on the basis of your professional judgement जो आपने ट्रेनिंग की वजह से हासिल की है, we are deciding, we are thinking that the controls are not effective, तो आप मुझे बताइए क्या कंट्रोल टेस्टिंग पे मैं जाऊंगा क्या? आप कभी नहीं जाएंगे। अब आपके मन में एक सवाल आएगा, सर ऐसे केस में फिर मैं इन फाइनेंशियल पे कैसे रिलाय करूंगा? आएगा ना? तो ये सारी बातें कैसे क्या होगा जब कोई नेगेटिव सिचुएशन आए। मैंने आपको बोला कंट्रोल टेस्ट कर लो, सेकंड कंट्रोल की डिजाइनिंग तो बढ़िया लग रही है, लेकिन जो मैनेजमेंट में बोला वो मान ले क्या? तो अब हम उसको चेक करेंगे सेकंड स्टेप पे जाके, उसको क्या बोलते हैं। जब मैंने टेस्ट ऑफ कंट्रोल किया तो we have identified कि कथनी, समझते हो हिंदी, और करनी में दोनों में क्या है डिफरेंस है भाई। जो उन्होंने हमें इंक्वायरी के अंदर बताया था, जो उन्होंने हमें डिस्कशन में जो कंट्रोल्स बताए थे, और एक्चुअल में तो वो कंट्रोल है ही नहीं। तो क्या करें?
हाँ या ना? तो आपके माइंड में ना अब मैं आप, आपको एक बेसिकली एक काम दे रहा हूं, वो प्लीज आप ध्यान रखिएगा फॉर दी नेक्स्ट 15 क्लास। आपका दिमाग ना अब बहुत एक्साइटेड हो जाएगा कि ऐसे होगा तो क्या होगा, वैसे होगा तो क्या होगा, ये कंट्रोल फेल हो गया तो क्या होगा, क्योंकि अभी मैं आपको एक नई जर्नी पे लेके जाऊंगा आज। लेकिन मैं आपको जर्नी पे जो लेके जाऊंगा वो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ लेकर जाऊंगा कि लद्दाख जाना है, अपने पास बढ़िया सी एक फॉर्च्यूनर गाड़ी है और हम यहां से निकलेंगे। मैं आपको बताऊंगा रास्ते में चंडीगढ़ आएगा, मनाली, शिमला आएगा, मनाली आएगा, जो भी रास्ता आएगा। अब अगर मैं उसमें ये बोलूं कि टायर फट जाएगा तो क्या होगा, हाँ या ना? गाड़ी पलट गई तो क्या होगा, हमारे बीच में कोई एक बंदा था वो लुढ़क गया तो क्या होगा, तो फिर हम लद्दाख ही नहीं पहुंच पाएंगे, हाँ या ना? तो पहले मैं तुम्हें पूरा रास्ता दिखाकर लेकर आऊंगा, शुरू से लेकर एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ कि हमारी गाड़ी सही चल रही है। जब आप एक बार पूरा माइंड मैप मेरे साथ सीख लेंगे ऑडिटिंग का, तब मैं आपको हर सिचुएशन पे बताऊंगा कि ऐसा अगर ये नेगेटिव स्टेप हो जाए तो आपको क्या करना है, अगर ऐसा होता है तो आपको क्या करना है। आप लोग बड़े, अभी आपकी एज क्या होगी, 18, 19, 18, 19, 20, राइट? 15 से 20 के बालक हो आप, 15 वाले भी होते हैं बेटा। 18 साल में, 19 साल में फिर सीए कैसे हो जाती है? इसका मतलब कोई ना कोई 15-16 का भी कर रहा है ना, इंटर कर रहा है ना। तो बेसिकली आपकी एज 16 टू 20, 21 के बीच में मान लेते हैं। अब आपका मन जो है बड़ा चंचल है, तो उस चंचलपन को थोड़ा सा कंट्रोल में रखना। मैं आपको वादा करता हूं, जहां तक आपकी सोच जाती है मेरी वहां से शुरू होती है, ठीक है? तो बस ये चीज ध्यान रखना। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है सोचना ही बंद कर दो, ये बड़ा दिक्कत हो जाएगा। आपके दिमाग में अगर कोई क्वेश्चन आए ना, उसको दिमाग में भी नहीं रखना है और मेरे को भी नहीं बोलना है। उसको क्या करना है, नोटबुक में लिखना है फटाफट से। पेपर पेन रखते हो, उस पे अपनी क्वेरी आपने मैंडेटरली लिखनी ही लिखनी है। या तो वो क्वेरी क्लास के आखिरी तक आपकी रिजोल्व हो जाएगी, या फिर क्लास के आखिरी में आप मुझसे पूछोगे सर मेरा ये डाउट था, या तो आप डाउट पूछ रहे होंगे टेंथ लेक्चर का या ट्वेल्थ लेक्चर का, तो मैं आपको बोल दूंगा ये हमारे उस टॉपिक में कवर होगा, आप उस टॉपिक को लिख लेना। इसलिए अपने दिमाग को रोकना नहीं है, बस मुझे डिस्टर्ब करने से पहले सोचना है, क्योंकि बेटा मैं होता हूं फ्लो में और मैं चाहता हूं मेरा फ्लो ना टूटे। आपकी क्वेरी का रिप्लाई आपको मिलेगा, क्योंकि समझो लाइव में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं, लाइव छोड़ो गूगल ड्राइव में भी बहुत सारे स्टूडेंट देख रहे हैं। अगर क्वेरी ही आने लग गई तो मेरा पढ़ाना बेकार है। समझ रहे हो मेरी बात? तो वादा करता हूं ढंग की क्वेरी एक भी नहीं आने दूँगा। ढंग की मतलब समझते हो? कंसेप्ट का एक भी डाउट किसी का नहीं बचेगा, ये मेरा वादा है आपसे। आप जो भी पूछोगे, चंचल भाव से पूछोगे, उसका मैं ईमानदारी से आपको रिप्लाई करूँगा। चलो जी, हमने स्टेप वन का डिस्कशन कर लिया वॉक थ्रू तीन चीज़ें देखते हो भैया रिपीट करेंगे मेरे साथ। क्या क्या? प्रोसेस रिस्क कंट्रोल इनकी अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। जैसे ही वॉक थ्रू खत्म होता है सेकंड स्टेप पे आता हूँ, जिसे क्या बोलते हैं? टेस्ट ऑफ़ कंट्रोल लेकिन आने से पहले एक डिसीज़न मेकिंग करते हैं किस पे? डिज़ाइन ऑफ़ कंट्रोल पे। भाई मेरे को ग्लास चाहिए, तिवारी जी अगर कोई है क्या? आपका एक विस्की वाला ग्लास है, वो दे दो यार वो। अपने को क्या देखना है? डिज़ाइन ऑफ़ कंट्रोल अब आज हम उससे आगे बढ़ने वाले हैं। कल कुछ बच्चे बोल रहे थे, सर आपने वो हैंड रिटन चार्ट शेयर नहीं किया। बेटा अभी कंप्लीट ही नहीं हुआ, शेयर क्या करूँ? अभी तो बहुत कुछ इसमें आज की क्लास में एड ऑन करने वाले हैं। आप लोगों ने मेरी क्लास चूज़ की है, मैं मानता हूँ दो तरह से की होगी। एक तो भैया जहाँ पढ़ रहे हैं वहीं पढ़ते रहो, ठीक है, जो जैसा आएगा ठीक है। अगर ऐसा है तो मेरे हिसाब से आप गलत हो। आपको एक एक्सपेक्टेशन आपकी होनी चाहिए कि आप किससे पढ़ने वाले हो, आप क्या सीखने वाले हो, उसका क्या एप्लीकेशन होने वाला है। मैं बहुत ही हाई लेवल पे पढ़ाता हूँ, मैं अपनी इस इनिशियल क्लासेस में बोलता हूँ ये बात। मेरी क्लास कभी भी व्हाट इज़ ऑडिट से स्टार्ट नहीं होती, मैं रियल ऑडिट से स्टार्ट करता हूँ, रियल लाइफ में कैसे ऑडिट होता है। पहले मैं आपको स्टार्टिंग के दो या तीन लेक्चर में पूरा ऑडिट खत्म करवा दूँगा, कंप्लीट ऑडिट। जो अगले फिफ्टी डेज में हमें करना है ना, वो तीन दिन में मैं आपको सारा दिखा दूँगा, एक पिक्चर दिखा दूँगा बेसिकली। और उसके बाद मैंने बताया ना मैं आपको क्या करवाऊँगा, सिचुएशंस। तो व्हाट इज़ ऑडिट अभी बहुत दूर है। अभी बोलते हैं ना, ड्राइविंग सीट पे बैठने से पहले आपको ड्राइविंग अच्छे से सीख लेनी चाहिए। तो ऑडिटिंग का मतलब ये नहीं है कि आपने रटना है, ऑडिटिंग का मतलब ये है आपने क्लाइंट का ऑडिट करना है और उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि पर्पस क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है। जब तक वो चीजें नहीं हो, तो भाई ये ग्लास तो चेंज कर दो मेरे यारो, इतने अटेम्प्ट से तुम साला एक ही ग्लास दिए जा रहे हो और पानी देते हो सिर्फ, ये क्या बात हुई यार? कुछ इसके साथ अब ग्लास का, ग्लास के साथ का सामान तो होना चाहिए ना, हाँ या ना, ताकि हम भी ऐसे करें। अब तुमने, अब तुमने ग्लास दे दिया विस्की वाला, बोतल दे दी तुमने, ये कौन है पता नहीं क्या, कौन है ये, दीपिका।
लो जी, डिजाइनिंग को देखने के बाद हम सेकंड स्टेप पे आए थे, टेस्ट ऑफ कंट्रोल। मेरी एक बात थी, सॉरी वो अधूरी रह गई, वो कंप्लीट करता हूं। मैं आपको बोल रहा था कि मैं बहुत हाई लेवल पे पढ़ाता हूं। स्टार्टिंग के दस लेक्चर, स्टार्टिंग के तीन लेक्चर तो सुपर टेक्निकल होते हैं और आठ दस लेक्चर तक आप सिर्फ नई नई चीजें सीखते ही रहते हो। और उसके बाद एक नई ट्रेन चली है, आपने सुना हो तो, दुरंतो एक्सप्रेस, सुनिए या और कोई एक और है ना, कौन सी? वंदे भारत, राजधानी शताब्दी। मेरे को मेरे को ना नींव, फाउंडेशन बहुत स्ट्रोंग बनाना है आप लोगों का। जैसे ही वो तैयार हो गया, वो बोलते हैं ना दस दिन में एक फ्लोर डल गया, हम एक एक दिन में एक चैप्टर खत्म करेंगे। एक दिन एक चैप्टर खत्म, दो दिन एक चैप्टर खत्म। लेकिन उसके लिए आपका बेस बहुत स्ट्रोंग होना चाहिए। जब मैं आज से सिक्सटीन क्लास में कोई टर्म यूज कर रहा हूं तो उस टाइम पे आपके माइंड में इफ और बट नहीं आना चाहिए कि टर्म क्या है। इसीलिए मैं आपसे एक प्रोमिस चाहता हूं, इस क्लास में हर तरह का स्टूडेंट है, लाइव जीडीपीडी सब मिला के। एक ऐसा स्टूडेंट है जो बहुत स्कॉलर है, एक ऐसा स्टूडेंट है जो बिलो एवरेज है। मुझे दोनों ही स्टूडेंट का ध्यान रखना है। तो मैं आप लोगों से एक ही एक्सपेक्टेशन रखता हूं कि आप प्लीज अपने आप को जज मत करना, मुझे कर लो कोई दिक्कत नहीं है। होगा क्या, मैं आपको लेकर चलूंगा एक अलग ही रोलर कोस्टर राइड पे, जहां आपको मजा भी बहुत आएगा और डर भी बहुत लगेगा, क्योंकि जब वो गाड़ी ऊपर जाएगी तो डर थोड़ा कम लगेगा, मजा आएगा, लेकिन जैसे ही वो आपको गुदगुदी हो जाएगी। तो आपने ना अपने आप को एक बात बोलनी है, ट्रस्ट करते हो तो आपको, अभी आप मुझे नहीं जानते, शायद कुछ बच्चे उस वजह से answer can be no, but आपको ना अगर आप दिल से बैठे हो सब्जेक्ट को समझने के लिए, एग्जाम में 90 का टारगेट लेकर बैठे हो यहाँ पे, तो आपको एक फेथ रखना होगा कि कपिल सर है करवा देंगे। ये वाला फेथ आपके अंदर होना चाहिए और मैं भी कर लूंगा। सेल्फ डाउट में मत चले जाना कि यार ये मैं कर पाऊंगा, या मैं आपसे वादा करता हूं आप आराम से, ये सब्जेक्ट आपको बहुत आसान लगेगा, बहुत प्रैक्टिकल लगेगा, ये मेरा आपसे वादा है, बट नो सेल्फ डाउट, ठीक है? क्योंकि मैं बेसिक से नहीं स्टार्ट करूंगा यार, मेरी वो आदत नहीं है। मैं सबसे टफ जो पोर्शन है ना वो क्लास के आठ दिन में करवा दूंगा आपको, फीस सभी आठ दिन के अंदर जमा करवा देंगे। लो जी, now we are on second step, जहां पे मैंने आपको बताया आज एक सबसे बड़ी रोलर कोस्टर राइड है हमारी, ठीक है?
हमने बताया कि वॉक थ्रू के बाद हम डिजाइनिंग देखने के बाद कहां पर आएंगे, टेस्ट ऑफ कंट्रोल पे। अब टेस्ट ऑफ कंट्रोल का मतलब यह है कि जो कंपनी ने कंट्रोल बना रखे हैं कि मैनेजर साइन करेंगे, सीएफओ साइन करेंगे। परचेज का एग्जांपल था, परचेज में कितनी ट्रांजेक्शन थी? परचेज में मान लो पूरे साल में चार लाख ट्रांजेक्शन है। कितनी ट्रांजेक्शन है बेटा? ये रही three lakh seventy thousand transaction है, लिखा हुआ है। परचेज में three lakh seventy thousand transaction है। हम हर ट्रांजेक्शन पे तो कंट्रोल नहीं चेक कर सकते। हाँ कर दो, कर दो। टोटल ट्रांजेक्शन कितनी है? Three lakh seventy thousand. आप मुझे बताओ क्या हम थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड में बैठकर देखेंगे साइन हुआ नहीं हुआ? बिल्कुल नहीं देखेंगे। देखेंगे क्या? बिल्कुल नहीं देखेंगे। हम उसमें से क्या निकालेंगे? कुछ सैंपल हमें निकालने पड़ेंगे। तो मैंने आपको क्या बताया था, जनरली हम कितने सैंपल निकालते हैं? पच्चीस सैंपल निकालते हैं। और पच्चीस सैंपल को चेक कर कर हम बताते हैं कि कंट्रोल एक्चुअली में इंप्लीमेंटेड है भी या क्या सिर्फ हम इंप्लीमेंटेशन देखते हैं, कुछ और भी देखते हैं कि वो इफेक्टिव है या एफिशिएंट है या, और साथ ही साथ एक और बात बोली थी मैंने कि वो कंटिन्यू है या नहीं, कि बारह महीने के लिए वो कंट्रोल कंटिन्यू है या नहीं है। याद है आप लोगों को ये बात? बारह महीने के में कंटिन्यूटी कैसे चेक करेंगे? आपको हर महीने से सैंपल लेने होंगे। हाँ या ना? यहां तक क्लियर आप लोगों को? अब इसी में ही मैं थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी ऐड कर रहा हूं, ठीक है, इसी स्टेप पे। अभी आगे नहीं जा रहे हम। आवाज थोड़ी बढ़ाओ यार, ज्यादा कम कर दिया आपने। देखिएगा, अगर इंटर लेवल की बात करूं तो कंसेप्ट इतना ही है। अब हम जो भी करेंगे, अब बहुत ज्यादा कर दिया आपने, नहीं ये बहुत, अब हम जो भी करेंगे, चलो ठीक है मैं धीरे बोलता हूं फिर। अब हम जो भी करेंगे ये करेंगे रियल लाइफ के लिए और एक एडवांस नॉलेज के लिए। सुनिएगा, मैंने हालांकि कल आपको स्टेप थ्री भी बता दिया था कि उसके बाद हम क्या करते हैं, नंबर चेकिंग। अब हम नंबर चेकिंग पे नहीं जा रहे, अब हम वापस से कहां चलते हैं, स्टेप नंबर टू पे। स्टेप नंबर टू पे आप लोगों ने बताया सर हम कंट्रोल चेक करेंगे। आपने कंट्रोल चेक करने से पहले एक एरिया किया था, कौन सा? वॉक थ्रू। इस वॉक थ्रू में एक चीज एनालिसिस करो कि हर स्टेप पे क्या है कुछ रिस्क और हर स्टेप पे क्या है कुछ कंट्रोल। कुछ स्टेप तो ऐसे हैं कि जहां पे रिस्क भी बहुत ज्यादा है और कंट्रोल्स भी। एक मैं आपके लिए एक समरी बना रहा हूं। मान लीजिए एक रिस्क है, यहां पे देखो मैंने रिस्क को नाम दिया था, अगर आप देखेंगे ना इस शीट को, तो मैंने रिस्क को नंबर दिए थे वन टू थ्री फोर, याद है? और ऐसे ही कंट्रोल को ए बी सी दिया हुआ है। तो यहां पे आपने क्या देखा कि अगर मान लीजिए क्लाइंट में, क्लाइंट के यहां पे कौन सा प्रोसेस देख रहे हो आप, परचेज प्रोसेस।
क्लाइंट के यहाँ पे one two three four five, hello hello, पांच क्या है? रिस्क है। अब यार तुमने अंदर से आवाज कम कर दी, क्या खेल रहे हो? टोटल रिस्क कितने हैं भैया यहाँ पे? आठ रिस्क है। कंपनी इनके लिए क्या बनाएगी? कंट्रोल्स बनाएगी। मान लीजिए आपका जो रिस्क नंबर वन है, कंपनी उसके लिए कंट्रोल बनाती है ए बी एंड सी, तीन कंट्रोल बनाती है। कितने रिस्क के लिए? ऐसे ही जो रिस्क नंबर टू है हमारा, उसके लिए कंपनी कंट्रोल बनाती है डी ई एफ जी। एक ऐसा कंट्रोल है जिसके लिए एक ही कंट्रोल बनाया है। ये कंपनी ने क्या डिजाइन किया भैया? हाँ दे दो, दे दो। कंपनी ने इनको क्या डिजाइन किया? वहां से तुम्हारा हो सकता है कम हो रखा हो कुछ, सही है ये तो। इधर लगेगा। हेलो हेलो, ठीक है, चलो जी। चाइनीज सामान ज्यादा सही काम करता है, आज पता चल गया। सेनाइजर फेल हो गया कह रहे हैं। लो जी लो, अब ठीक है आवाज। चलो अब मत खेलना तुम लोग, अब मेरी बारी है। आपने देखा कि कंपनी के यहां पे बहुत सारे रिस्क हैं, आठ रिस्क हमने मैप किए हैं और उसके अगेंस्ट कंपनी ने अलग-अलग कंट्रोल्स बना रखे हैं। किसी एक रिस्क के लिए तो कंपनी ने तीन-तीन कंट्रोल भी बना रखे हैं। अब आप कौन हो? ऑडिटर। आप मुझे बताइए, क्या आप सारे कंट्रोल को चेक करोगे? क्या मैं बोलूं भाई रिस्क वन है, उसके अगेंस्ट तीन कंट्रोल है, मैं तीनों चेक करूंगा? नहीं। क्यों?
सर टाइम बहुत लगेगा, पहली बात तो ये, और ये कोई सही बात नहीं है कि कंपनी, भाई कंपनी को तो अपना सब कुछ देखना है, वो तो बहुत सारे कंट्रोल बनाएगी, लेकिन ऑडिटर को तो ये देखना है कि इस रिस्क को कम करने के लिए सबसे बेस्ट कंट्रोल कौन सा है। जैसे कि एक एग्जांपल दे रहा हूं, अगर एक पांच लाख रुपए का कोई भी सामान खरीदा, उसको सबसे पहले एक अकाउंटेंट वाउचर बनाएगा, ठीक है, सीएफओ उसको रिव्यू करके अप्रूव करेगा, और मान लीजिए डायरेक्टर भी उसे चेक कर कर साइन करते हैं। तो आप तीनों कंट्रोल को चेक करना चाहोगे या कोई एक से भी शायद आपका काम हो जाए? और वो कंट्रोल कौन सा होगा कि भाई डायरेक्टर का अप्रूवल दिखा दो, डायरेक्टर का अप्रूवल दिखा दो, I will be satisfied कि आपका कंट्रोल ठीक है। भाई अपर अथॉरिटी ने अगर अप्रूव कर दिया तो सब कुछ ठीक है। हाँ, आप अपनी कंपनी के कंट्रोल के लिए तीन कंट्रोल लगा के रखो। अब आपके मन में एक डाउट आ सकता है कि सर फिर कंपनी भी एक ही कंट्रोल लगा ले, डायरेक्टर वाला ही, उसने तीन क्यों लगाए? यार आप सोचो, अगर ऐसा होता तो भाई एक बार इधर आना प्लीज, एक बार आइए। ये डायरेक्टर साहब हैं, जल्दी से चेयर पे बैठो उछल कर फटाफट से, टाइम नहीं है अपने पास। ये डायरेक्टर साहब हैं, अगर, अगर यार भाई कंसेप्ट है यार, स्क्रीन में आ जाओ थोड़ा। ये डायरेक्टर साहब हैं, अगर मान लो पहले वाले दो कंट्रोल ना होते और दिन में पचास परचेज हुई हैं, तो इनके पास तो मानो ये एक परचेज के डॉक्यूमेंट है दस दस, इनकी डेस्क पे तो हजारों पेपर के ढेर लग जाता। ये पूरे दिन बैठ के यही काम करेंगे, फिर कंपनी की डिसीजन मेकिंग कैसे करेंगे? इसका मतलब इनसे नीचे कोई होना चाहिए जो पहले चीजों को डिटेल में रिव्यू कर ले और फिर इनके पास साइन के लिए आए। तो जो है डेलीगेशन करना ही जरूरी है, तभी काम कंपनी इफेक्टिवली काम कर पाएगी। बट मेरे लिए, ऑडिटर के लिए इनका साइन सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कुछ बच्चों की क्वेरी आती है, एक ही कंट्रोल क्यों नहीं डिजाइन किया, तीन तीन क्यों किए, क्यों पैसा खराब कर रहे हैं, क्यों लोगों को वेस्ट कर रहे हैं, समझ आया? अब हम क्या बोलेंगे, भाई यहां से ना मैं सिर्फ एक ही कंट्रोल चेक करूंगा, कौन सा, कंट्रोल नंबर सी। ऐसे ही आप मान लो चार कंट्रोल है, आप मोस्ट रेलेवेंट कंट्रोल आइडेंटिफाई करते हो, आप बोलते हो कंट्रोल नंबर ई और एफ हम लोग चेक करेंगे। स्क्रीन ले आइएगा प्लीज। यहां पे एक ही कंट्रोल है तो हमें कौन सा कंट्रोल चेक करना पड़ेगा, एच कंट्रोल चेक करना पड़ेगा। यहां पे मैं बोलता हूं यार आई से काम चल जाएगा, यहां पे के से, यहां पे मान लो एन से, यहां एक ही है तो यही चलेगा। इस तरह से ऑडिटर अपने रेलेवेंट कंट्रोल्स को आइडेंटिफाई करता है। सर रेलेवेंट कंट्रोल कैसे आइडेंटिफाई होगा, ये एक ऑडिटर का क्या होगा बेटा, प्रोफेशनल जजमेंट।
मतलब ऐसा हो सकता है कि अगर किसी क्लाइंट का ऑडिट मैं करने जा रहा हूं तो मैं अलग कंट्रोल को सेलेक्ट करूं, और अगर आप जा रहे हो तो आप कोई दूसरे। ये हमारा जजमेंट है, प्रोफेशनल्स हैं हम, हमारे लिए कोई रूल नहीं बन सकते कि ये काम ऐसे ही करना है। एक काम को करने के पांच अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। तो कंट्रोल की मैपिंग हम अलग-अलग कर सकते हैं। हमने कौन से कंट्रोल को सेलेक्ट किया है? हमने कौन से कंट्रोल को सेलेक्ट किया है? रेलेवेंट कंट्रोल्स। रेलेवेंट कंट्रोल क्या बोलते हैं इनको? रेलेवेंट कंट्रोल। और ये यहां पे अगर मैं बात करूं, यहां पे ये कंपनी के क्या है? हंड्रेड परसेंट कंट्रोल्स। क्या है ये? ये कंपनी के ऑल कंट्रोल्स हैं। इन कंट्रोल में से मैंने क्या आइडेंटिफाई किया? मैंने क्या आइडेंटिफाई किया बेटा? रेलेवेंट कंट्रोल्स। मैं सब सारे कंट्रोल चेक नहीं करता। अच्छा एक बात बताओ, ये जो हमने प्रोसेस को अंडरस्टैंड किया, ये प्रोसेस किस चीज का है? परचेज का। परचेज का प्रोसेस है। मैं परचेज क्यों देख रहा हूं? क्योंकि फाइनेंशियल में कैप्शन आ रहा है परचेज। क्या कंपनी ने सेफ्टी के लिए भी कंट्रोल लगा रखे होंगे कि अगर कोई वर्कर फैक्ट्री के अंदर किसी प्लांट में ऊपर काम कर रहा है तो उसके साथ बेल्ट लगी होनी चाहिए, उसके शूज जो है वो सेफ्टी शूज होने चाहिए, हाँ या ना? अगर फैक्ट्री के अंदर या कंपनी के अंदर कोई बंदा आएगा तो उसकी फिजिकल चेकिंग होगी, मानते हो ये बात? तो कंपनी ने तो अपने यहां पे कुछ एडमिन कंट्रोल भी लगा रखे होंगे, कुछ सेफ्टी प्रोटोकॉल्स भी लगा रखे होंगे, कुछ एनवायरमेंटल कंट्रोल्स भी लगा रखे होंगे। और ये जो हम देख रहे हैं ये कौन से कंट्रोल है? Financial control. मेरे साथ बोलें, ये कौन से कंट्रोल है? कंपनी की अगर बात करें, अगर बेटा कंपनी लेवल पे बात करें तो कंपनी ने बताओ कौन कौन से कंट्रोल डिजाइन कर रखे होंगे? सर कंपनी ने एडमिन, ठीक है, एनवायरमेंट, सेफ्टी, लीगल, फाइनेंशियल, ये अलग-अलग फील्ड के कंट्रोल्स उन्होंने डिजाइन कर रखे होंगे। लेकिन ये सारे मेरे लिए रेलेवेंट, भाई कंपनी के ऊपर से अगर एक वर्कर नीचे गिरकर मर गया, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई साहब, आया ना या पड़ता है? क्या फर्क पड़ता है? कंपनसेशन दे दो, बुक्स में रिकॉर्ड कर दो, मुझे फर्क क्या पड़ता है? आया ना, मुझे क्या फर्क पड़ता है? कंट्रोल अच्छा नहीं था तो क्या फर्क पड़ेगा? फाइनेंशियल में कोई फर्क पड़ा क्या? पेनल्टी देनी है दे दो, बुक कर दो, रिकॉर्ड कर दो, अपने को क्या दिक्कत है भाई? किसी की टांग टूट गई, क्यों तुमने स्पीड लिमिट नहीं लगा रखी, कंट्रोल नहीं है, हम क्या करें, टूट गई तो टूट गई। भाई मेरे फाइनेंशियल पे क्या फर्क पड़ रहा है? कोई फर्क पड़ रहा है क्या? मुझे कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता इन कंट्रोल से। तुम चाहे किसी की चेकिंग करो चाहे ना करो, चाहे कोई बम ले आए, हमें क्या फर्क पड़ता है? हमें तो सिर्फ उस चीज से फर्क पड़ता है जो फाइनेंशियल में आ रहा है।
अच्छा कोई कंपनी के अंदर बंदा आया, क्या फाइनेंशियल में इसकी एंट्री होएगी क्या? तो मुझे इस कंट्रोल से कोई फर्क। तो एक ऑडिटर को सिर्फ कौन से कंट्रोल से फर्क पड़ता है? फाइनेंशियल कंट्रोल। कौन से कंट्रोल से फर्क पड़ता है? नॉन फाइनेंशियल कंट्रोल का मुझे कोई लेना देना। चलो अब अपन थोड़ा सा इसको कंप्लीट करते हैं। कंपनी में वी हैव मल्टीपल कंट्रोल्स। कंपनी में क्या है? क्या ऑडिटर के लिए सारे कंट्रोल रेलेवेंट हैं? कौन से कंट्रोल रेलेवेंट हैं? Financial controls are relevant for, अब एक अगली स्टेटमेंट का भी जवाब दे दो, क्या सारे फाइनेंशियल कंट्रोल रेलेवेंट ऑडिटर के लिए? ओनली रेलेवेंट फाइनेंशियल कंट्रोल्स। बेटा लिखना नहीं, टाइम दूंगा। अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाएगा कि बताओ क्या एक ऑडिटर कंपनी के सारे कंट्रोल चेक करता है? No sir, company can have controls in different areas, you can give some example in your interview. अच्छा, फिर वो आपसे पूछेंगे इसका मतलब यू वांट टू से, आप बोलोगे कि auditor will check the financial control, तो इंटरव्यूअर आपसे पूछ सकता है बिग फोर में, तो इसका मतलब you are, you want to से कि सारे फाइनेंशियल कंट्रोल चेक करता है, तो आपने no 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 no, company can have multiple control for one risk, but auditor will identify the relevant control. फिर आपसे पूछा जाएगा कि ऑडिटर कैसे आइडेंटिफाई करेगा relevant control? By using his, by using his professional judgement word use नहीं करना। कौन सा जजमेंट है ये? दोनों में फर्क क्या है? वहां पे ट्रेनिंग नॉलेज ऐड कर दो तो कौन सी जजमेंट हो गई? प्रोफेशनल जजमेंट। तो कल तो मैंने आपको बोला था सिर्फ कि हम कंट्रोल को चेक करेंगे, लेकिन आज मैं आपको एक स्टेप आगे ले आया हूं कि हम रेलेवेंट फाइनेंशियल कंट्रोल को चेक करेंगे। ठीक है, और थोड़ा आगे लेके चलूं, इसी कंट्रोल टेस्टिंग पे आज हम बहुत काफी अच्छी चर्चा करेंगे। अब मैं बात करूंगा कि चलो जी, now we have identify the relevant financial controls. Sir कल आपने एक बात और की थी कि हम कितने कंट्रोल चेक करेंगे, ये भी बता दो। अब ये 25 कंट्रोल आपने कैसे डिसाइड किए, कर लें इसका भी डिस्कशन। देखिएगा।
अब आपके मन में एक डाउट आ रहा है कि ये 25 सैंपल कैसे सेलेक्ट किए? ये सब मैं रियल लाइफ बता रहा हूं, आईसीएआई की किताब में ये कुछ भी नहीं है जो अभी आप सीख रहे हो। आईसीएआई की बुक जो है वो 5% है जो मैं आपको सिखाने वाला हूं। I will teach you 100%, उसमें से 5% आपकी किताब में आपको देखने को मिलेगा, लेकिन बिना 100% के वो 5% आप लिंक नहीं कर पाओगे, इसलिए पूरा समझाना बहुत जरूरी है। देखिएगा, अब आपके मन, मन में एक सवाल आएगा कि ये 25 सैंपल कैसे लिए हमने, इसका बता दो कुछ। तो बेटा सबसे पहले ना मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको ना सैंपल निकालते टाइम रियल लाइफ में सबसे पहले मैंने बोला था ना आपका बिग फोर का इंटरव्यू राउंड क्रैक हो जाएगा, वो इसीलिए होगा क्योंकि आपको सब कुछ पता है। सबसे पहले सैंपल निकालने से पहले किसके सैंपल? टीओसी के सैंपल। हमें देखना पड़ेगा कि कंट्रोल का नेचर क्या है, nature of control. Sir control का भी कोई नेचर होता है? हाँ जी, एक कंट्रोल हो सकता है मैनुअल कंट्रोल। एक सब्जेक्ट हुआ करता था ईआईएस या IT, जो कि आपके सिलेबस से हटा दिया गया है, पहले वहां भी ये सब आता था। एक कंट्रोल होता है मैनुअल कंट्रोल। बेटा एक बात बताओ, आपने कोई सामान खरीदा, सीएफओ ने उस एप्लीकेशन को साइन किया, ये कैसा कंट्रोल है? ये मैनुअल कंट्रोल है। मतलब मैनुअल सिग्नेचर करना या मैनुअल अप्रूवल देना, ये कैसा कंट्रोल है? ये मैनुअल कंट्रोल है। हाँ या ना? दूसरा एक कंट्रोल होता है ऑटोमेटेड कंट्रोल। क्या बोलते हैं उसको? ऑटोमेटेड कंट्रोल का कोई स्टूडेंट मुझे एग्जांपल दे सकता है, लेकिन जो भी बोलेगा हैंड रेस करके ओनली, ठीक है। अरे कंट्रोल बता, एआई नहीं, कंट्रोल बता, कोई सिचुएशनल कंट्रोल बता। हाँ जी, कोई कुछ बताना चाहेगा? क्या कह रहे हो बेटा? एओए में पावर दे देना, ये क्या है? कोई ऑटोमेटेड कंट्रोल है? ऑटोमेशन का मतलब होता है IT, infra use करना कहीं पे। बिल्कुल सही आपने एग्जांपल दिया है। एक एग्जाम, हाँ बेटा आप भी कुछ बोलना चाह। Biometric entry can be an example of automated control. SAP आपका ऑटोमेटिक फाइनेंशियल बना देता है, can be a automated control. और मैं आपको बड़े बेसिक एग्जांपल देता हूं। आप लोग आईसीएआई का एग्जामिनेशन फॉर्म या रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किया है आपने, वहां पे दो ऑप्शन होते हैं, फर्स्ट नेम लास्ट नेम।
Roll number, region, NRO, NRO, पता नहीं क्या क्या होता होगा। वहां पे आप फर्स्ट नेम के बाद लास्ट नेम मत लिखो, सबमिट करो, एक पॉपअप आ जाएगा कि लास्ट नेम is missing या इनवैलिड डेटा एंट्री का पॉपअप आ जाएगा। कहीं पे नंबर आना चाहिए बट आपने क्या डाल दिया, अल्फाबेट डाल दिया। तो ये कैसा कंट्रोल है? ऑटोमेटेड कंट्रोल है। कैसा कंट्रोल है? ऑटोमेटेड कंट्रोल है। जैसे कि मैंडेटरी डेटा फील्ड को आपने छोड़ दिया, कई बार होता है ना कि आप कुछ कर रहे हो, उसमें लिखा रेड स्टार लगा होता है कि इन फील्ड्स को आपने फिल करना मैंडेटरी है। तो एक बात बताओ, ऑटोमेटेड कंट्रोल का फेल होने का चांसेस कम होगा ज्यादा होगा? कम होगा, क्योंकि आपने उसको एल्गो बहुत बढ़िया तरीके से सेट किया हुआ है। हाँ या ना? समझ आ रही है मेरी बातें? क्योंकि वो कंट्रोल आपने स्ट्रोंगली डिजाइन कर रखा है। अब आप लाख बार भी अगर फर्स्ट नेम में नंबर डालोगे वो फेल ही करेगा, वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। इवन आप नेट बैंकिंग पे पासवर्ड डालते हो, तीन बार के बाद आपका अकाउंट क्या कर देता है, वो कुछ टाइम के लिए ब्लॉक कर देता है। This is a manual control, automated control, this is automated control. तीसरा कंट्रोल होता है आपका मैनुअल विद ऑटोमेटेड कंट्रोल, मतलब जहां पे कुछ मैनुअल भी यूज हो रहा है और कुछ ऑटोमेशन भी यूज हो रहा है। आपने बचपन में एक चैप्टर पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास के अंदर, बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट पढ़ा है? एजिंग एनालिसिस शायद आप लोगों ने नहीं सुना। एजिंग एनालिसिस सुना है? कोई बात नहीं, मैं लिख रहा हूं क्योंकि आप थोड़े टाइम बाद जानने लगोगे तो आपके नोट्स में होना चाहिए। फिलहाल बैंक रिकंसिलेशन से बात करते हैं। जैसे अभी अभी इन्होंने बताया एसएपी में आप एंट्री डालो, वो ऑटोमेटिक फाइनेंशियल बना के दे देगा। ऐसे ही होता क्या है, हमारा बैंक बैलेंस भी एसएपी में आ रहा है और हमारा बुक का बैलेंस भी कहां पे आ रहा है, एसएपी में आ रहा है। दोनों के बीच में बैंक रिकंसिलेशन का मतलब क्या होता है, दोनों में क्या है, मंथ एंड पे डिफरेंसेस हैं। हम उस डिफरेंसेस को रिकंसाइल करते हैं कि कितने ऐसे चेक हैं जिनके हमने पेमेंट कर दी है बट आगे से क्लियर नहीं हुआ है, कितने ऐसे चेक है जो हमने डिपॉजिट करते हैं बट अभी पैसा क्रेडिट नहीं हुआ है। तो आपको क्या है ना, एसएपी एक ऑटोमेटिक बीआरएस बना के देगा, क्योंकि जब हम चेक रिसीव करते हैं ना बेटा, तो इसकी भी एंट्री पास की जाती है चेक इन हैंड की, ठीक है। तो आपको ऑटोमेटिकली एसएपी बना के दे देगा क्या, बीआरएस, कि भाई ये ऐसे चेक हैं जो अभी तक क्लियर नहीं हुए। आप एक बात बताओ, एक सॉफ्टवेयर ने आपको एक एंट्री बना के दे दी कि ये चेक पेंडिंग है, क्या वो ये भी बता देगा क्यों पेंडिंग है? बताओ, वो ये नहीं बता पाएगा कि पेंडिंग। अब उस क्यों का, why this cheque is still pending, क्या किसी ह्यूमन को, क्या किसी पर्सन को, क्या किसी एम्प्लॉय को बातचीत करनी पड़ेगी? तो यहां पे उसके ऊपर कोई मैनुअल काम आपको करना ही पड़ेगा, उसको रिव्यू करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप उसे रिव्यू नहीं करोगे, मान लो एसएपी ने तो बीआरएस बनाकर दे दिया। लेकिन जिसके पास वो बीआरएस आई, वो उठाता है और साइड में फेंक देता है। तो क्या उस कंट्रोल का कोई यूज़ हुआ? क्या उस ऑटोमेटेड कंट्रोल का कोई फ़ायदा हुआ? आप उसको मैनुअली भैया क्या करो, रिव्यू करो। ऐसे कंट्रोल को क्या बोलते हैं? मैनुअल विद ऑटोमेटेड कंट्रोल। समझ आया? तो हम जनरली तीन कैटेगरी में कंट्रोल को डिवाइड करते हैं। कौन कौन से कंट्रोल है बेटा? Manual control, automated control, manual with. तो जब भी आप किसी क्लाइंट पे सेकंड स्टेप पे जाएँगे ना कंट्रोल की चेकिंग करने के लिए, आपको कितने सैंपल उठाने हैं उसमें आपको सबसे पहले क्या देखना पड़ेगा? नेचर ऑफ़। एक और चीज़ देखते हैं अब इसमें, एक तो आपने नेचर देखा, दूसरा देखा जाता है बेटा फ्रीक्वेंसी। क्या देखी जाती है? Frequency of control. BRS बताओ पूरे साल में कितनी बार बनती होगी? कितनी बार? मंथली बनती है बेटा। कितनी बनती है? मंथली बीआरएस बनती है। तो कितनी बार कंट्रोल लगा? बारह बार। जब भी सामान खरीद रहे हैं कोई अप्रूव करेगा तो ये कंट्रोल डेली बेसिस पे लग रहा है, हाँ या ना? फाइनेंशियल बन गए, मैनेजमेंट साइन करेगी, बताओ कितनी बार होगा साल में? एक बार। समझ आ रही है बात? तो कुछ कंट्रोल होते हैं डेली बेसिस पे, कुछ मंथली। एमआईएस सुना है? एमआईएस बेटा मुंडी ला रहे हो सीए के स्टूडेंट होकर। एमआईएस की फुल फॉर्म क्या होती है? मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम होता है, कुछ मैनेजमेंट की रिपोर्ट्स बनती है। जैसे मैं वीकली रिपोर्ट लेता हूँ अपनी टीम से, मैं मैनेजमेंट हूँ अपनी कंपनी का, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि इस हफ़्ते हमारी कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया, बुक्स का स्टॉक क्या है, कब रीप्रिंट करना है। डिसीज़न मेकिंग करनी पड़ती है ना आपको। ये थोड़ी ना है कि जब सर पे आके पड़ेगी तभी आपको डिसीज़न लोगे। तो मैनेजमेंट क्या करती है, वीकली, बाई वीकली, मंथली हर डिपार्टमेंट से अलग अलग एमआईएस लेती है, जिसको बोलते हैं मैनेजमेंट को इन्फॉर्म करो, इंफॉर्मेशन सिस्टम। अब वो एमआईएस भी अपने आप में क्या है एक बेटा कंट्रोल है कि देखो कंपनी को सब कुछ पता चल रहा है, कुछ डेली बेसिस पे, कुछ वीकली बेसिस पे, कुछ बाई वीकली बेसिस पे और कुछ मंथली बेसिस पे, कोई क्वार्टरली बेसिस पे, कुछ सिक्स मंथली बेसिस पे, कुछ एनुअली। तो ये भी कंट्रोल है। फ्रीक्वेंसी मतलब वो कंट्रोल कितनी बार हो रहा है। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम लोग डिसाइड डिसाइड करते हैं कि अपने को सैंपल कितने लेने हैं। जो मैंने आपको 25 सैंपल की बात बताई है वो कब होता है ये और बता देता हूँ। जब आपका कंट्रोल मैनुअल है प्लस रेकरिंग है। रेकरिंग का मतलब क्या होता है? 25 सैंपल कब लेते हैं हम लोग? जब आपका सैंपल जो कंट्रोल है वो मैनुअल है प्लस रेकरिंग है, मतलब डेली है। ऐसे केस में हमारी ऑडिट की गाइडेंस बोलती है कि आप 25 सैंपल सेलेक्ट कर लो हर महीने से दो दो और चेक कर लो कि कंट्रोल एक्चुअली में इंप्लीमेंटेड है या नहीं है। अब आप बच्चों के मन में डाउट आएगा कि अगर उन 25 सैंपल में कंट्रोल फेल मिले तो क्या होगा?
हमने 25 सैंपल सेलेक्ट कर लिए, कंट्रोल फेल हो गया, ये आपका टेस्ट है। आपने 25 सैंपल सेलेक्ट किए, अब आपके मन में एक क्वेश्चन और आ रहा होगा, सर ऑटोमेटेड कंट्रोल है तो कितने सैंपल लेंगे? देखिए ये सारी बातें आपकी किताब में कहीं पे भी नहीं लिखी हुई है। तो आप ये पूछ सकते हो सर मैं जब सीए आर्टिकलशिप में जाऊंगा तो मुझे कैसे पता चलेगा? मेरे को जब मेरे प्रिंसिपल, प्रिंसिपल का मतलब जो आपके टीम में आपके हेड हैं, जब वो मुझे रिलायंस के ऑडिट पे या किसी भी कंपनी के ऑडिट पे भेजेंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा मैं कंट्रोल के कितने सैंपल लूं? कुछ तो होना चाहिए ना। तो बेटा जब भी आप कहीं पे भी किसी भी फर्म में काम करने के लिए जाएंगे, वहां पे आपको मिलेगी एक गीता। गीता का मतलब वो गीता नहीं भाई, गीता का मतलब एक किताब जिसमें सब कुछ लिखा होगा, ठीक है। जैसे कि केपीएमजी में अगर आप जाते हैं तो वहां पे उस बुक को बोलते हैं कैम, और अगर आप ईवाई में जाते हैं मान लीजिए काम करने के लिए, तो वहां पे उस बुक को बोलते हैं गैम। सर ये कैम और गैम क्या है ये बताओ। कैम की फुल फॉर्म है के से केपीएमजी, ए से ऑडिट, एम से मेथडोलॉजीज, मेथड्स, कि केपीएमजी के ऑडिट करने के ये मेथड्स हैं। ऐसे ही गैम का क्या मतलब है? जी में तो ईवाई नहीं है, यहां पे है ग्लोबल ऑडिट मेथडोलॉजीज। सर यहां केपीएमजी, यहां ग्लोबल। आप लोग मुझे बताइएगा कि आज मैं आपको ऑडिट सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूं, आपके टीचर आपको लो पढ़ाकर गए हैं शिद्दत से, वो आपको कौन सा लो पढ़ाकर गए हैं? कंपनीज लो। कहां का? आपने अकाउंट्स पढ़ा है, आपके टीचर ने आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पढ़ाए होंगे, कहां के अकाउंटिंग स्टैंडर्ड? मैं आपको पढ़ाने वाला हूं ऑडिटिंग। कहां का ऑडिट पढ़ाऊंगा? इंडिया का? गलत। I will teach you audit for the world wide, global audit मैं आपको पढ़ाने वाला हूं। पूरा ग्लोबल ऑडिट सीख रहे हो आप। परचेज को कैसे चेक करना है, वो जो हमारे गाइडेंस है वो इंडिया में भी सेम है और यूएस में भी सेम है, यूके में भी सेम है। तो आप इस क्लास से सीपीए का ऑडिट भी क्रैक कर सकते हो और एसीसीए का ऑडिट भी क्रैक कर सकते हो, आपको कोई अलग से क्लास लेने की जरूरत नहीं है। मतलब ऑडिट तो ऑडिट ही है ना, चाहे कहीं पे भी करें। इसलिए कभी भी मैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वर्ड यूज नहीं करूंगा अपनी क्लास में, ना ही हमारी बुक में यूज्ड है। हम जो वर्ड यूज करते हैं वो पता है क्या होता है? हैं? नहीं नहीं, स्टैंडर्ड्स तो रूल है। हम हमारी बुक में हमेशा एक वर्ड यूज करेंगे एफ आर एफ।
एफआरएफ का मतलब होता है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। भैया आप जिस भी कंपनी का ऑडिट कर रहे हैं, जिस भी देश में कर रहे हैं, कहीं पे भी कर रहे हो, उस फाइनेंशियल को बनाने के कुछ ना कुछ रूल होंगे। जैसे हमारे यहाँ पे क्या है, स्केड्यूल थ्री, तो आपको यह देखना है कि वो स्केड्यूल थ्री के हिसाब से बने या उस स्केड्यूल थ्री जो है वो क्या है, एक एफआरएफ है। क्या है, एक रिपोर्टिंग का क्या है, वो फ्रेमवर्क है। तो हम कभी भी स्केड्यूल थ्री वगैरह वर्ड यूज नहीं करेंगे। तो आप जो ऑडिट सीख रहे हो, एक ग्लोबल लेवल का ऑडिट सीख रहे हो। तभी तो अगर मैं अपनी बात करूं, हम इंडिया से यूएस जाके ऑडिट कैसे कर लेते हैं, क्योंकि काम करने का तरीका हमें वहां पे जाके चैलेंज थोड़ी ना आता है। अगर आज आप इंडिया में फिक्स एसेट्स का ऑडिट कर रहे हो केपीएमजी में, और कल मैं आपको उठा के यूएस भेज दूंगा, तो वहां पे भी फिक्स एसेट्स का सेम ही तरीके से चेकिंग होगा। तो ऑडिट प्रोफाइल का अगर सबसे बढ़िया फायदा पूछो मुझसे तो क्या फायदा है बेटा, हमारे लिए जितनी इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल है ना, बाकी किसी के लिए भी नहीं होती। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट टैक्स में अगर मान लो आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो क्या यूएस जा सकते हो क्या? आपको बहुत मेहनत करनी पड़ जाएगी, क्योंकि यूएस के टैक्स लॉ अलग हैं, लेकिन ऑडिट के लॉ सारे हमारे यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल एसए नंबर 200 एक, यूएस में क्या होगा, बस एसए 200 की जगह एएसए बोल देंगे उसको, नाम 200 ही रहेगा, कंटेंट भी सारा सेम रहेगा। तो ईवाई में जिस किताब का नाम क्या है, गैम, उसको क्या बोलते हैं, ग्लोबल ऑडिट। और केपीएमजी में क्या है, इस बुक में लिखा होगा सब कि सैंपल अगर आप निकाल रहे हो तो अपने क्लाइंट का नेचर देख लो, फ्रीक्वेंसी देख लो, और उसके हिसाब से आपको इतने सैंपल लेने हैं। तो क्या कैम हमेशा अपने साथ रखोगे? यस, why not, yes. ये सॉफ्ट कॉपी में होगी, आप जिस सॉफ्टवेयर में ऑडिट करोगे वहां पे हमेशा आपके पास अवेलेबल होगी। अब जहां भी अटकोगे आपको कहां पे जाना है, कैम में जाना है। अब आपके एक और बड़ी बेसिक सी क्वेरी है यहाँ पे, सर अगर मैं केपीएमजी के कैम के हिसाब से ऑडिट करूंगा तो आईसीआई के स्टैंडर्ड को फॉलो नहीं करना क्या? आएगा ना, क्योंकि ऑडिटिंग जो होगा वो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिट को फॉलो करके होगा। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं आप क्या फॉलो करना, कैम या गैम। तो आपके मन में एक सवाल आ रहा है, क्या इस केस में मैं अपनी आईसीआई की रिक्वायरमेंट को फुलफिल नहीं करूंगा? बेटा जो वो कैम है ना, या वो जो गैम है, उसमें आईसीआई की सारी रिक्वायरमेंट को ऑलरेडी क्या किया हुआ है, इनबिल्ड किया हुआ है। आईसीआई जो स्टैंडर्ड्स बनाता है, बताइएगा ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है या मैक्सिमम रिक्वायरमेंट है? ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि अगर आप कोई एक्स नंबर चेक कर रहे हो ना, तो आपको ये मिनिमम चार चीजें तो चेक करनी ही, इसका तरीका बता रहे हैं हम कैसे चेक करनी है। लेकिन अगर आपका मन पांचवी चीज चेक करने का है तो आप छोड़ दोगे क्या? क्यों? हमारे आईसीआई ने नहीं बोला।
नहीं बेटा, आईसीएआई का स्टैंडर्ड क्या देता है? मिनिमम गाइडेंस की मैंडेटरली आपको ये तो करना ही करना है, अगर आप कुछ एक्स्ट्रा करना चाहो तो that will be your choice, हम आपको रोकेंगे नहीं। तो जो बड़ी बड़ी सीए फर्म्स हैं, क्या वो मिनिमम लेवल पे काम करती होगी या मैक्सिमम लेवल पे काम करती है? सर वो बहुत ज्यादा काम करती है जो रिक्वायरमेंट है उससे, ताकि कल को कुछ भी छूट ना जाए, रह ना जाए। समझ आया? तो ये सैंपल कैसे निकलेंगे टीओसी के, इसके लिए आप क्या रेफर करोगे? क्या रेफर करोगे? मैनुअल्स। आप शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हो मैनुअल्स, एसओपीज। भाई जिस फॉर्म में जाएँगे हम उस फॉर्म में जाके बोल देंगे भैया आप अपना क्या दे दो मुझे, मैनुअल दे दो भाई, आपका क्या मैनुअल ऑडिट करने का। सर फर्म की भी पॉलिसी अलग अलग हो सकती है भाई, क्यों नहीं हो सकती? मैं ईवाई में पार्टनर हूँ, मेरा मानना यह है 25 सैंपल से कुछ नहीं पता चलता, कम से कम कितने सैंपल चेक करेंगे? 40। अब एक केपीएमजी का पार्टनर है, वो कहता है 25 सैंपल से कुछ नहीं होता, मिनिमम कितने चेक करेंगे? 60। This is all about, this is all about professional judgement, this is all about, जो कि अलग अलग। कोई ये बोल सकता है क्या 25 नहीं 20 करेंगे? आई से क्या बोलता है? कंसेप्ट क्लियर हुआ यहाँ तक? तो मैंने आपको कल के बाद एड ऑन क्या क्या किया। कल हमने आपको बताया था कि 25 सैंपल चेक करते हैं, आज मैंने आपको एक बेस दे दिया ताकि रियल लाइफ में आप किसी इंटरव्यू में अटके ना। वो 25 सैंपल या सैंपल सिलेक्शन कंट्रोल का किस बेस पे होता है बेटा? Nature of control and frequency of control. दोबारा वो रिपीट करेंगे, nature of control, frequency of control. क्या सारे कंट्रोल चेक करेंगे हम? कौन, which controls, which controls are relevant for auditor? Financial control, whether all financial controls are relevant for it, relevant, only relevant finance. How you will decide relevant financial control? By using professional judgment. Clear है यहाँ तक? तो हमने हमारी प्रोफेशनल जजमेंट से रेलेवेंट फाइनेंशियल कंट्रोल को चेक किया। चेक करने के बाद अब मैंने 25 कंट्रोल को चेक कर लिया। तो कैसे चेक करते हैं? 25 कंट्रोल के पेपर मंगवाए होंगे, 25 सैंपल निकाल के और देख लिए होंगे कि सबके साइन है या नहीं है। यहाँ तक बात क्लियर है सभी को? अब कंट्रोल चेक हो गए। सर जैसे वॉक थ्रू के बाद एक डिसीजन मेकिंग ली थी, क्या थी वो डिसीजन मेकिंग? कि कंट्रोल का डिजाइन सही है या, तो क्या आफ्टर कंट्रोल टेस्टिंग हमें कोई डिसीजन मेकिंग लेनी चाहिए? इस डिसीजन मेकिंग को बताओ क्या बोलते होंगे? कंट्रोल टेस्टिंग का रिजल्ट आया ना, पहले देसी तरीके से लिखते हैं क्या, कंट्रोल टेस्टिंग का अगर सारे कंट्रोल सही मिलते हैं तो आप क्या बोलेंगे जी? ओके है सब, हाँ या ना? अब टेक्निकली समझो, आप लोग कौन सा कोर्स कर रहे हो? सीए कर रहे हो? क्या कोई रिस्क है बेटा? क्या कोई रिस्क है? क्या रिस्क है जरा बताओ। सर हो सकता है सीए ही ना बन पाए, सबसे बड़ा रिस्क तो यही है, हाँ या ना? क्या ये कोई ऐसा बोल सकता है ये रिस्क नहीं है? कोई नहीं बोल सकता, कोई नहीं बोल सकता। रिस्क तो है ना। क्या आप चाहते हो कि आप इस रिस्क को रिड्यूस कर दो? जीरो कर सकते हो? आप जीरो नहीं कर सकते, आप इस रिस्क को रिड्यूस कर सकते हो, हाँ या ना? कैसे रिड्यूस करोगे? कंट्रोल्स लगाकर। अरे रुको, अपने को ना अब थोड़ा सा टेक्निकल प्लस जनरल दोनों को मिक्स करके कंसेप्ट समझना है। मैंने पूछा आपके यहाँ पे एक रिस्क है सीए कोर्स में, the risk is कि सर मे बी हम सीए ना बन पाए, हम फेल हो जाएं। मैंने कहा ठीक है जी, क्या इस रिस्क को आप जीरो कर सकते हैं? आपने कहा नहीं। मैंने कहा क्या कम कर सकते हो? आपने कहा यस। मैंने कहा how you will reduce your CA risk? आपने कहा sir by taking proper classes, by revising the subject, by making some notes and by attempting test paper. This is a four step model. अगर मैं ये चार स्टेप फॉलो करता हूं तो there are chances कि मैं CA still I can fail. Yes और नो? मतलब आप ये बोलना चाह रहे हो कि आपके यहां एक रिस्क था, आपने रिस्क को कम करने के लिए क्या लगाया, और आप अब ये बोल रहे हो कि कंट्रोल लगाने के बाद भी हो सकता है वो रिस्क स्टिल एग्जिस्ट करे। हो सकता है, हो सकता है नहीं कर, तो मतलब एक रिस्क है सीए रिस्क, वो मतलब स्टिल अभी भी एग्जिस्ट करता है, उसको जीरो तो मैं कभी भी, आप ये जरूर बोल सकते हो सर ऑडिट की क्लास हम कपिल गोयल सर से ले रहे हैं तो इसमें तो साठ पक्का आएंगे ही आएंगे, आया ना? लेकिन अभी भी रिस्क है कि सीए बने या ना बने। फिर आप बोलोगे कि हम इंडिया के बेस्ट टीचर से पढ़ाई कर रहे हैं तो हमने हमारा रिस्क रिड्यूस कर दिया बट जीरो नहीं किया। ऐसे ही अब कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, कंपनी ने रिस्क के अगेंस्ट कंट्रोल डिजाइन किए, ऑडिटर को कंट्रोल की डिजाइनिंग अच्छी लगी, वो सेकंड स्टेप पे चला गया कि कंट्रोल को भैया चेक भी कर लेते, चेक करने के बाद उसको सब कुछ बढ़िया लगा कि बच्चा कपिल गोयल से क्लास ले रहा है, बच्चा बढ़िया से टेस्ट पेपर अटेम्प्ट कर रहा है, मुझे सब बढ़िया लगा। क्या वो उसके बाद भी फेल हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है, हाँ या ना? मैं देखो बिल्कुल प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं आपसे, तो आप ना कंफ्यूज मत करना अपने आप को। मतलब कंट्रोल में मेरे को सब अच्छा मिला, still control can be failed, हाँ या ना? मतलब मेरे को सब अच्छा लग रहा है लेकिन हो सकता है उसके बाद भी वो रिस्क खत्म ना करे। इसको बोलते हैं कंट्रोल रिस्क। कौन सा कंट्रोल बोलते, कौन सा रिस्क? Control risk. भाई कंपनी के यहां पे एक रिस्क था, कंपनी ने उसको कम करने के लिए कंट्रोल लगाया। क्यों लगाया? ताकि वो रिस्क कम हो जाए। अभी भी एक रिस्क है कि हो सकता है कंट्रोल लगाने के बाद भी वो रिस्क रहे, तो ये मतलब आपका कंट्रोल ही बेकार है ना, मतलब कंट्रोल में ही क्या है, रिस्क है कि even after applying controls you have some risk. तो क्या क्लाइंट प्लेस पे भी 25 कंट्रोल को चेक करने के बाद मैं एसेस करता हूं इस परचेस के प्रोसेस का कंट्रोल रिस्क कितना है। कौन सा रिस्क भाई? मैंने कंट्रोल को चेक किया, चेक करने के बाद भी हो सकते हैं कंट्रोल क्या हो जाए, फेल हो जाए। लेकिन मान लो हमें 25 सैंपल चेक किए, 25 में 25 में कोई दिक्कत नहीं मिली, तब क्या बोलोगे? इस क्लाइंट का कंट्रोल रिस्क लो है। ये बेटा ऐसे लो मीडियम हाई मेजर होता है, या मीडियम है या हाई है। अब क्या बोलोगे? आप बोलोगे सर लो है जी इसका रिस्क। कैसा है? यहां तक बात समझ आई? तो हमने एक रिस्क निकाल दिया, कौन सा risk? Control risk. Control risk क्या होता है बेटा? बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में समझना है। कंट्रोल होने के बाद भी, अप्लाई होने के बाद भी हो सकता है वो रिस्क को खत्म, क्लासेस लेने के बाद भी हो सकता है नालायक हो तुम पास। ये एक रिस्क है जो रहेगा, आप कम जरूर कर सकते हो। तो मैंने कहा बच्चा सारी क्लासेस ले रहा है, बढ़िया से टेस्ट दे रहा है, तो इसका भैया सीए रिस्क क्या है, कम है। ऐसे यहाँ पे कंट्रोल फेल होने के चांसेस कम है, तो कंट्रोल रिस्क क्या है, लो है। यहां तक चर्चा समझ आई? अब मैं एक नई चर्चा स्टार्ट करूंगा जिसके लिए हमें वापस से बिल्कुल स्टार्टिंग में जाना पड़ेगा। एक नए झूले पे चलेंगे अब, ठीक है? एक झूला हमारा खत्म हुआ है, फिर अगले झूले पे चलेंगे। अब आप मुझे बताइए, अब आप मुझे बताइएगा कि आप जब क्लाइंट प्लेस पे गए, पहली बार गए थे ना, आप किसकी चेकिंग करने गए थे? फाइनेंशियल की। मैंने कहा डायरेक्ट चेकिंग मत करना, सबसे पहले क्या करना, वॉक थ्रू। सबसे पहले क्या करना, वॉक थ्रू। लेकिन आपको लगता है कि आप किसी क्लाइंट प्लेस पे गए और मान लो ये परचेज हेड है, मैंने इसको कहा आ जाओ, जाते ही आपसे कुछ अंडरस्टैंडिंग लेनी है, ये कहेगा भाई साहब जान पहचान तो कर लो, आया ना, यस और नो। हम कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करने आए हैं, आप डायरेक्टली ऑडिट में लग जाओगे, पहले कंपनी को थोड़ा समझना चाहोगे? आया ना? बिना कंपनी को समझे ही कंपनी की चेकिंग चालू कर दी, अजीब नहीं लग रहा कुछ? तो हम, हमारा ऑडिट का पहला स्टेप वॉक थ्रू भी नहीं होता। देखो मैंने कल आपको क्या समझाया, पहला स्टेप क्या होता है, आज मैं बोल रहा हूं नहीं होता, क्योंकि भाई अपने को प्रोसेस समझना है परचेज का। परचेज का प्रोसेस समझने से पहले कंपनी को तो समझ लो। कंपनी क्या है, बिजनेस क्या है, मैनेजमेंट क्या है, पैसा कहां से आ रहा है, कहां जा रहा है, प्रोडक्ट क्या बना रहा है, यस और नो, क्या टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं, गवर्नमेंट के रूल्स क्या है, समझते हो या नहीं? आप ये चीज जानना चाहोगे नहीं जानना चाहोगे? तो देखो ये जो स्टेप वन टू थ्री थे ये सारे क्या हो गए फिलहाल अभी के लिए, ये बेकार हो गए। तो अपने को वापस जीरो स्टेप पे चलना पड़ेगा। यहां से करते हैं इसको स्टार्ट। स्टेप वन था ना वो, तो इसको लिख देते हैं स्टेप नंबर जीरो। अब कुछ नंबर तो दिया नहीं, वहां पे टू लिखना था या तो मेरे को। मैंने कहा भैया फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग से पहले, बिफोर फाइनेंशियल चेकिंग आपको क्या करना है, वॉक थ्रू टीओसी। उस हाँ टीओडी के बाद उसका टेक्निकल नाम टीओडी नहीं है, क्या है, सब्सटैंटिव। सब्सटैंटिव के अंदर टीओडी आता है। मैंने कहा भाई साहब इन तीनों को ही करने से पहले, इन सबसे पहले आपको एक काम करना पड़ेगा, आपको अंडरस्टैंडिंग लेनी पड़ेगी। सर वापस से अंडरस्टैंडिंग, हाँ जी, किसकी? कंपनी की और कंपनी के मैनेजमेंट के। बेटा कंट्रोल तो ऊपर आएगा, कंट्रोल तो हम वॉक थ्रू में देख रहे हैं। अब हम कंपनी के बारे में समझ रहे हैं, कंपनी क्या करती है, कंपनी का बिजनेस क्या है, ठीक है, कंपनी के ऊपर कौन सा एफ आर एफ लगता है, अभी जिक्र किया था ना एक वर्ड का, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग। भाई ये बैंकिंग इंडस्ट्री है, इंश्योरेंस है, इलेक्ट्रिसिटी है, कौन सा सेक्टर है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, लिस्टेड। सर ऐसा क्यों भैया, हर किसी की रिक्वायरमेंट, आप ऑडिट करने जा रहे हो पहले देख तो लो करना क्या है, आया ना। तो आप देखो बिजनेस क्या है, एफआरएफ की रिक्वायरमेंट क्या है, लॉ एंड रेगुलेशंस की रिक्वायरमेंट क्या है, कंपनी के प्रोडक्ट्स कौन कौन से हैं, कंपनी के कस्टमर कौन है, कंपनी के वेंडर कौन है, कंपनी के कॉम्पिटिटर्स कौन कौन है। सर इतना सब जानना पड़ेगा तभी तो आप ऑडिट कर पाओगे, यस और नो। भाई आप ये बताने वाले हो सब सही है या नहीं है, जब तक मुझे ही नहीं पता चलेगा कंपनी किस फील्ड में काम कर रही है, कंपनी के पास फाइनेंसिस फाइनेंसिस कहां से आ रहे हैं, कंपनी कहां इन्वेस्टमेंट कर रही है, मैं कैसे बता पाऊंगा सब कुछ? मतलब मैं कंपनी के प्रोसेस में कैसे अंदर जा पाऊंगा जबकि मुझे एक ब्रॉड व्यू कंपनी के बारे में ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो। उसके बाद इसके अलावा सर आपको मैनेजमेंट को भी समझना पड़ेगा, कंपनी के फाउंडर्स कौन हैं, डायरेक्टर्स कौन है सर? ये क्यों समझ रहे हैं? वाई फाउंडर, वाई डायरेक्टर्स? बताओ बेटा, I need some professional answers, अगर है तो प्लीज हैंड रेज करके दीजिएगा। लाइव क्लास स्टूडेंट्स आप भी रिप्लाई कर सकते हैं, और जितने भी स्टूडेंट लाइव क्लास में देख रहे हैं, मैं आपको एक बात बत-, बोलना चाहूंगा कि जब मेरे को क्वेरी आपकी देखनी होगी, मैं आगे से पूछूंगा आपसे कि आप क्वेरी पोस्ट कीजिए। जब फेस टू फेस वालों की क्वेरी नहीं ले रहा हूं अभी बीच में, तो आप तो भूल ही जाओ। प्रॉपर टाइम दिया जाएगा आपको कंसेप्ट खत्म होने के बाद कि आप रिप्लाई कीजिए, क्वेरी बताइए। तो अब मैं लाइव वालों से भी पूछ रहा हूं कि आप भी अपना रिप्लाई दीजिएगा कि why, why we are taking understanding of the company की तो समझ आ गई, but why we are looking at the management and founders, directors, reason क्या है सर? लो एंड रेगुलेशन क्यों देख रहे हैं गवर्नमेंट के? हाँ जी बेटा, मेरे को माइक चाहिए पीछे प्लीज। हाँ बेटा, नहीं तो फिर अपन उसको देख क्यों रहे हैं? अल्टीमेट डिसीजन मेकिंग मैनेजमेंट ने की, हम प्रोसेस रीड करके देख लेंगे। हाँ बेटा, माइक ले लो एक मिनट, मेरे पास भी आवाज कम आ रही है।
सर अभी आपने बोला था कि फाइनेंशियल नेचर के ट्रांजैक्शन को हम लोग चेक करते हैं ऑडिट में, तो यहाँ पे जो फाउंडर्स और डायरेक्टर हैं वो कहीं अपने रिलेटेड पार्टी के साथ में कोई ट्रांजैक्शन वगैरह करके तो कुछ घपला नहीं करे या फिर कुछ कर तो नहीं रहे ऐसा।
बहुत सही बोला आपने सर। हम इसलिए भी मैनेजमेंट को जानना पसंद करेंगे, हो सकता है मैनेजमेंट कुछ गलत ट्रांजैक्शन कर रही हो। आपने सिर्फ रिलेटेड पार्टी बोली है, मैं इसमें सब कुछ डाल रहा हूं। हो सकता है कुछ अनयूजुअल ट्रांजैक्शन कर रही हो, कुछ अनयूजुअल बिजनेस डिसीजन लिए हो, तो अगर मैं उनके बारे में जानूंगा तो मुझे ये कुछ पता चल सकता है। और कोई कुछ बताएगा? पीछे माइक दीजिए प्लीज, लाइव क्लास स्टूडेंट। हाँ यशराज, आपने हिंदी में लिखा है लेकिन लिखा बहुत बढ़िया है। कहीं मैनेजमेंट चोर तो नहीं है? कहीं मैनेजमेंट ने कोई पास्ट में फ्रॉड तो नहीं किया हुआ? ओ, इससे भी कुछ फायदा होगा अपने को। अरे यार एक बात बताओ, कंपनी की मैनेजमेंट के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के ऑलरेडी कुछ फ्रॉड रिपोर्टेड है, तो जब आप ऑडिट करने जाओगे तब आप इसको ईमानदार समझोगे या आपको इस पे शक रहेगा इस कर्मकांडी ने कुछ ना कुछ कांड तो कर ही रखे होंगे, थोड़ी सी चेकिंग। मतलब मैंने अभी वॉक थ्रू भी नहीं किया, किया क्या, मैं तो बिल्कुल ही स्टेप नंबर कंपनी की अंडरस्टैंडिंग ले रहा हूं, एम्प्लॉय की अंडरस्टैंडिंग ले रहा हूं, मैनेजमेंट के बारे में देख रहा हूं, और तभी मुझे पता चलता है कि कंपनी के पिछले ऑडिटर छोड़कर चले गए अभी अभी, तभी मुझे बुलाया है एज ए न्यू ऑडिटर। तो मुझे शक नहीं होना चाहिए कि एक ऑडिटर कितने साल के लिए अपॉइंट होता है।
भाई उसे पहले ही निकाल दिया। हालाँकि निकालना removal is not a easy task, but समझने के लिए बोल देते हैं कि या वो छोड़कर चला गया, निकाला नहीं क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा, वो खुद छोड़कर चला गया। क्या आपको नहीं लगता जब मैं उस क्लाइंट का ऑडिट करने आया तो मुझे अपने भाई को फोन करना चाहिए? कौन भाई? प्रीडेसेसर ऑडिटर, एक्स ऑडिटर। क्यों भाई, मेरा भाई कैसे हुआ वो? बेटा हम सबका बाप एक है, सबके मालिक कौन? आईसीएआई। सबका मालिक भाई आईसीएआई कहते हैं, आईसीएआई कहते, और ये मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है जो मैं बोल रहा हूँ, हल्के में मत लेना। आईसीएआई कहता है कि जब भी तुम कोई नया क्लाइंट एक्सेप्ट करोगे, उसको एक्सेप्ट करने से पहले आपको अपने भाई को या बहन को फोन करना पड़ेगा और उनसे पूछो कि भाई तुम छोड़कर क्यों गए हो। और अगर वो तुम्हें कोई ऐसा रीजन बताए कि उसका रीजन जस्टिफाइड है या उसकी फी नहीं पे हुई है, तो आप उस क्लाइंट को एक्सेप्ट। अरे भाई साहब ये इतने तगड़े तगड़े रूल क्यों बना रखे हैं आईसीएआई ने? हैंड रेज करके जवाब दो। इतना बढ़िया रूल आईसीएआई ने क्यों बना रखा है कि जब भी मैं कोई नया क्लाइंट एक्सेप्ट करूँगा मुझे पिछले ऑडिटर से पूछना ही पड़ेगा और उसको मुझे रिप्लाई करके बताना पड़ेगा, उसके रिप्लाई के बाद मैं काम स्टार्ट करूँगा। बताओ ऐसा क्यों रूल बना रखा है?
सर।
चलो इंफॉर्मेशन कंपनी के बारे में पता चली, वो कहेगा फ्रॉड है, मैनेजमेंट बेकार है, मैं कहूँगा ठीक है यार अच्छा हुआ स्टार्टिंग में ही पता चल गया। लड़की कैसी है? अरे भैया पूछो मत, ये सूट इसने आज ही पहना है, कपिल गोयल की क्लास में जाते हुए देखो कैसे जाती है। वो बिहारी बाबू कहेगा अच्छा हुआ बच गए, अम्मा बच गए। तो अच्छा हुआ बेटा पहले ही पता चल गया, मैं काम स्टार्ट नहीं करूँगा। हाँ जी, ये रूल क्यों बनाया गया है?
सर आ, मतलब जैसे अपने भाई से हम लोग पूछेंगे तो वो बताएगा कि वो कैसा है, मतलब उसने पेमेंट करा या नहीं करा। उस
अरे सब हो गया, ये क्यों बनाया रूल? रीजन मैंने बता दिया
सर, ताकि वो फिर वो प्रॉब्लम फेस करे अपना बुक्स वगैरह ऑडिट नहीं करवाने।
भैया, to make sure independence of auditor.
Yes sir.
पढ़ सुनाइए भैया, अगर ऐसे है तो कोई भी किसी को भी निकाल देगा, कोई भी किसी को परेशान करेगा। हम क्लाइंट को बोलना चाहते हैं भैया जब तक वो नहीं बोलेगा मैं काम, तो वो हमेशा एक अपर हैंड पे रहेगा नहीं रहेगा। क्लाइंट उसको प्रेशराइज कर सकता है क्या? कभी भी नहीं। तो आप जितना भी कंपनीज एक्ट पढ़कर आए हो उसमें एक चैप्टर पढ़ा होगा आपने, ऑडिट एंड ऑडिटर्स पढ़ा था, उसमें आपने एक सेक्शन पढ़ा होगा appointment of auditor and disqualification of auditor. वो क्यों बनाए वो सेक्शन?
Why why this section came into the picture? Reason क्या था उसका, पर्पस क्या था सेक्शन लाने का? Independence of auditor. क्या रीजन था? कि कहीं भी अगर ऑडिटर का इंडिपेंडेंस हर्ट है तो फिर वो काम सही तरीके से, अगर मैंने किसी कंपनी के शेयर खरीद लिए और मुझे पता चला इसने फ्रॉड किया हुआ है, तो मैं माथा पकड़ लूँगा कि अब इसको रिपोर्ट करूँ या अपने पैसे बचाऊं। करोगे रिपोर्ट? नहीं। तो इंडिपेंडेंस, आपके पास शेयर है तो आप उस कंपनी का ऑडिट। अग्रिमा, मैं मान लो रिलायंस में डायरेक्टर है, अग्रिमा मेरी वाइफ, और मैं उस कंपनी का ऑडिटर हूँ, और जाके मैं कहता हूँ क्या रायता फैला रखा है, अग्रिमा कहेगी चुपचाप बैठ के ऑडिट करो। ये क्या हाल? तो जब कोई रिलेटेड पार्टी कंपनी में है मैं उसको ऑडिट कर पाऊँगा? कानून कहता है मत करना। क्यों? क्योंकि भाई तुम्हारी घर पे नहीं चलती कंपनी में क्या घंटा चलेगी? इंडिपेंडेंस नहीं हो, तुम इंडिपेंडेंट ही नहीं हो तो ऑडिट कैसे करोगे? तो एक ऑडिटर का इंडिपेंडेंस इंश्योर करना बहुत जरूरी है। कंपनीज एक्ट भी बोलती है, उसके अलावा मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ाऊँगा ये चीज आने वाले सेक्शन में। तो मैंने कहा वॉक थ्रू वगैरह छोड़ो, पहले ही मैनेजमेंट के बारे में, बिजनेस के बारे में जान लो। उससे फायदा ये होगा कि अगर इसने कोई फ्रॉड किया हुआ है तो आपको पता चल जाएगा बिना कुछ किए ही किस कंपनी की चेकिंग ज्यादा करनी है, ज्यादा डिटेल में चेक करना पड़ेगा। हाँ या ना? कोई एक स्टूडेंट मुझे चाहिए बस एक छोटा सा कंसेप्ट समझाने के लिए, रिस्क, इसको एक नाम देंगे ना हम, टेक्निकल नाम। बेटा इधर आ, आजा आजा आजा, <clears throat> जल्दी आओ, फुल स्क्रीन कर देना निवास। नाम क्या है आपका? वंश। भाई का नाम वंश है, ठीक है। वंश, हर किसी इंसान में कमी होती है, जैसे कि इस पूरी क्लास के ज्यादातर बच्चों में कमी है कि इनका इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल बहुत वीक है, और हो सकता है आपका भी वीक हो। मानते हो? कोई डाउट है इसमें? जो लाइव देख रहे हैं उनके साथ भी ये दिक्कत हो सकती है, जीडी वालों के साथ भी दिक्कत हो सकती है कि सर एक वीकनेस है हमारे साथ कि हमारी इंग्लिश स्पीकिंग भी बहुत वीक है और राइटिंग भी भगवान की दया से बहुत वीक है। मैंने कहा जी बहुत बढ़िया बात है। कुछ की वीकनेस ये भी हो सकती है कि हमारे ऊपर जिनका कंट्रोल है ना वो भी बहुत ज्यादा है, कि मम्मी का शाम को साढ़े पांच बजते ही फोन आ जाता है, कहां पे है? मैंने कहा क्लास से निकल, सीधा घर आ जा। तो मतलब जबरदस्त कंट्रोल है ऊपर। तो ये भी है कि इसके साथ क्या है, वीकनेस है। तुम इन वीकनेस को दूर कर सकते हो, खत्म कर सकते हो। कैसे? मम्मी के साथ ट्रस्ट बना के। बेटा मम्मी को आज तक कोई ट्रस्ट में नहीं ले पाया, तो ये तेरी गलतफहमी है, ठीक है। कोई ट्रस्ट लड़कियाँ ले लेती है, मम्मी भी क्योंकि कभी लड़की थी ना इसलिए वो समझ जाती है कि इसको रोक, क्योंकि इसको रोकना पॉसिबल नहीं है, ठीक है।
तो आप ये बोलो कि इस रिस्क को सर खत्म तो नहीं कर पाऊँगा मैं, इसको मैं थोड़ा कहीं किसी हद तक का, मतलब तुमने इंग्लिश को बिल्कुल आज ही फ्लुएंट कर सकता है, बिल्कुल नहीं, लेकिन मैं बेटर कर सकता हूँ, हाँ या ना? जो ये मैंने अभी, बैठो बैठो बेटा, अब ये वाला रिस्क आपको समझ आएगा। जब आप किसी कंपनी का ऑडिट करने जा रहे हो, हो सकता है वो कंपनी केमिकल प्रोड्यूस कर रही हो, केमिकल इंडस्ट्री है वो। मेरा एक क्लाइंट है इंडिया ग्लाइकोल्स लिमिटेड, अगर कोई स्टूडेंट यूपी से बिलोंग करता है, नैनीताल से पीछे एक जगह है काशीपुर, रामनगर के आसपास, वहाँ पे एक फैक्ट्री है आईजीएल, इंडिया ग्लाइकोल्स लिमिटेड, वो मैं लीड करता था। या फिर एक दूसरा क्लाइंट, चलो यूपी का बताता हूँ आपको, एक त्रिवेणी इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज लिमिटेड है देवबंद में, बिल्कुल रेलवे स्टेशन के बगल में, मुजफ्फरनगर के आसपास, उसको मैं लीड करता था। वो शुगर बनाती है। जब शुगर बनता है बेटा तो उसका एक बाई प्रोडक्ट होता है, क्या? मोलासिस। और उसके अलावा भी ना आप लोगों को काफी कुछ नहीं पता, बहुत सारा वेस्ट मटेरियल निकलता है वहाँ से, हजार्डियस मटेरियल होता है वो। और वो लोग क्या करते हैं, नॉट त्रिवेणी, फैक्ट्रीज क्या करती है, उस वेस्ट मटेरियल को या तो नदियों में बहा देती है, ठीक है, या फिर उसको जमीन के अंदर दबा देते हैं। इससे क्या हमारे एनवायरमेंट के अंदर लॉसेज हो रहे हैं? तो ये अलाउड है, लीगल अलाउड है, ये legally these are not allowed. तो मुझे पता चल गया कि इनके ऊपर कभी भी लीगल पेनल्टीज आ सकती है, हाँ या ना? बिहार से कौन कौन है? बिहार में कुछ साल पहले तक दबा के लिकर बेच, बेची जाती थी। बिहार एक संपूर्ण राज्य था, उसको किसी से पैसा मांगने की जरूरत। उसके बाद पता नहीं क्या मनाया, बिहार में क्या कर दिया, लिकर, लिकर बैन कर दी। और अब लग गई क्या, लिकर की भट्टियाँ लग गई, कच्ची दारू बनाई जाती है या फिर स्मगलिंग की जाती है। अब कंपनी के प्रोस्पेक्टिव से समझो, मेरी एक फैक्ट्री बिहार में है जो कि लिकर प्रोडक्शन कर रही है और उसका सेल भी बिहार ही है। ऑडिटर गया, वो जाते ही कंट्रोल चेक करने लग गया, साले ने देखा ही नहीं, लिकर तो बैन हो गई। तो क्या कंपनी के financial going concern, AS one पढ़ते हो, तीन बेसिक अकाउंटिंग अजम्पशन कौन कौन सी है? गोइंग कंसर्न, कंसिस्टेंसी, अक्रूअल। अरे भाई कंपनी का गोइंग कंसर्न ही हिल गया, तो ये फाइनेंशियल गोइंग कंसर्न बेसिस पे नहीं बन सकते। तो कैसे बनेंगे? एएस वन पूछ रहा हूँ, कैसे बनते हैं? रिलाइजेबल वैल्यू पे बनते हैं। नालायक को अकाउंट पढ़कर आए हैं ये लोग। कैसे बनते हैं? रिलाइजेबल वैल्यू पे बनते हैं यदि कंपनी का गोइंग कंसर्न इंपैक्टेड है तो। मतलब आपके फाइनेंशियली गलत हो गए, लेकिन अगर मैं वो चीज चेक ही नहीं करता तो मैं ऑडिट ही गलत कर देता, हाँ या ना? यस और नो? मैं गलत फाइनेंशियल को ही बोल देता क्या है, सही है।
इसलिए कंपनी की अंडरस्टैंडिंग लेना, कंपनी की मैनेजमेंट की अंडरस्टैंडिंग लेना हमें एक आइडिया दे देती है कि इस कंपनी की हमें चेकिंग किस लेवल पे करनी, इस कंपनी के ऊपर कितना रिस्क है, गवर्नमेंट की साइड से कंपटीशन कितना है, रॉ मटेरियल कहाँ से आ रहा है, सप्लायर कौन है, कस्टमर कौन है, वहाँ से भी हम कंपनी का रिस्क क्या कर सकते हैं, एसेस कर सकते हैं। अब एक बात बताओ, ये वाला जो रिस्क है ये कंपनी का रिस्क है या परचेज का रिस्क है? किसका रिस्क है? और कंपनी इस रिस्क को चाहकर भी खत्म, तो सरकार की पॉलिसी कंपनी कैसे बदल सकती है? कम जरूर कर सकती है कुछ बेटर कंट्रोल्स लगाकर। मान लो रॉ मटेरियल पे कोई लिमिटेशन है, इंडिया में स्केर है रॉ मटेरियल, जैसे कोल, मोलासिस, आप दारू समझते हो सबसे ज्यादा खपत है उस चीज की। दारू बनाने के लिए एक बेसिक रॉ मटेरियल चाहिए, क्या? मोलासिस, मोलासिस, उससे अल्कोहल बनता है, उसी से ही सारे केमिकल बनते हैं। शायद आपको पता है या नहीं पता मुझे, आपके कपड़े जो पहने हुए हैं सब में केमिकल्स यूज हुए हैं और वो सब मोलासिस से बने हुए हैं, ठीक है। केमिकल प्रोडक्ट, पेट्रोलियम प्रोडक्ट, हर जगह उसका बड़ा ही इस्तेमाल है। अब मोलासिस है बेटा स्केर्ड, दारू चाहिए ज्यादा, तो क्या करें? रिस्क है कंपनी पे, कोई रिस्क है क्या? कंपनी पे कोई रिस्क है? बिल्कुल है। अब कंपनी क्या कर सकती है, इस रिस्क को कम कर सकती है। वो ये कह सकती है कि चलो भाई हम इंपोर्ट कर लेंगे, या वो कोई दूसरा सब्स्टिट्यूट निकाल के ला सकते हैं कि हम इससे भी अपने ये वाला एक्स प्रोडक्ट बना सकते हैं। आपने कम कर दिया, खत्म। ऐसे इंग्लिश बेकार है, अच्छी कर सकते हैं, बेटर कर सकते हैं, लेकिन इस रिस्क को खत्म। मैनेजमेंट चोर है, पता है, फ्रॉड रिपोर्ट कर रखा है, चाहे अब वो ईमानदारी से काम कर रहा हो, लेकिन मन में तो डाउट रहेगा। ऐसे रिस्क को बताओ क्या बोलेंगे? इस रिस्क को बोलते हैं एक कंपनी का इनहेरेंट रिस्क। क्या बोलते हैं? ये आपका इनहेरेंट वर्ड सुना है? ये आपका इनहेरेंट है, मैं इसको खत्म। भाई आपका नेचर ही चोरों वाला है, तो मैं आपको चाहे कितना भी गीता पाठ पढ़ा दूँ, आप गीता के ऊपर रखे हुए दस रुपए लेके चले जाओगे, क्योंकि वो आपका क्या है, इनहेरेंट है, नेचर है आपका। मैं उसको सुधारने की कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन उसको बिल्कुल सही। तो हर कंपनी में भैया वॉक थ्रू से पहले भी आप जाके क्या किसके अंडरस्टैंडिंग लोगे, कंपनी की और मैनेज, और कंपनी का कौन सा रिस्क निकालोगे, इनहेरेंट रिस्क। इनहेरेंट रिस्क को कोई भी कभी भी खत्म, हाँ अच्छे अच्छे कंट्रोल बनाकर आप क्या कम कर सकते हो, उसे कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कौन सा रिस्क असेस किया ये सब समझकर, इनहेरेंट रिस्क। कौन सा रिस्क निकाला, इनहेरेंट रिस्क। तो आज हमने दो रिस्क डिस्कस कर लिए। पहला रिस्क कौन सा था बेटा? नहीं, पहला रिस्क जब भी बोलूं तो हमेशा इनहेरेंट बोलना है। कंट्रोल रिस्क पहले निकालोगे, इनहेरेंट रिस्क।
तो पहला रिस्क कौन सा होता है और दूसरा रिस्क कौन सा होता है? दो रिस्क हमने निकाल लिए। इनहेरेंट रिस्क कैसे निकाला? कंपनी के बारे में नॉलेज लेकर, बिजनेस की नॉलेज लेकर, मैनेजमेंट की नॉलेज लेकर, डायरेक्टर्स के बारे में समझकर, गवर्नमेंट के policy, regulations, competition, overall understanding लेके हमने रिस्क निकाला। कौन सा risk? Inherent risk. Inherent risk किसी आइटम का रिस्क है या कंपनी का रिस्क है? मतलब इनहेरेंट रिस्क परचेज के लिए भी बराबर रहेगा और सेल्स के लिए भी बराबर रहेगा, हाँ या ना? क्या कंट्रोल रिस्क, मान लो आपने परचेज की कंट्रोल टेस्टिंग की, किसकी कंट्रोल टेस्टिंग की बेटा? तो क्या परचेज का कंट्रोल रिस्क और सेल्स का कंट्रोल रिस्क सेम रहेगा? नहीं सर, आप पहले परचेज का प्रोसेस समझोगे, परचेज के रिस्क समझोगे, परचेज के कंट्रोल समझोगे, फिर उनको चेक करोगे, then will identify purchase control risk, हाँ या ना? ऐसे ही हमें सेल्स का प्रोसेस समझना पड़ेगा, सेल्स में क्या-क्या रिस्क है और सेल्स के अंदर क्या-क्या, और उसको चेक करके मैं किस प्रोसेस का रिस्क निकालूँगा, सेल्स का कंट्रोल रिस्क। मतलब कंट्रोल रिस्क आइटम वाइज होता है, हाँ या ना? इनहेरेंट रिस्क फाइनेंशियल लेवल पे होता है, किस लेवल पे होता है? फाइनेंशियल लेवल या फिर कंपनी लेवल। समझ आया? तो सबसे पहले कौन सा रिस्क निकालेंगे, दूसरे नंबर पे कौन सा रिस्क? कंट्रोल रिस्क निकालेंगे। कंट्रोल रिस्क का step number one, control risk निकालना है, step number one walk through. तीन स्टेप होते हैं उसके अंदर, क्या क्या? Understanding the process, understanding the risk and understanding the controls, ठीक है। उसके बाद कंट्रोल की डिसीजन मेकिंग और उसके बाद कंट्रोल की टेस्टिंग, सैंपल निकालकर सिर्फ और सिर्फ रेलेवेंट फाइनेंशियल कंट्रोल को चेक करेंगे। चेक करने के बाद हम बोल सकते हैं कंट्रोल रिस्क या तो लो है या मीडियम है या फिर हाई है। ऐसे ही जब आपने इनहेरेंट रिस्क की अंडरस्टैंडिंग ली तो आप इनहेरेंट रिस्क को भी मेजर करोगे क्या, या तो ये लो है या ये मीडियम है या फिर हाई है। दो रिस्क आपने मेरे साथ यहाँ तक निकाल दिए, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है तो पूछेगा, फिर इसके बाद आगे की चर्चा बाद में करेंगे। किसी भी स्टूडेंट को यहाँ तक अगर मन में कोई सवाल है तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि अब हमें स्टेप नंबर थ्री पे जाना है। कल हम स्टेप थ्री का डिस्कशन किया था, अब हम स्टेप थ्री पे जाएँगे। But if you have any doubt please mic दे दीजिएगा। अब मुझे आपके साथ स्टेप थ्री डिस्कस करना है। स्टेप नंबर जीरो, अब मैं जीरो बोल रहा हूँ तो क्या बोल रहा हूँ? Inherent risk. Step number one walk through, step number two टीओसी, टेस्ट ऑफ कंट्रोल। दो रिस्क निकाल दिया आपने, इनहेरेंट रिस्क और अब आ गए हम स्टेप नंबर थ्री पे, जिसको क्या बोलते हैं? नंबर चेकिंग। मतलब अब हम फाइनली कहां पे आए हैं? फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करने। Do you guys need a break? ठीक है, आप दो मिनट का ब्रेक ले सकते हैं। इस ग्लास से मेरे को एक बात याद आती, ब्रेक चल रहा है दो मिनट का, ध्यान रखना। मैं स्टोरी चल, मेरी, मेरा ब्रेक नहीं है, ये मेरा ब्रेक है बेसिकली, मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं। इस ग्लास से ना मेरे को एक बड़ा किस्सा याद आ जाता है। मेरे पापा आए हुए थे एक बार घर पे ना, मैंने घर पे एक छोटा सा बार काउंटर लगा रखा है ताकि जब मैं क्लास से घर थका हुआ जाऊं तो एक छोटी सी अपनी सेल्फ पार्टी कर सकूं। तो I have one sweet सा एक बार काउंटर है मेरे घर पे, ठीक है। तो पापा आए हुए थे, सुबह सुबह साढ़े पांच छह बजे उठ के मेरे बार काउंटर के पास जाके ऐसे देख रहे हैं। मैं भी जल्दी उठ जाता हूं, मैं भी जाके खड़ा हो गया। तो वो उन्होंने बार काउंटर मेरा थ्री डिफरेंट शेल्फ में है, तो उन्होंने एक शेल्फ ओपन, ओपन की और वो ऐसे ग्लास उठा रहे हैं कि अरे कपिल ये वाला ग्लास किस काम आता है? मैंने कहा पापा ये ग्लास जो है ये स्पेशली ऑरेंज जूस पीने के लिए है। उन्होंने कहा ठीक है। फिर उन्होंने कोई दूसरा ग्लास उठाया, कह रहे ये वाला ग्लास किस काम आता है? मैंने कहा पापा ये ना अगर आप कोई मान लो वाटर बेस्ड जूस बना रहे हो, वाटर बेस्ड ड्रिंक बना रहे हो, ये उसके काम आता है। उसने कहा अच्छा। फिर उन्होंने एक और ग्लास उठाया, कह रहे ये छोटा सा ग्लास किस काम आता है? मैंने कहा पापा आजकल ना lemon shot, mango shot, लीची शॉट, अलग अलग कह रहे बेटा मैं तेरा बाप हूं, मुझे सब पता है। मैंने कहा जब बाप हो तो सुबह छह बजे क्यों दिमाग की नहीं कर रहे हो, बोतल उठाओ और पियो अगर पीनी है तो। ग्लास पूछ रहे हो यार कौन सा ग्लास किस चीज, बाप हो तो फिर छह बजे ये डिस्कशन कर ही क्यों रहे हो, इंजॉय करो। और आपको बताऊं मेरे पिताजी, मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं, एक बिना मेरी क्लास का डायलॉग और एग्जाम्पल फ्रेम्ड नहीं है, सब रियल है। मैं जब ट्वेल्थ क्लास में था, हरियाणा से हूं मैं, मेरा बर्थडे आता है इकतीस दिसंबर को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर। तो मेरे घर में ना प्याज लहसुन तक नहीं खाई जाती। मैं हरियाणा से हूं, महेंद्रगढ़ से। मेरे पिताजी को बालाजी भगवान का कुछ और शिवजी भगवान का ज्यादा ही बहम है शायद कुछ, मेरी माँ और मेरे पिताजी को, तो वो कहते हैं प्याज नहीं खानी। हम ऐसे चोरी से प्याज खाते थे ना घर पे, जैसे पता नहीं हमने कितना बड़ा वो कर दिया हो गुनाह। लिटरली मैं एक बार मैंने कहा मम्मी को, मम्मी प्याज खानी है।
भाई कलेश समझते हो तुम लोग? बकायदा मेरे घर पे कलेश हुआ है कि ये प्याज खाएगा ये लोंडा। अब मेरी माँ को पता नहीं मैं अंडे भी खाता हूँ। <laughs> तो हुआ क्या, हमारा एक फ्लोर हो रहा है घर पे होम टाउन में, उसकी किचन में हमने सिर्फ और सिर्फ स्टोर रूम बना रखा है। मेरी माता जी ने एक छोटा सिलेंडर आता है, उसके ऊपर एक वो पता नहीं सामान रखने का कुछ होता है। इलेवेंथ क्लास में मुझे घर से बेघर कर दिया था कि तू ऊपर ही खाना बनाएगा, और मैं अपनी सिस्टर को बोलता था आज मेरे को प्याज खानी है, तो अलग से हम ऊपर बनाते थे और खाते थे। ऐसे ही थर्टी फर्स्ट दिसंबर आया, ट्वेल्थ की बात है, तो मैंने मेरे पिताजी को कहा पापा आज हम बाहर जाके पार्टी करेंगे। अब न्यू ईयर का दिन होता है। मेरे पापा ने कहा भाई एक काम कर, तू मैं ना ऊपर वाले फ्लोर पे जो करना है कर लो। मैंने कहा पापा यहाँ नहीं हो पाएगी पार्टी। कह रहा है देख मैं ना बोतल लेकर आया हूँ, तेरी मम्मी को मत बताइयो। मैंने कहा ठीक है अब घर पे कर लेंगे पार्टी। तो मेरे पिताजी ने ना हमेशा मुझे प्लस माइनस बहुत अच्छे से सिखाया है। समझ रहे हो मेरी बात, कि भाई कितनी भी पार्टी करो बट मुझे पता है कि तेरी लिमिट क्या है और तुझे पता होना चाहिए तेरी लिमिट क्या है। मतलब समझो मेरे कजन की शादी है और मैं इतना पीता था ना पहले, जबरदस्त लेवल पे, मैं बियर लेके, आपने वो शादी का स्टेज देखा है ना, उसके स्टेज के ऊपर चढ़ा हुआ हूँ, बियर पी रहा हूँ दिल्ली में फार्म हाउस में। सारे रिश्तेदार बोल रहे हैं साला ये सीए है। मेरे पिताजी बोलते हैं यही तो सीए है, क्योंकि उनको पता है कि मैं जो भी कर रहा हूं सब कुछ बहुत इंटेंशनल कर रहा हूं and I am enjoying and I don't enjoy on daily basis. समझ में आ रही है बात? मेरे लिए वो दिन साल में एक दिन था, तो उस दिन मैं कोई भी कसर छोड़ना। एक मेरे दोस्त हैं अमन और एक है विपिन, ये मेरे साथ ही थे। विपिन मेरा बहुत जूनियर था। तो जिस दिन मेरे कजन की शादी थी, मैं बहुत लंबे, मतलब होता है ना घर में शादी कई साल के बाद आ रही है, तो मैंने राहुल, मेरे कजन का नाम है, मैंने अमन को और राहुल को, और मेरा ड्राइवर है एक, उसका नाम भी राहुल था, तो हमने उसका नाम चेंज कर दिया। मैंने कहा यार तेरे को अगर मैं बहन की गाली दूंगा तो ऐसा लगेगा भाई को गाली दे रहा हूं, हाँ या ना, यस और नो। तो हमने उसका नाम बदल दिया, हमने कहा तेरा नाम सुमित है आज से। वो कह रहा है ठीक है भैया कुछ भी बोल लो। हमने कहा अब उसको सब सुमित ही बोलते हैं, किसी को पता ही नहीं उसका असली नाम राहुल है। क्यों? क्योंकि हमारे घर में ऑलरेडी एक राहुल है। मैंने उसको समझाया, मैंने कहा देख सुमित, आज तेरे को मेरे साथ ही रहना है। कॉकटेल की बात है ये, शादी की बात नहीं है। शादी में तो स्टेज के ऊपर मैंने बता दिया, ज्यादा कुछ था नहीं। मैंने कहा हमारा खुद का फार्म हाउस है, आप लोगों को ना पता हो तो दिल्ली में we have our own farm house <clears throat> Chhatarpur में। तो मैं, हाँ महरौली, महरौली की सबसे बड़ी कैटरीन हमारी है भैया। अरे बाद में दूंगा एड्रेस। तो मैंने कहा सुमित तू मेरे साथ रहेगा, आज मैं भंड होऊंगा भाई, बहुत टाइम हो गया। और मैंने अपने दो दोस्त बुलाए, मैंने कहा अमन, अमन बहुत मोटा है, वो भी पीता है, टैंकर है। मैंने कहा अमन भाई आज तू कम पियो, आज एक लेवल ऐसा आएगा जब मैं भंड हो जाऊंगा और तुमको मुझे सही सलामत घर पे ड्रॉप करना है। अब मुझे एक बंदे पे भरोसा नहीं होता भाई, मैं ऑडिटर आदमी हूं, हमारे क्लाइंट बोलता कुछ है वो मिलता कुछ है। मैंने विपिन को भी बुलाया, विपिन बिल्कुल गाय शरीफ, वो आज कहीं शायद यूएस वगैरह बैठा है। मैंने विपिन को बोला, मैंने कहा विपिन भाई तू खाना पीना खाइयो, बस मेरा ध्यान रखियो, ऑल सेट। मैं तीन तीन बॉडीगार्ड लेके साथ चल रहा हूं कि हाँ मैं गिरूंगा, I have support system with me. भाई रात को शायद डेढ़ दो बजे तक पीते रहे, साला कुछ हो ही नहीं रहा। और अपने को तो भंड होना है, होना है तो मतलब होना है। मैंने घर वालों को सबको बता रखा है, कोई जज नहीं करेगा आज। भाई आप बता, अदरवाइज तो पापा कहेंगे ना भाई आज ये क्या किया तूने। मैंने कहा आज कोई जज नहीं करेगा, मैं भंड होऊंगा और मेरे को इसको एक्सपीरियंस करना है। पापा ने कहा ओके, मतलब सबको पता था आज ये अलग लेवल पे जाए। भाई मैं दो बज गए, मेरे को कुछ हो ही नहीं रहा। मैं अपने भाई के पास ही गया, रोहित नाम है उसका, मतलब राहुल से बड़ा भाई। मैं रोहित के पास गया, मैंने कहा भाई कुछ हो ही नहीं रहा यार, मैंने चार बोतल टिका दी है। कह रहा है कुछ नहीं, तू मिक्स कर ले अब फाइनली। मैंने कहा यार भाई कॉकटेल वगैरह मत करवाओ यार, उससे चढ़ती नहीं है उससे फिर तो। और भाई मैंने पी बियर उसके ऊपर एक, और उसके ऊपर शायद पता नहीं क्या। उसके बाद मेरी अगले दिन शादी से शायद आधे एक घंटे पहले आंख खुल रही है <laughs> जब उसकी घोड़ी वहां पहुंच चुकी है। और राहुल और मैं इतना क्लोज है, राहुल बोल रहा है साले कपिल को तो लेकर आओ, घर वाले कह रहे हैं वो तेरी शादी के बाद ही आएगा। मेरे को किसी तरह से उठाया होगा, अरे भाई चल यार उसकी। मैंने कहा कल है ना उसकी शादी, तो साले कल भी खत्म होने। अलग एक्सपीरियंस था, लेकिन अब मैं छोड़ चुका हूँ शायद आप लोग, अब वो अलग दुनिया थी। अब मैं बहुत, अब पांच परसेंट नहीं, मेरे को मेडिकल इश्यूज हो गए थे, इतनी भी नहीं पीता था कि दारू की वजह से हो गए थे। <laughs> तो नहीं, काउंटर है, कल रात को पी थी हमने।
बेटा मैंने ड्रिंक अपनी लाइफ में पहली बार वो बारहवीं क्लास के बर्थडे पे थोड़ी सी पी थी, मेरे बड़े भाई ने पिलाई थी। उसके बाद मैंने सीए बनने के बाद ही हाथ लगाया था। मैंने सीए बनने तक कभी ड्रिंक को हाथ नहीं लगाया। सीए बनने के बाद ही ऑफिशियल पार्टी से स्टार्ट हुई थी ये। उसके बाद पता चला साला पार्टनर आ रहा है तो वो दारू पी रहा है, मैनेजर आ रहा है वो पी रहा है, क्लाइंट कह रहा है कपिल साहब इस एंट्री को ऐसे पोस्ट कर दो ना, मैंने कहा नहीं करूंगा, कह रहा है चलो दारू पीते हैं। <laughs> मेरे को साला समझ नहीं आ रहा, हर चीज का सॉल्यूशन एक है, चलो पीते हैं। और एक और चीज है जो मैं नहीं करता, सुट्टा समझते हो आप लोग? भाई साहब मेरा एक दोस्त है कुशल, वो केपीएमजी के इंडिया हेड के साथ वो डेली पंद्रह पंद्रह मिनट बातें कर रहा है। मैंने कहा साला हम पार्टनर से नहीं करते तो इंडिया हेड के साथ कैसे लगा हुआ है? कह रहा कुछ नहीं, बैंगलोर में मिले थे, दो सुट्टे साथ लगाए थे, दोस्ती हो गई। <laughs> तो ये अलग चीज है। चलो हो गया ब्रेक खत्म, लेट्स स्टार्ट नाउ। कभी तेरी शादी करवानी हो तो याद करियो मुझे, तब तेरे को फार्म हाउस देंगे, उससे पहले नहीं, उससे पहले अपना जुगाड़ खुद करो। लो जी अब करते हैं आगे, your break is now over. <clears throat> देखेगा आपने जब भी किसी क्लाइंट का ऑडिट स्टार्ट किया, step number one, we will obtain an understanding of the entity and its management. Entity का मतलब कंपनी, कंपनी और उसकी मैनेजमेंट की हमने अंडरस्टैंडिंग ली। उस अंडरस्टैंडिंग से क्या फायदा हुआ हमें? कंपनी का इनहेरेंट रिस्क पता चला कि कंपनी के ऊपर ओवरऑल, ओवरऑल कितना रिस्क है। फिर मैं सेकंड स्टेप पे आया, मैंने किसी फाइनेंशियल के कैप्शन को पकड़ा, लेट से परचेज, उसका वॉक थ्रू किया, अंडरस्टैंडिंग ली, उसमें रिस्क समझा, प्रोसेस समझा, कंट्रोल समझा, कंट्रोल की डिसीजन मेकिंग ली, कंट्रोल टेस्टिंग की, और फाइनली एक दूसरा रिस्क निकाला, क्या? Control testing. अब मेरे पास दो इनपुट है, दो क्या है? इनपुट है, एक मेरे पास इनहेरेंट रिस्क है, दूसरा मेरे पास कंट्रोल रिस्क है, जो कि दोनों लो है, मान लीजिए पॉजिटिव रखते हैं अभी माइंडसेट। हम काम करने आए थे, इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ऑडिट करने आए थे, जो कि अभी तक हमने स्टार्ट भी नहीं किया है और ऑलरेडी हम काफी टाइम लगा चुके हैं क्लाइंट प्लेस पे। अगर किसी बच्चे को मेरे एग्जाम्पल से दिक्कत हो तो क्लास कैंसिल करवा सकते हो, क्योंकि एग्जाम्पल तो रहेंगे भाई, मैं पहले बता रहा हूं, और गाली भी निकल सकती है, उसके लिए मैं कोशिश करूंगा ना निकले, लेकिन कभी कुछ निकल जाए तो माफ करना। मा, भाई देखो पहले बोलना इसलिए अच्छा है, अदरवाइज आप जज करोगे। मैं कोशिश करूंगा मेरे मुंह से कोई अब, अब शब्द ना निकले, बट भाई हम, हमारी मजबूरी हो जाती है कि हम दिल्ली से हैं, तो अरे भाई रुको, मैं कह रहा हूं मैं कोशिश करूंगा मेरे मुंह से कोई भी अपशब्द ना निकले, मेरी अगले पचास क्लास में यही। लेकिन होता क्या है ना, मैं क्लाइंट में कभी कभी इतना बह जाता हूं एग्जांपल देते देते कि वो क्लाइंट का कुछ निकल जाता है, तो गाली आपको नहीं होगी, किसको होगी? बस ये ध्यान रखना। कभी आप बोलो सर मेरे को आपने ऐसे कैसे बोल दिया, मैं तो चूजू नहीं हूं, मैं आपको चूजू नहीं बोल रहा। सुनो, अब आराम से सुनेंगे, अब अपना क्ला, क्लास स्टार्ट करें, ध्यान से सुनना। अब आप आ गए हो मेन काम पे, मेन टास्क पे, जो कि था फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग करना। यही इसी काम के लिए आए थे हम। आप जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग करने आए, परचेज का नंबर हमें चेक करना है, जिसके अंदर फोर्टी थाउजेंड करोड़ का नंबर आ रहा है, और if I talk about transaction, three lakh seventy thousand transaction है उसके अंदर। कितनी ट्रांजेक्शन है? तीन लाख सत्तर हजार। मुझे समझ नहीं आ रहा इस इनहेरेंट रिस्क और इस कंट्रोल रिस्क का करूं क्या मैं, क्यों निकाला है? डेफिनेटली अगर कंट्रोल रिस्क कम है तो मेरा एक कॉन्फिडेंस बढ़ गया है कि इस क्लाइंट पे जितनी भी ट्रांजेक्शन है they all are reliable, at least मैं उनके ऊपर क्या कर सकता हूं, रिलाय कर सकता हूं, क्योंकि कंट्रोल क्या है, बहुत ही स्ट्रांग है। लेकिन भाई साहब इस तीन लाख सत्तर हजार की ट्रांजेक्शन को हंड्रेड परसेंट चेक करना तो पॉसिबल, अपना काम भी यही है, हम इसी को चेक करने आए हैं। सिर्फ कंट्रोल रिस्क कम होना, इनहेरेंट रिस्क कम होना मैं साइन तो नहीं कर सकता, कर सकते हो? तो असली मुद्दा, असली ऑडिट अब स्टार्ट होता है। अब आप मुझे बताओ इस थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड ट्रांजेक्शन का या फिर फोर्टी थाउजेंड करोड़ का ऑडिट कैसे करें? This is the financial statement audit, या फिर इसको दूसरे तरीके से बोलूं द नंबर चेकिंग। अभी तक नंबर चेकिंग नहीं था। तो अब आप मुझे बताओ इसको कितना चेक करूं? सर आपने जो दो रिस्क निकाल रखे हैं, one is inherent risk, another one is, अगर ये दोनों रिस्क कम है तो इसका मतलब क्या है? पहले आप फील करो कि इन दोनों का मतलब क्या है। सर इनहेरेंट रिस्क अगर लो है तो इसका मतलब यह है कि मैनेजमेंट भी अच्छी है और हो सकता है गवर्नमेंट का भी इतना प्रेशर, एवरीथिंग is fine, company सही है। कंट्रोल रिस्क भी अगर कम है तो इसका मतलब है कंपनी के कंट्रोल बहुत ही स्ट्रांग है। तो इससे आप क्या फील लोगे कि जो तीन लाख, थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड ट्रांजेक्शन है, I will test lesser number of transaction और higher number of transaction. Lesser number of transaction will give me the confidence to give an opinion on purchase. अगर ये दोनों रिस्क ज्यादा होते तो मुझे एक, एक व्यू मिलता कि मुझे हायर नंबर, ज्यादा सैंपल निकालकर चेकिंग करनी पड़ेगी। तो one, inherent risk and control risk helped me किस चीज में? एक्सटेंट ऑफ चेकिंग में। किस चीज में भाई कितना चेकिंग करूं? कहीं ना कहीं दोनों रिस्क ने मुझे कॉन्फिडेंस दिया ना, कम या अगर दोनों रिस्क कम है तो कम चेकिंग, दोनों रिस्क ज्यादा है तो आया ना। अब मुद्दा आता है कि कैसे चेक करें, कम में तो कम कितना, ज्यादा में तो ज्यादा, सैंपल कैसे निकाले, चेकिंग कैसे करें। कोई बच्चा बताना चाहेगा कुछ भी जो भी दिमाग में आ रहा हो प्लीज माइक दीजिएगा। आप लोगों को इस तरह से मजाक से कोई दिक्कत तो नहीं है ना बेटा?
लाइव वाले आप भी बता दो बेटा। देखो ऑडिट एक ऐसा पेपर है, डेढ़ दो घंटे हमने डिस्कशन कर लिया, अगर मैं खींचता रहता ना तो आप लोग बोर हो जाते। तो डेढ़ घंटे के बाद एक मेरे को स्टैंड अप कॉमेडी टाइप आपको ब्रेक देना पड़ता है पाँच सात मिनट का, उससे क्लास लाइट हो जाती है और हम नया स्टार्ट कर पाते हैं कुछ भी। हाँ जी, तो जीडी वाले स्टूडेंट बाद में आप चाहो तो इसको कट भी कर सकते हो आगे।
सर मटीरियल मटीरियल ट्रांजैक्शंस निकाल सकते हैं जैसे अगर हमने कह दिया
देखो इन बच्चे ने जो बोला मैं लिख रहा हूं, आपने बिल्कुल सही बोला है, but I will write it here. आपने मुझे कहा कि सर इस तीन लाख सत्तर हजार में से you will identify which one transaction, material transaction.
material transactions.
बेटा ये मटेरियल क्या है? मटेरियल का मतलब क्या है यार? ये ऐसे नहीं, हैंड मटेरियल का मतलब नहीं, नहीं ये नहीं चाहिए मुझे। मटेरियल का मतलब नहीं बेटा, ऐसे नहीं, हैंड रेज करके। हाँ बेटा, मटेरियल ट्रांजैक्शन नहीं बेटा, ये नहीं चाहिए मुझे। जिस ट्रांजैक्शन का कोई सिग्निफिकेंट अमाउंट हो, बिल्कुल सही। आप कोई, हाँ जी, और कोई कुछ बताना चाहेगा? हम्म, ठीक है, और कोई? बच्चे ने कहा कि मटेरियल ट्रांजैक्शन को हम अलग करेंगे। एक बच्चे ने मेरे को अभी तक सही जवाब दिया है जिसमें कोई सिग्निफिकेंट अमाउंट इन्वॉल्व हो। और कोई कुछ बोलना चाहेगा? हाँ, सिग्निफिकेंट अमाउंट का मतलब ये है ना कि बिग अमाउंट्स, बड़े अमाउंट्स, हाँ या ना? यही तो बोलता है। मटेरियलिटी का मतलब क्या? एक बड़ी ट्रांजैक्शन, हाँ, जिसकी कोई वैल्यू हो, एक बड़ी ट्रांजैक्शन, ए बिग अमाउंट, हाँ या ना? आप यही बोलना चाह रहे हो जिसने ये आपने दिया, यही बोलना चाह रहे हो कि सर ऐसी ट्रांजैक्शन को अलग कर लो जो सिग्निफिकेंट अमाउंट है। मेरा अगला क्वेश्चन आपसे आता है, ये बड़ी अमाउंट कौन सी है, सिग्निफिकेंट अमाउंट कौन सी है? बेसिकली हाँ हाँ बताओ। इसका मतलब ये जो आपने मटेरियलिटी वर्ड बोला है, हर कंपनी के लिए बड़ी ट्रांजैक्शन अलग अलग हो सकती है। इसका एक एग्जांपल देता हूं, चलो आपको थोड़ा हंस लो थोड़ी देर और। आपका नाम क्या है? अमित। और आपका? उत्कर्ष। एक चूजा है अमित और एक है उत्कर्ष, दोनों CA Kapil Goyal audit discussion में बैठे हुए हैं। एक लड़की भी है साथ में। बेटा अपनी गर्लफ्रेंड का नाम बता, कोई भी बता दे। कृतिका। इनकी गर्लफ्रेंड का नाम है कृतिका। अभी के लिए मान लेते हैं वो आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है।
ठीक है, चलो नाम, एक है ऋतिक, एक है कृतिक और एक लड़की है कृतिका। अब ठीक है, तो ऋतिक क्या करता है, रोज सुबह अपनी क्लास में आता है आठ बजे, ऑडिट की क्लास सुबह आठ बजे होती है। आने से पहले वो नीचे एक चाय का ठेला है, उस पे जाता है और कहता है भैया एक कटिंग चाय दे दो। अपने यहाँ कटिंग समझते हैं, हाफ चाय को कटिंग चाय बोलते हैं। वो पांच रुपए की कटिंग चाय देता है और वो पांच रुपए और देता है और कहता है एक कुकी भी, मतलब एक क्या बोलते हैं आप लोग, मट्ठी भी दे दो। ठीक है, एक एक रस मट्ठी और क्या मिलता है भाई वहां पे, बिस्किट, बिस्कुट ले लिया है इन्होंने पांच रुपए का। ठीक है जी, तो पांच रुपए की एक चाय और पांच रुपए का एक बिस्कुट, दस रुपए में ही अपना सेट हो गए, सुबह आठ बजे आके बैठ जाते हैं। ये थे ऋतिक। एक कृतिक भी हैं, वो घर से निकलते हैं, नीचे सीसीडी है कहीं आसपास, वो पहले सीसीडी जाते हैं, वो वहां से एक अपनी बढ़िया सी कॉफी उठाते हैं और साथ में कोई मफिन लेके आ जाते हैं। क्लास में वो भी बैठ के अपना ब्रेकफास्ट एंजॉय कर रहे हैं। मान लो इन्होंने दस रुपए खर्च किए, उन्होंने तीन सौ रुपए खर्च किए। आज कृतिक कहते हैं अगले दिन, लड़की का नाम क्या था, कृतिका, कि कृतिका, ऋतिक और कृतिक चलो आज चाय पीकर आते हैं। ऋतिक की तो ऑलरेडी आदत थी चाय पीने की, इसने कहा चलो चलो चलो। ये इनको ले गया चायोस पे, वहां तीन बढ़िया चाय मंगवाई, दो चार कुकी मंगवा ली, एक इन्होंने मफिन ले लिया मान लो। बिल आ गया चौदह सौ रुपए का, फोर्टीन हंड्रेड। कृतिक कहता है ऋतिक भाई पे कर दियो। कितने रुपए? वो हिसाब लगाता है चौदह सौ डिवाइड बाय दस, एक सौ चालीस दिन की चाय एक ही दिन में। वो कह रहा है भाई भाई मैं नहीं पे कर पाऊंगा। उसने कहा चल कोई बात नहीं, लेट मी पे। तो वो अपना पिताजी का क्रेडिट कार्ड निकालता है, स्वाइप नहीं आजकल टच से काम चल जाता है, टैप करता है। अब बस ऋतिक देख रहा है उस सीन को और वो आ जाता है। एंड सामने वाले पार्टी को ना बिल्कुल भी इससे इंपैक्ट भी नहीं हुआ, इज वेरी नॉर्मल. बल्कि पे करने के बाद पूछ रहा है do you guys want to have something more, like कुछ और लेना है? वो कह रहा है भाई यार कितने अमीर बाप की औलाद है। क्या सीखने को मिला इससे? इससे सीखने को मिला कि जो ऋतिक है उसके लिए दस रुपए भी मतलब चौदह सौ तो पक्का मटेरियल है, और जो दूसरा बंदा है कृतिक उसके लिए फोर्टीन हंड्रेड मटेरियल। अगर आप मेरा ऑडिट करने आए हो सीए इंडिया का, यू आर चार्टर्ड अकाउंटेंट, और आप आके मान लो हमने कोई पचास हजार का खर्चा किया है मैंने, मैं आप लोगों को भी कभी डिनर पे ले गया, मान लो बुखारा, हमारे डिनर का बिल आ गया पचास हजार, आ सकता है, तो आप मेरे पास आ सकते हो, कपिल साहब ये पचास हजार का डिनर किया है आपने बुखारा के अंदर। मैंने कहा हाँ जी, बच्चे ने टॉप किया था, पचास हजार रुपए का बिल आया हमारा। आप मेरे पास आके बातचीत कर सकते हो and I have to give you an explanation the purpose of the bill, yes और नो। सेम आप ही, आपकी ही सीए फर्म रिलायंस का भी ऑडिट कर रही है। आपने सात आठ दिन में हमारा ऑडिट कंप्लीट कर दिया, आपके पार्टनर ने कहा कि अब आप जाओ रिलायंस पे जाओ, आपको एक पचास हजार का बिल दिखा, वहाँ पे भी बुखारा लिखा हुआ है। आपने कहा चलो नीता बेन डिनर आज मैं जाऊँगा नहीं। आपने डोर नॉक किया, सामने कौन बैठी है? बहन जी। आपने कहा नीता बहन अंदर आ जाऊँ? उसने कहा प्लीज ऑडिटर साहब आपको तो कैसे रोक सकते हैं, आप आइए। नीता बहन आपने पचास हजार का डिनर किया है, ये क्यों किया है? वो अपने गार्ड को बुलाते, कहते साले को उठाओ बाहर फेंक दो इसको। ऐसा क्यों हुआ? सीए इंडिया ने तो जवाब दिया था, रिलायंस ने उठा के फेंक दिया। क्यों? क्योंकि सीए इंडिया के लिए पचास हजार मटेरियल था, रिलायंस के लिए सीए इंडिया के user of the financial statement के लिए भी हो सकता है पचास हजार मटेरियल। अगर आप रिलायंस के शेयर होल्डर हो तो हो सकता है आपके लिए भी पचास हजार मटेरियल। तो आपने जो बात बोली ना अभी, मटेरियल ट्रांजैक्शन को आइडेंटिफाई करेंगे, ये सही बात है, लेकिन हर कंपनी के लिए मटेरियल ट्रांजैक्शन क्या होंगी? अलग अलग। तो इसके लिए कुछ तो रूल बनाने पड़ेंगे अपने को। ऐसे कैसे बोले कौन सी मटेरियल और कौन सी मटेरियल? तो जैसे आप ए एस वन पढ़ते हो ना अकाउंट्स में, अकाउंटिंग रूल्स, ऑडिटिंग में रूल्स को क्या बोलते हैं? स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग। कि जब भी आप ऑडिट करोगे तो हम आपको गाइडेंस दे देते हैं, उन गाइडेंस को क्या बोला जाता है? तो एक स्टैंडर्ड आएगा आपका, उस स्टैंडर्ड का नाम है एसए नंबर 320 मटीरियलिटी। अरे नाम में ही मटीरियलिटी, और क्या, बड़े सिंपल सिंपल नाम है हमारे यहाँ। क्या नाम है कि 320। आप जब किसी क्लाइंट का ऑडिट करेंगे तो मटीरियलिटी कैसे निकालेंगे, कौन बताएगा? एसए नंबर, चलो जी हम 320 को फॉलो करेंगे जो भी बोलेगा, और हम रिलायंस का ऑडिट कर रहे हैं, थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड ट्रांजेक्शन है, हम मटीरियलिटी निकाल लेंगे, मटीरियलिटी निकल गई तो बेटा क्या मटेरियल ट्रांजेक्शन को अब अलग कर लें आपके? नहीं, क्योंकि मान लो थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड में फिफ्टी थाउजेंड ट्रांजेक्शन मटीरियल है, तो क्या पचास हजार ट्रांजेक्शन देख सकते हैं? नहीं देख सकते। तो अब क्या करें? देखो मैंने आपको गलत भी नहीं बोला, तो मैंने आपको सही भी नहीं बोला, आप सही हो कि अपने को मटेरियल तो देखना पड़ेगा। मैंने कहा 320 में सीख लेंगे कैसे देखना है, लेकिन सिर्फ मटेरियल ट्रांजेक्शन से बात ही नहीं बनेगी, क्योंकि मटेरियल ट्रांजेक्शन भी हो सकता है कितनी हो, थाउजेंड्स में हो। हम लोग तो पाँच लोग आए हैं, महीने भर में ऑडिट खत्म करना है, और अभी तो सिर्फ किसका ऑडिट चल रहा है? परचेज का। पता नहीं फाइनेंशियल में कितने कैप्शन है। बताओ अब आगे क्या करोगे? प्लीज यूज योर माइंड और कुछ भी बोलो जो आपको सही लगे। हाँ जी बेटा।
क्या कह रहे हो? जो इंपॉर्टेंस है, हाँ इन्होंने कहा हम एक काम करेंगे, परचेज का ऑडिट चल रहा है, जो हमारा इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है जिसको हम ज्यादा परचेज करते हैं उसको देख लेंगे। मान लो इंपॉर्टेंस इन्होंने बोला, तो मैं बोल रहा हूं यार सत्तर हजार ट्रांजेक्शन इंपॉर्टेंट है। हाँ जी सर, इसमें से हम रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन को अलग करेंगे और उनको अलग से चेक करेंगे। ऐसा क्यों? रिलेटेड पार्टी आपने अलग से क्यों बोला? क्योंकि रिलेटेड पार्टी समझते हो कौन होता है? जैसे मेरी सब्सिडरी, मेरे एसोसिएट्स। आज मैं बाहर वाले आदमी के साथ कोई डील नहीं कर सकता, लेकिन रिलेटेड पार्टी के साथ हम आराम से कोई भी डील क्रैक कर सकते हैं क्योंकि वो मेरी अपनी ही कंपनी है। तो उन ट्रांजेक्शन में हमेशा रिस्क क्या होता है? ज्यादा होता है। अब आपके साथ मैं बोल रहा हूं, इस कंपनी में रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड ट्रांजेक्शन है। रिलायंस की सब्सिडरी पता है कितनी है? चार सौ, फोर हंड्रेड प्लस। तो चार सौ लोगों के साथ, कंपनी के साथ वो बीस हजार ट्रांजेक्शन कर सकता है ना पूरे साल में। क्या मैं बीस हजार ट्रांजेक्शन चेक करूंगा? नहीं। देखो आप जो भी जवाब दोगे आपका जवाब यही आएगा, सर हमारी ट्रांजेक्शन तो थाउजेंड्स में ही निकल कर आएगी, इसका मतलब हम इसमें से सैंपलिंग नहीं कर पाएंगे, है ना। मैनुअली सैंपलिंग करना पॉसिबल नहीं है। यहां पे आके हमें कुछ ना कुछ तो सॉफ्टवेयर या टूल को यूज करना पड़ेगा। तो एक ऑडिटर भी जब ऑडिट करता है ना, तो वो सॉफ्टवेयर यूज करता है अपने ऑडिट को करने के लिए। क्या यूज करता है? इसको हमारी ऑडिटिंग की लैंग्वेज में बोला जाता है कैट। कैट का मतलब होता है, फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर असिस्टेड ऑडिट टेक्निक, कि हम कंप्यूटर की मदद से हमारा ऑडिट परफॉर्म कर रहे हैं। कैट एक जनरल नाम है, इसके बहुत सारे स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर हैं। किसके सॉफ्टवेयर हैं? जिससे आप सैंपलिंग कर सकते हो, सैंपलिंग के सॉफ्टवेयर हैं जिससे आप डेटा को एनालिसिस कर सकते हो। केपी, अब अपन देखो, अगर मैं आपको सब बिग फोर के हिसाब से पढ़ाने लगूंगा तो आपका रायता फैल जाएगा। तो पूरी जर्नी में हम एक ही क्लाइंट को, एक ही फर्म को पकड़कर चलेंगे जिसका नाम क्या है? केपीएमजी। ठीक है, एक के हिसाब से सब सीखेंगे, बाकी में बस नाम चेंज हो जाएंगे। केपीएमजी जो सॉफ्टवेयर यूज करती है सैंपलिंग के लिए, उस सॉफ्टवेयर का नाम है आइडिया। क्या नाम है? आइडिया एक सॉफ्टवेयर का नाम है। केपीएमजी इसको यूज करती है for the purpose of sampling. देखो यहां तक तो आप सब मेरे साथ एग्री कर रहे हो ना कि सर मैनुअली सैंपलिंग करना पॉसिबल नहीं है। मैं चलो आपके साथ एग्री कर लेता हूं दो मिनट के लिए कि मैनुअल सैंपलिंग करना पॉसिबल है, मैं एग्री कर लेता हूं। अब सोचो, विजुअलाइज करो कि आप बच्चे रिलायंस का ऑडिट करने गए, आप ही से बात कर रहा हूं जब आगे, हां आपसे, आपसे, हाँ दोनों से। आप दोनों रिलायंस का ऑडिट करने के लिए गए, परचेज का ऑडिट कर रहे हो आप, और आपने मैनुअली सैंपल निकाल दिए। उस सैंपल में एक ऐसी ट्रांजैक्शन भी निकल कर आ गई जिसमें किसी बंदे ने, परचेज का ऑडिट कर रहे हो आप, कोई मशीन खरीदी है बट वो पर्सनल यूज के लिए खरीदी है, लेट्स से फाइनेंस हेड ने, आपने उसको वो सैंपल ईमेल कर दिया कि भाई इसके डॉक्यूमेंट्स दे दो हमको, करोगे आप? जैसे ही परचेज हेड उस सैंपल को देखेगा उसका दिल क्या करेगा? धक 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 कि भाई ऑडिटर के सैंपल में निकल गया, और वो भी क्या, जो मैंने पर्सनल यूज के लिए सामान खरीदा था वो ट्रांजेक्शन। अब वो बंदा आपके पास आएगा, आपका नाम क्या है? हाँ श्रेया, और आपका पलक। श्रेया और पलक मान लो सैंपल निकाल के क्लाइंट के पास पहुंचा चुकी है। अब सीएफओ साहब आते हैं, श्रेया मैम कैसे हो आप? श्रेया कहते हैं sir I am very good, but अभी तक परचेज के डॉक्यूमेंट्स क्यों नहीं आए? वो कहता है ma'am cool down, ma'am do you party in the night? Shreya कहती है नहीं, प्याज लहसुन भी नहीं खाती मैं तो। वो कहता है चलो भैया दारू से तो बात। फिर परचेज मान लो जी मैं ही हूं परचेज मैनेजर, मैं आता हूं आपके पास, ये एमआई का फोन लेके घूम रही है श्रेया, मैं इनके पास कहता हूं ma'am do you know that that recently a new iPhone came into the market, that is iPhone 15 Pro Max, can you just check it out, maybe you like it. Shreya कहेगी oh wow this is so nice ma'am, you can take it ma'am, you can use it, that's fine, I will buy the other one. Thank you sir, thank you for the iPhone. Palak कहेगी sir ma'am I have one another phone, I will give it to you as well. Palak और श्रेया शर्ट हो गए दारू के बिना, दारू नहीं थी तो किस पे गए? और ये चूजे हैं, बट मैं बच गया। सामान जो मैंने पर्सनल खरीदा था वो पचास करोड़ का था, लेकिन अभी बचा नहीं हूं क्योंकि सैंपल में तो है। अब मुझे इनको एक चीज बोलनी पड़ेगी, मैम आईफोन अब इनको मिल चुके हैं, अब ये फेस टाइम कर रही है मम्मी के साथ, मम्मी आईफोन। अब मुझे इनको एक रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, ma'am can you please change that, आप उसको प्लीज चेंज कर दो। पलक फटाफट हटा, दूसरा लगा, आया ना भाई, हमने निकाले, हमने चेंज कर दिए, तेरा बाप का क्या जाता है? यस और नो? क्या जब मैं इस तरह से खुद से सैंपलिंग कर रहा हूं तो बाइसनेस आ सकती है क्या? इंडिपेंडेंस रही क्या? मैं तो पैसे लेके निकल जाऊंगा, अभी तुम पैसे तुम उल्टा लटक जाऊं, हाँ या ना? तुम्हें बेटा कोई पैसे देगा तुम पिघल जाओगे? नहीं पिघल जाओगे?
देखो मैंने इसको कुछ बोला, कह रहा पिघल, मैंने कुछ नहीं बोला, पिघल जाऊँगा, सही बात है भाई। पैसे के सर आप अभी मुझे पैसे दो, आप ऐसे ऐसे उड़ाओ अभी मेरे ऊपर, मैं उल्टा लटक जाऊँगा अभी तुरंत तुरंत। तो इसका मतलब यह है अगर ऐसे सैंपलिंग होने लगी, हाँ जी इधर अगर ऐसे सैंपलिंग होने लगी फिर तो क्लाइंट ही जीतेगा हमेशा। उसके लिए दस बीस पचास हजार रुपए की क्या कोई औकात नहीं है, और हमारे लिए बहुत है क्योंकि स्टाइफंड कितना है, हजार रुपए। बेटा मेरा स्टाइफंड वन थाउजेंड था, मैं आपको सच्चाई बता रहा हूं। तो सोचो पांच हजार रुपए कितना बड़ा अमाउंट होता होगा। ऐसा लगता था क्या आ गया, लक्ष्मी मां आ गई आज तो। तो इस तरह से सैंपल मैनुअली करना कभी भी ऑडिट के लिए सही। तो यहां पे हम क्या यूज करेंगे बेटा, एक सॉफ्टवेयर। अब मैं ना थोड़ी सी टेक्निकल चर्चा कर रहा हूं, आप मेरे साथ प्लीज साथ दीजिएगा। मैं आपके लिए यहां पे एक सॉफ्टवेयर क्रिएट कर रहा हूं। सॉफ्टवेयर अपने आप से काम करेगा या आपको चलाना पड़ेगा उसे? ये मान लीजिए सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर को कुछ तो इनपुट देना पड़ेगा ना हमें, हाँ या ना? ग्लास लग रहा है, समझ लो सॉफ्टवेयर को सामान देना है। सॉफ्टवेयर को क्या चाहिए? मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है, आप लोगों को फुल मजा आने वाला है, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर है, इससे आपको एक आउटपुट चाहिए। क्या चाहिए? और वो आउटपुट क्या है? सैंपल चाहिए। आप कह रहे हो सॉफ्टवेयर आइडिया दे दे, कह रहे क्या सैंपल दे दे भाई परचेज के। वो कहेगा भाई कुछ तो दो, कुछ इनपुट तो दो जिसमें से मैं आपको निकाल कर क्या दूं। तो आप मुझे बताओ पहला इनपुट क्या रहेगा, हैंड रेस करके क्या रहेगा बताओ? परचेज का ट्रांजैक्शन, हाँ या ना? सर परचेज का लेजर, आप यही बोलते हो ना, यस और नो? और ऑडिट की भाषा में क्या बोला जाता है इसको? ऑडिट की भाषा में क्या बोला जाता है? डेटा या फिर पॉपुलेशन। क्या बोलते हैं? पॉपुलेशन। कि भाई डेटा दे दो, लेजर दे दो जिसमें से मुझे सैंपल, बेटा उस डेटा उस पॉपुलेशन में कितनी ट्रांजैक्शन है, तो मैं तीन लाख सत्तर हजार का डेटा दूं या तीन लाख का दूं? सर सारा दो ना यार, सैंपल तो हंड्रेड परसेंट में से निकलेंगे, यस और नो? तो ये three lakh seventy thousand transaction को मैंने कहां पे अपलोड कर दिया? आइडिया में। मेरे साथ क्या बोलेंगे? आइडिया।
अब मैं कहूँगा भाई अब आउटपुट दे दे। सॉफ्टवेयर कहेगा कुछ तो बता, कुछ इंस्ट्रक्शन तो दे कि भाई तुमने इस कंपनी का इनहेरेंट रिस्क चेक किया होगा, हाँ या ना, यस और नो, तो मुझे बता इसका इनहेरेंट रिस्क कैसा है। मैंने कहा लो है जी। तो सॉफ्टवेयर को समझ आता है बैकएंड में कि हाँ इसकी मतलब मैनेजमेंट बढ़िया है। मैंने कहा कुछ और भी चेक किया है क्या? हमने कहा जी हाँ, हमने परचेज के प्रोसेस चेक किए, कंट्रोल चेक किए हैं, सब बहुत बढ़िया है। तो कंट्रोल रिस्क भी क्या है? ओहो, सॉफ्टवेयर को एक और बात पता चल गई कि कंट्रोल रिस्क भी इनके यहाँ पे नहीं है, कंट्रोल भी बढ़िया है। सॉफ्टवेयर कहेगा अब और कुछ भी दे दो, सिर्फ रिस्क से बात नहीं बनेगी, आप मुझे बताओ कि आपके लिए मटेरियल क्या है, आपके लिए कौन सा नंबर मटेरियल है जो कि कहाँ सीख कर आएँगे हम ऐसे नंबर। तो मैंने कहा लो जी इस क्लाइंट की आपको क्या बता दी मैंने, मटेरियलिटी भी बता दी एसए नंबर 320 में। मतलब अब सॉफ्टवेयर को पता है कि इस क्लाइंट के लिए एक सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन का अमाउंट क्या है, इस क्लाइंट का रिस्क कैसा है, तो सैंपल कम निकालने हैं और डेटा भी हमें दे दिया। अब हम बेटा एक क्या एक ओके बटन प्रेस कर दें, उसमें एक सॉफ्टवेयर है ना ओके होता है, वो प्रेस कर दो तो कुछ देर के लिए वो डेटा के ऊपर ऐसे ऐसे गोल गोल घूमेगा और थोड़ी देर के बाद कुछ सैंपल आपको निकाल कर दे देगा। अब ये सॉफ्टवेयर बैकएंड में कैसे काम करता है वो भी मैं आपको सिखाऊँगा कि सॉफ्टवेयर सैंपल कैसे निकालता है, but that will discuss later on. दो दिन की क्लास लगेगी उस पर कि सॉफ्टवेयर कैसे सैंपल को एक्सट्रैक्ट करेगा, वो बैकएंड में क्या-क्या प्रोसेस करेगा। तो अब आप मुझे बताओ क्या मैं ओके बटन को प्रेस कर दूँ? Technically answer should be yes. भाई अब हमें दे दो सैंपल ताकि हम उसको चेक करें। मैंने कहा रुक जाओ, डेफिनेटली हमें ओके बटन प्रेस करना है, लेकिन आप एक बात बताओ, गलती से भी अगर इनपुट गलत हो गया तो क्या आउटपुट सही निकलेगा गलत निकलेगा? गलत निकलेगा। और आउटपुट गलत निकला तो मेरा ओपिनियन सही या गलत? तो वो बोलता है ना कि आप जब भी कोई इनपुट दे रहे हो सॉफ्टवेयर को, जब भी कोई डेटा दे रहे हो किसको, आपको मेक श्योर कर लेना चाहिए कि वो डेटा कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रेलेवेंट है। मेरी बात समझ में आ रही है? मैंने क्या वर्ड यूज किया, मेरे साथ रिपीट करो कि ये डेटा को चेक कर लो भैया, सैंपल निकालने से ये डेटा क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, ये एक्यूरेट होना चाहिए और ये रेलेवेंट होना चाहिए। सर कैसे? कंप्लीट तो समझ आता है, एक्यूरेट भी, रेलेवेंट का भाई सैंपल निकालने हैं, परचेज के डेटा दे दिया रिवेन्यू का, क्या मेरा पर्पस पूरा होगा? तो आप जिस पर्पस के लिए काम कर रहे हो देखो उस पर्पस के हिसाब से जो डेटा चाहिए वो है या टेक्निकल डिस्कशन आने वाली क्लासेस में।
ये जो हमने डेटा चेक किया है ना, इसको इनपुट चेक बोल सकते हैं। ये डेटा मैंने बनाया है या क्लाइंट ने बनाया है? क्लाइंट का डेटा है। तो जब भी क्लाइंट आपको कभी भी डेटा देना, उसको यूज करने से पहले क्या हमें चेक करना चाहिए? उस चेकिंग को एक नाम दिया गया है हमारे ऑडिट के अंदर, आईपीई टेस्टिंग। क्या बोला गया है? आईपीई टेस्टिंग। यहां पे आई का मतलब क्या है? इंफॉर्मेशन, पी का मतलब है प्रोड्यूस्ड और ई का मतलब है एंटिटी। एंटिटी का मतलब कंपनी। जितनी भी इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस की है किसने, आप उसको यूज करने से पहले क्या कर लो, चेक कर लो कि वो कंप्लीट है, एक्यूरेट है और रेलेवेंट और रिलायबल है। सर एक बात बताओ, कंपनी दिन भर में बहुत सारी इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस कर रही है, सबको चेक कर लें? नालायक, क्या बोला मैंने? जिस भी इंफॉर्मेशन को we are going to use, जिसको मैं यूज करने की सोच रहा हूं, क्लाइंट से डेटा ले रहा हूं, उसे चेक करना है। क्लाइंट का जो डेटा मैं यूज ही नहीं कर रहा, मुझे कोई फर्क। तो यहां पे हम परचेज का डेटा यूज करना चाह रहे थे ना, तो मेक श्योर करो कि ट्रांजेक्शन 3,70,000 ही है, पता चले 380 होनी हो या पता चले 360 होनी हो, तो पहले आप क्या करो, उसका कंप्लीटनेस वेरीफाई करो कि वो कंप्लीट है या मन में डाउट आएगा कैसे करें। बेटा एक होता है ट्रायल बैलेंस, आपको लेजर दे दिया, मैं आपको बिल्कुल बेसिक बच्चे वाले, बच्चा जो कर सकता है वो समझा रहा हूं। मैं आपको बोलूं कि बेटा ये परचेज का लेजर ले और इसमें सैंपल निकाल दे, तो एक 11वीं क्लास का बच्चा एटलीस्ट उसका कंप्लीटनेस कैसे वेरीफाई करेगा आप बताओ। सर उस लेजर का टोटल और ट्रायल बैलेंस का टोटल तो मैच करेगा कि सेम आ रहा है या ट्रायल बैलेंस में आ रहा है, मान लो यहां हमारा कितना नंबर है 40,000, ट्रायल बैलेंस में आ रहा है 42,000 करोड़, लेजर में आ रहा है 40,000 करोड़, इसको सैंपल निकाल देने चाहिए क्या? क्लाइंट से पूछेगा ना 2,000 करोड़ का डिफरेंस क्या है। तो एटलीस्ट आप बेसिक इतना तो कर ही सकते हो ना कि क्लाइंट जो डेटा दे रहा है आपको उसको आप किससे वेरीफाई कर लो, फाइनेंशियल से, कि नंबर मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। आया ना? हाँ भाई, जो फाइनेंशियल में आ रहा है उसी का बेस डेटा मेरे पास है, तो एटलीस्ट क्या है, ये कंप्लीट है। बात समझ आ रही है? तो अब हम आते हैं वापस से सॉफ्टवेयर पे। हमने सॉफ्टवेयर को क्या दिया, इनपुट। इनपुट को क्या बोलते हैं हम, डेटा या फिर पॉपुलेशन। डेटा देने से पहले उसकी कौन सी चेकिंग करेंगे, आईपीई चेकिंग, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस्ड बाय एंटिटी। फिर हम उसको देंगे inherent risk, control risk, materiality. अब दबाएंगे ओके बटन। अब ये सॉफ्टवेयर क्या करेगा, बहुत सारे रूल्स लगाएगा। वो रूल्स हम बाद में समझेंगे कभी आने वाली क्लासेस में, और हमें यहां से सैंपल निकाल के दे देगा। कितनी ट्रांजेक्शन है, 3,70,000 ट्रांजेक्शन है। अब इसने कुछ है ना mathematics functions, probability theory, random number theory, sequence theory, या आपने इलेवेंथ वगैरह में अगर कुछ पढ़ा होता मैथमेटिक्स के अंदर, वो सारे रूल्स इसने लगाए और इसने मान लो सैंपल हमें निकाल कर दे दिए 700 सैंपल। कितने सैंपल दे दिए?
700 ट्रांजैक्शन इसने एक अलग से लिस्ट बना दी कि भाई साहब आपको ये 700 सैंपल चेक करने हैं, और वापस से उस 700 सैंपल में क्या आ गया, उस सीएफओ की पर्सनल परचेज। अब वो इनके पास दोबारा आ गया कि madam do you want iPhone, इन्होंने लेके रख लिया, yes madam can you please change the sample, oh sorry we can't do this, why? भाई सॉफ्टवेयर से निकला है और उसकी एक लॉग फाइल बनी है, उसको मैं चेंज ही, तो बाइसनेस खत्म हो गई नहीं हो गई? आप एक बार निकालो, दो बार निकालो, सैंपल सेम ही निकलेगा सर, आप गए, आपकी लग चुकी है अब, आया ना। अगर सैंपल में नहीं आता तो वो शायद बच गया। इसका मतलब सर मैं सैंपल के बाद समझो, इसी एग्जांपल से मैं आपको एक बहुत बड़ा कंसेप्ट करवा रहा हूं। मान लो उस मैनेजर की वो ट्रांजैक्शन मेरे सैंपल में नहीं आती तो वो क्या बोलता, अरे बच गए इस बार तो, हाँ या ना, यही बोलता वो, बच, क्योंकि मैं तो 700 सैंपल के अलावा चेक करूंगा ही नहीं। सैंपल का मतलब होता है एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल जो तीन लाख सत्तर हजार ट्रांजैक्शन को क्या करे, मैं 700 के बेस पे तीन लाख सत्तर हजार पे ओपिनियन दूंगा। तो इसका मतलब सर फ्रॉड तो हो सकता है, जो आपने चेक नहीं किया उसमें हो सकता है। वो फ्रॉड किसने किया है? मैनेजमेंट ने। मैं पकड़ने के लिए रिस्पॉन्सिबल हूं क्या? मैं नहीं हूं भाई, मैंने ऑडिट अपने रूल के हिसाब से किया है। फ्रॉड पकड़ा जाए ना पकड़ा जाए मेरी कोई गारंटी थोड़ी ना है। तो आज एक नया रूल और बन गया। ऑडिटर जो ऑडिट करने आता है, कुछ बच्चों के मन में एक बहम होता है कि ऑडिटर फ्रॉड पकड़ने आता है। ऑडिटर कभी फ्रॉड पकड़ने आता है क्या? ये हमारा ऑब्जेक्टिव ही नहीं है। अगर मुझे अपने ऑडिट में फ्रॉड मिल गया तो मैं रिपोर्ट जरूर करूंगा, समझ आ रही है बात? या मुझे शक है तो मैं कुछ एक्स्ट्रा काम करूंगा, लेकिन कोई फ्रॉड नहीं पकड़ा गया मेरी ऑडिट में और मैंने अपना काम सही तरीके से किया है, तो बाद में कोई मुझे पनिश कर सकता है क्या? भाई फ्रॉड मैनेजमेंट ने प्लान करके कर रखा है, मैं ऑडिट करने आया हूं, फ्रॉड पकड़ने, फ्रॉड पकड़वाना है तो इन्वेस्टिगेशन करवाओ। बात समझ आ रही है? ऑडिटर का काम होता है कि सारी चीजें सही से प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड हो गई हो, और सारी मैं हंड्रेड परसेंट चेक नहीं करूंगा, सैंपल बेसिस पे करूंगा। तो ऐसा भी हो सकता है कि हम चेकिंग कर ले और कोई ना कोई वहां पे मिसस्टेटमेंट हो, अपनी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उसके लिए नहीं है। अगर मैंने सैंपल ही गलत तरीके से निकाले होते तो मैं रिस्पॉन्सिबल हो जाता, तो हो जाते, क्योंकि आपने अपना काम सही तरीके से नहीं किया। तो ये सैंपलिंग कैसे करते हैं इसके लिए भी एक स्टैंडर्ड है, एसए नंबर 530, एसए 530, क्या नाम होगा बताओ? ऑडिट सैंपलिंग। कितने बढ़िया बढ़िया से नाम है। मटेरियलिटी का कौन सा था? 320, ऑडिट मटेरियलिटी। तो मतलब जो मैं बता रहा हूं ना सॉफ्टवेयर कैसे काम करता है वो कहां लिखा हुआ है? एसए नंबर 530 में, सैंपलिंग में। वो बताएगा कि सॉफ्टवेयर कौन कौन से रूल फॉलो करेगा। अब सैंपल निकल कर आ गए कितने भैया? 700, 700। लेकिन ऑडिटर सोच रहा है यार मुझे तो हजार चेक करने थे, हो सकता है क्या? सॉफ्टवेयर ने दिए सेवन हंड्रेड, मेरा मन कितना है? हजार। तो मैं ना सॉफ्टवेयर को एक और इंस्ट्रक्शन दे सकता हूं, additional instruction before pressing okay. मैं यहां पे लिख सकता हूं क्या? मिनिमम सैंपल कितने?
अब अगर सॉफ्टवेयर को 700 निकालने थे, वो 700 ना निकाल कर कितने देगा? और मान लो अगर सॉफ्टवेयर को 1200 निकालने थे तो वो हजार निकालेगा, 1200 निकालेगा? 1200 देगा। मतलब मिनिमम मेरे को थाउजेंड तो देगा ही देगा। अगर उसके हिसाब से ज्यादा बन रहे हैं वो ज्यादा देगा, थाउजेंड से कम नहीं देगा। अब आ गए हमारे पास क्या जी, लास्ट स्टेप, क्लास खत्म होने वाली है, I hope आप लोगों को समझ आ रहा है। अब हमारे पास क्या निकल कर आ गए, कितने सैंपल निकल कर आए हमारे केस में? 700। 700 ट्रांजेक्शन्स मेरे पास निकल कर आ चुकी है। क्या करूं, भंगड़ा करूं? अब आगे क्या करें, क्या करें, कैसे चेक करें? ट्रांजैक्शन तो एक्सेल शीट में है, तो इसका मतलब ये जो ट्रांजैक्शंस हैं, ये ट्रांजैक्शन की लिस्ट हमें हैंडओवर करनी पड़ेगी, या इस लिस्ट को हम ईमेल करेंगे किसको? क्लाइंट को ईमेल करेंगे, और उसको ईमेल करके क्या मांगेंगे उससे इनका, कि भैया इनके आप हमें क्या दे दो, डॉक्यूमेंट्स दे दो, परचेज के डॉक्यूमेंट ही हैं हमारे पास, डॉक्यूमेंट आ गए। अब हम उन डॉक्यूमेंट को क्या करेंगे, वेरिफिकेशन या वेरीफाई। अब मैं उस डॉक्यूमेंट को क्या करूंगा, वेरीफाई करूंगा। सर साइन चेक करेंगे, साइन चेक करेंगे ना, कंट्रोल में हमने साइन देख लिया, अब हम नंबर चेक कर रहे हैं। अब मैं क्या चेक करूंगा, अब मैं डॉक्यूमेंट्स आ चुके हैं, मैंने कोई पहला सैंपल उठाया, मेरा पीओ बना था एक, इनवॉइस बनाए। अब फाइनेंशियल एंगल पे आ जाओ, पहले सिग्नेचर इंपॉर्टेंट था क्योंकि क्या देख रहे थे, कंट्रोल। अब नंबर देख रहा हूं तो नंबर इंपॉर्टेंट है, पीओ, इनवॉइस, पेमेंट। इनवॉइस में क्या देखेंगे कि क्वांटिटी कितनी आई है और उसमें रेट कितना है, क्या पीओ से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। अब साइन मेरे लिए साइन तो मैं दे, कंट्रोल देख, साइन भी देखूंगा, लेकिन साइन से ज्यादा इंपॉर्टेंट कैलकुलेशन है, जनरल एंट्री ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने रेट वेरीफाई कर लिया, फिर मैं देखूंगा क्या पेमेंट भी उसी हिसाब से हुआ या नहीं हुआ, पेमेंट पे ऑथराइजेशन अप्रूवल है या। अब मैं साथ ही साथ ये भी देखूंगा कि जीएसटी की कैलकुलेशन सही है या पेमेंट पे टीडीएस कटाया। अब अपन किस कौन से माइंडसेट पे आ गए, फाइनेंशियल माइंडसेट पे, क्या जनरल एंट्री सही से पास हुई है या, समझ में आया। अब हम फाइनेंशियल चीजें चेक कर रहे हैं। कंट्रोल के टाइम पे मैंने ये चीजें चेक नहीं की थी क्योंकि कंट्रोल में अमाउंट मैटर, एक हजार का इनवॉइस भी साइन होगा, एक लाख का भी होगा, मुझे अमाउंट से फर्क। कंट्रोल टेस्टिंग में अप्रूवल इंपॉर्टेंट था, यहां पे अमाउंट की general entry, deduction, tax, calculation सब इंपॉर्टेंट है साइन के। तो दोनों चेकिंग में एक माइंडसेट का डिफरेंस समझ, समझ आया आप लोगों को कि कंट्रोल चेकिंग के टाइम पे कंट्रोल इंपॉर्टेंट था, लेकिन सब्सटेंटिव, इस, इस चेकिंग को क्या बोलते हैं, टीओडी टेस्ट ऑफ, यहाँ पे नंबर्स भी इंपॉर्टेंट है, कैलकुलेशन, जीएसटी, टीडीएस, उनकी फाइलिंग, ये सारी चीजें भी मुझे साथ साथ देखनी पड़ेगी। समझ आया? जब मैं उन 700 ट्रांजैक्शन की ये सारी चीजें चेक कर लूँगा, तब मैं क्या बोल दूँगा, मेरा परचेज का ऑडिट क्या हो गया है, अगर मुझे कोई भी गलती ना मिले तो। एक और चीज सुनिएगा, <clears throat> जब आप इन चीजों को वेरीफाई कर लेते हो ना, जनरल एंट्री वगैरह आपने सब देख ली, तो क्या ऑडिटर को भी कहीं पे कोई साइन या कोई एक्सेल शीट में डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा? बेटा जब भी हम कोई काम करते हैं, हम अपना एक डॉक्यूमेंट बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ऑडिटर क्या बनाता है? नहीं नहीं, ऑडिट रिपोर्ट तो आखिरी में बनेगी जब सब एरिया का ऑडिट हो जाएगा। अभी तो हम सिर्फ परचेज का ऑडिट कर रहे हैं ना, तो हम क्या करेंगे, परचेज का डॉक्यूमेंटेशन करेंगे। आया ना? इस डॉक्यूमेंटेशन में मैं क्या करूँगा, ये सब मैं आपको दिखाने वाला हूँ रियल लाइफ के डॉक्यूमेंटेशन कैसे होती है, विल सी एवरीथिंग। परचेज का जब मैं डॉक्यूमेंटेशन करूँगा तो याद है वो सैंपल वाली एक्सेल शीट थी मेरे पास, उसके आखिरी में मैं पाँच छह कॉलम और ऐड कर लूँगा एक्सेल शीट में, और वहाँ पे लिखूँगा whether PO is matching with the invoice, yes और नो। मान लो एक सैंपल है, उसके सामने क्या लिखूँगा, yes. Whether amount is correct, answer is yes. तो ऐसे ना छह सात क्या होते हैं बेटा, क्वेश्चन होते हैं। मैं सब चीजों को वेरीफाई करता जाता हूँ और यस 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 करके 700 सैंपल को ऐसे वेरीफाई कर लूँगा। अगर मैंने ये नहीं बनाया, ये डॉक्यूमेंटेशन नहीं बनाया, मैंने सिर्फ देख लिया सब सही है, मैं एक आर्टिकल हूँ जिसने ये काम किया है, साइन कौन करेगा रिपोर्ट को? पार्टनर, सीए। सीए मुझसे पूछेगा भाई क्या तुमने वो चेक कर लिया था? मैं कहूँगा हाँ जी 700 सैंपल देख लिए थे। मैं कहूँगा ला दिखा क्या देखा? कहेगा दिखाना क्या है, सैंपल निकले थे, क्लाइंट को दिया, उसने डॉक्यूमेंट दिया, मैंने देख लिया, वापस ले गया। मैंने कहा कहीं कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह बनाया है? ना जी कुछ नहीं बनाया। तो कैसे मानो तूने किया है, कैसे माने तूने किया है? तो ऑडिट के अंदर एक बात कही जाती है, याद रखना, इंजेक्शन में भर के नस में डाल लेना, work not documented not done. क्या बोला मैंने? Work not documented not done, simple. ये बात आप हमेशा याद रखना, अगर आपने कुछ डॉक्यूमेंट नहीं किया तो ये मान लिया जाएगा आपने वो काम ही, चाहे आपने किया ही क्यों ना हो। तो इसलिए सब कुछ लिखना बहुत, जब आप ट्रेनिंग में जाओगे, जब अपनी आर्टिकलशिप में, तो आपको सिखाने के लिए कि लिखना कितना इंपॉर्टेंट है, डॉक्यूमेंटेशन कितना इंपॉर्टेंट है। हमारे बिग फोर में कहावत कही जाती है कि अगर आप ऑडिट के दौरान छींक भी ले लो, ठीक समझते हो, तो उसे भी लिख लेना भैया। तो just to show you the importance of documentation. अब आप समझिएगा, आपने इन इनवॉइसेस को वेरीफाई कर लिया and now you are done with the audit of purchase. अगर यहाँ पे ऑडिट खत्म होता तो ऑडिट कितना आसान हो जाता।
अब सुनिएगा अगली कहानी, बस खत्म करना है मुझे, कंक्लूड कर रहा हूं मैं चीजों को। अभी है मेरे पास आधा घंटा और उसमें मैं बहुत प्यार से क्लोज कर दूंगा सेशन को। क्यों? साढ़े पांच है ना? सुनिएगा कहानी सुनो, अभी तो आप बोर थोड़ी ना हो रहे हो। सुनिए बेटा, अब एक नई चर्चा है और उसके साथ ही दोनों को लिंक करके खत्म कर दूंगा सारे। भाई अब अलग अलग जगह पे मैंने पॉइंट्स बनाए हैं, सबको आपस में भी तो कनेक्ट कर दूं। ये फाइनेंशियल किसने बनाए हैं? ये फाइनेंशियल किसने बनाए हैं भाइयों? मैनेजमेंट ने फाइनेंशियल बनाए हैं। क्या फाइनेंशियल बना के मैनेजमेंट ने इन, इन पर साइन किया है? क्या फाइनेंशियल बनाने के बाद, ये मान लो फाइनेंशियल है, क्या फाइनेंशियल बनाने के बाद जो भी मैनेजमेंट है उन्होंने इस पे साइन किया है? किया है? जैसे ही इस पे फाइनेंशियल पे साइन कर दिया मैनेजमेंट ने, मुझे ये बताओ उसका साइन क्या बोलता है? साइन कुछ बोलता है? यस सर, साइन बोलता है। साइन क्या बोलता है कि भाई साहब these financial are complete in all respect. आया ना? जैसे ही मैनेजमेंट ने साइन कर दिया, वो क्या बोलता है? ये फाइनेंशियल हमारे क्या है? कंप्लीट है। इसके अंदर जितनी भी बातें आ रही हैं वो सारी क्या है? एक्यूरेट है। मैं पहले लिख देता हूं, इसको बोलते हैं सीवोप। क्या बोलते हैं? सीवोप। ये रियल लाइफ वर्ड है, ये कोई निमोनिक नहीं है याद करवाने के लिए। इसे क्या बोलते हैं? सीवोप। जब मैनेजमेंट साइन करती है तो वो सीवोप पे एश्योरेंस देती है। सीवोप में सी डिनोट्स फॉर कंप्लीटनेस, कि फाइनेंशियल क्या है, हर तरह से कंप्लीट है, as per law and regulation, as per आपके इंडिया के हिसाब से बात करूं तो as per Ind AS accounting standard, सभी अकाउंटिंग पॉलिसीज को फॉलो करते हुए हमने ये फाइनेंशियल बनाए हैं, कंप्लीट है। ई का मतलब होता है एग्जिस्टेंस। क्या होता है कि हमारे फाइनेंशियल में जितनी भी एसेट्स आ रही हैं वो सारी क्या करती हैं? एग्जिस्ट करती हैं। मैं बोल रहा हूं ये, मैं कौन? मैनेजमेंट। सब एग्जिस्ट करती है। हमने कोई फर्जी एसेट इन्वेंट्री यहां पे नहीं दिखाई। जितना भी फाइनेंशियल के अंदर कैलकुलेशन है वो सब बिल्कुल एक्यूरेट है। जितना भी हमने वैल्यूएशन किया है, चाहे इन्वेंट्री का क्या हो, चाहे पीपीएनई का क्या हो, चाहे इंटेंजिबल का क्या हो, चाहे फेयर वैल्यू का क्या हो, किसी भी चीज का, वो एज पर इंड एएस या अब आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ा है, एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मान लो पीपीएनई पे कौन सा लगता है 10, इन्वेंट्री पे 2, हमने उनको फॉलो करके किया है। और जितनी भी हमारे यहाँ पे एसेट और लायबिलिटी है, उस लायबिलिटी पे हमारा ऑब्लिगेशन है और उस एसेट पे हमारा राइट है, वो हमारी है। हम आपको ये साइन करके बता रहे हैं। और पी का मतलब होता है प्रेजेंटेशन। ये जो फाइनेंशियल हमने बनाए हैं ये एज पर एफआरएफ मतलब स्केड्यूल 3 के हिसाब से बनाए हैं। ये मैनेजमेंट का साइन बोल रहा है।
भाई आप साइन कब करते हो? जब आपके हिसाब से चीज कंप्लीट है। तो जब आपने साइन किया, आपने छह बातें बोली कि फाइनेंशियल क्या है, फाइनेंशियल के अंदर जितनी भी चीजें आ रही हैं वो सारी सब एक्यूरेट है, सबका वैल्यूएशन सही हुआ है, सभी एसेट पे मेरा क्या है और लायबिलिटी पे, और जो ये मैंने प्रेजेंट किया है ये एज पर एफआरएफ किया है। बेटा कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, पूरी बहुत बढ़िया इसकी प्रेजेंटेशन बना रखी है मैंने, that I will give to you, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं आपको। ये मैनेजमेंट बोलती है जब वो साइन करती है। एक ऑडिटर को क्यों बुलाया गया है कि भैया आप वेरीफाई करो जो मैनेजमेंट ने बोला वो सही है या नहीं है। मैनेजमेंट तो बोल रही है मैं सही बोल रहा हूं, भाई साइन का मतलब क्या है? मैनेजमेंट यही तो कहना चाह रही है सब सही है, लेकिन हम मैनेजमेंट के ऊपर विश्वास, तो जो जो मैनेजमेंट ने बोला ना, आप घर जाके चार बातें बताते हो मम्मी को, हाँ या ना? मम्मी को बड़ा शक होता है, वो, वो दूसरे भाई को बोलते हैं इसने जो जो बोला जाके सब वेरीफाई कर, हाँ या ना? तो मैनेजमेंट ने छह बातें बोली, ऑडिटर को बोला भैया इसके साइन की, मैनेजमेंट के साइन की कोई वैल्यू, तू एक काम कर, जो इन्होंने छह बातें बोली है ना इन्हीं को क्या कर, और तू भी साइन कर कि जो इन्होंने बोला वो, तो हम इस पे क्या कर लेंगे, इसको क्या बोलते हैं, ऑडिट बोलते हैं। मतलब हमको ऑडिट में कोई नया काम नहीं करना। ऑडिट की सबसे बढ़िया बात ही यही है जो मुझे लगती है, अपन है ना सामने वाले से ही पूछते हैं, बता भाई काम कैसे करते हो, पूछा ना आपने वॉक थ्रू में, और बाद में उसी को बताते हैं तुमने गलत कर दिया। कितनी बढ़िया कला नहीं है। मतलब मैं आप ही से पूछ रहा हूं काम कैसे होता है, मुझे घंटा कुछ नहीं आता, और दो दिन के बाद मैं आप ही को बताता हूं कि आप गलत कर रहे हो। तो भाई इस कोर्स में आप आ तो गए हो, ध्यान रखना ये तेज होना बहुत जरूरी है। पीपल मैनेजमेंट स्किल यहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों से निकलवाओ। मैं अभी आपको आने वाले सेशन में बताऊंगा मैंने फ्रॉड कैसे कैसे पकड़े हैं। भाई दारू का बहुत बड़ा रोल है, कभी आप सोचो दारू के बिना काम हो जाएगा, सही बता रहा हूं मैं। एक मेरा क्लाइंट है गोरखपुर, सुना है आप लोगों ने? गोरखपुर में मैं गया और उस बंदे को मैं जानता भी नहीं, बस मैंने एक बार लिफ्ट दे दी थी उसको। मेरे को अच्छा लगता है अकेले गाड़ी में बैठ के जा रहे हो, कोई साथ बैठ जाए तो चिट चैट हो जाएगी, कंपनी के बारे में दो चीजें सीखने को ही मिलती है। तो मैं गोरखपुर में एक जगह है गोलघर, ठीक है, वहां पे होटल का नाम तो मैं भूल गया, मैं वहां रहता था। तो वहां से फैक्ट्री तकरीबन 40 मिनट के रास्ते पे थी। मैं आता था, दो चार लोगों को साथ बिठा के ले आता था, सिटी में तो सबको ही आना है। भाई उस बंदे ने मेरे पास मेल पे आज भी, पहले हम पर्सनल ईमेल यूज करते थे, मैं एसएस कोठारी में था, वहां पर्सनल ईमेल यूज होती थी, बिग फोर में तो नहीं होती है। उसने मुझे पूरी चेन बताई है फ्रॉड की कि इस बंदे ने ऐसे फ्रॉड किया है, इस पैसे को यहाँ लगाया है। तो आप अगर बात ही नहीं करोगे, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल देने मैंने अभी आपको आने वाले सेशन में, तो फ्रॉड कैसे पकड़ोगे? तो पीपल मैनेजमेंट, आप लोगों से कैसे इंटरेक्ट करते हो। हमारे यहाँ पे ना दोस्ती करना बहुत जरूरी है, और उसी का हाथ दबाना है बाकरी में, उसी की कॉलर पकड़नी है, समझ रहे हो?
पहले दोस्ती करके सब जान लेना है, फिर उसी को बताना है बेटा ये गलत किया है तूने। तो मतलब दोस्ती में धोखा, हम गलत बात है, सबसे ज्यादा दोगी बेटा तुम, गलत बात है। <laughs> गलत बात है कह रही है, ऑडिट मत करना फिर, गलत बात है तो। तुम ऐसे वो एक वो आते हैं ना, वो जो क्या करते हैं हलाल करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, ऐसे पकड़ के जो खड़े होते हैं, तलवार, हाँ क्या उसको कसाई तो ठीक है आदमी हो गया, उसके हाथ में जो इक्विपमेंट होता है उसको क्या बोलते हैं? आप ना ऐसे काटोगी उसको, क्लाइंट को, गलत बात है। सुनिएगा, कंसेप्ट पे वापस आते हैं। तो आपने कहा कि जो मैनेजमेंट ने बोला है वो मुझे वेरीफाई करना है। मैनेजमेंट ने साइन करके छह बातें बोली, सीवोप, कंप्लीटनेस, एक्यूरेसी, एक्यूरेट है, valuation, right and obligation, presentation, existence. जब साइन करके मैनेजमेंट कुछ बोलती है ना, इसको कुछ इंग्लिश में बोलते हैं, मैनेजमेंट असर्ट करती है इन बातों पे। क्या करती है? नए नए वर्ड आ रहे हैं अब, नए नए वर्ड आ रहे हैं। मैनेजमेंट इन बातों पे क्या कर रही है? असर्ट कर रही है, एश्योरेंस दे रही है। या इनको अपन सही तरीके से बोले तो इनको क्या बोल सकते हैं? अजर्शन। क्या बोल सकते हैं? अजर्शन। कि मैनेजमेंट इन अजर्शन पे हमें कंफर्ट देना चाह रही है कि हमारे यहाँ सब कुछ सही है। ऑडिटर को क्या कुछ नया चेक करना है या इन्हीं अजर्शन को चेक करना है? कौन सी अजर्शन? सीवोप। कौन सी अजर्शन? सीवोप की फुल फॉर्म क्या है? Completeness, existence, accuracy, valuation, right and obligation, presentation. आपको जो मैनेजमेंट ने रिप्रेजेंट किया है उन्हीं रिप्रेजेंटेशन को आप क्या कर लो, वेरीफाई कर लो। And once you are done with all these assertions ना, आप बोल सकते हो मेरा उस एरिया का ऑडिट क्या हो गया, कंप्लीट हो गया है। मतलब ये सारी अजर्शन मुझे item wise, purchase, sales, other expense सब में चेक करनी पड़ेगी। जी हाँ, हर अकाउंट आपका क्या होना चाहिए, मेरे साथ रिपीट करेंगे। अब आपने परचेज का ऑडिट किया तो परचेज का अकाउंट क्या होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए। परचेज क्या होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए। परचेज क्या होना चाहिए, एग्जिस्टेंस होना चाहिए। उस परचेज पे मेरा राइट एंड ऑब्लिगेशन वैल्यूएशन सही होना चाहिए और परचेज फाइनेंशियल में सही से प्रेजेंट होनी चाहिए। अब विजुअलाइज करना, यूज your judgement. आपने अभी तक क्या किया है, 700 सैंपल की चेकिंग की है, कर ली ना आइडिया से निकाल के। तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ 700 सैंपल्स को आपने वेरीफाई कर लिया, इसको बोलते हैं टीओडी, टेस्ट ऑफ डिटेल। हमने डिटेल में सैंपल को चेक कर लिया। अब सोच कर बताना बेटा, सैंपल जो होते हैं वो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, मतलब 700 चेक कर लिया तो आप बोल सकते हो सारा सही है। हम एक अजम्पशन ले रहे हैं, हमने क्योंकि सैंपलिंग बहुत अच्छे तरीके से की हमने, तो क्या हमने परचेज का कंप्लीटनेस वेरीफाई कर लिया? आप बोलोगे जी हाँ, अगर 700 सैंपल कंप्लीट हैं तो हम मान लेंगे कि 370 कंप्लीट है। लेकिन एक बात बताओ, अगर क्लाइंट ने उस थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड के अंदर कोई ट्रांजैक्शन अगर रिकॉर्ड ही ना की हो, समझ रहे हो, या ऐसी ट्रांजैक्शन जो रिकॉर्ड कर दी बट नहीं होनी चाहिए थी, तो क्या वो हम पकड़ पाएंगे? सर आपने तो जो रिकॉर्डेड है उसको चेक किया है सिर्फ, जो रिकॉर्डेड नहीं है उसको भी तो चेक कर लो। मैंने कहा ऐसा हो सकता है कि कोई ट्रांजैक्शन होनी चाहिए थी बट नहीं है। सर आपने सैंपल निकालते टाइम एक चेकिंग की थी, इनपुट देते टाइम, उस चेकिंग का नाम क्या था? सॉफ्टवेयर को जब आपने डेटा दिया, डेटा देने से पहले आपने एक चेकिंग की थी, आईपीई चेकिंग। क्या चेक करते हो उसके अंदर? कंप्लीटनेस, याद है? डेटा को यूज करने से पहले क्या चेक करो? कंप्लीटनेस, एक्यूरेसी, रेलेवेंट, रिलायबिलिटी। तो इसका मतलब कंप्लीटनेस तो सर मैं पहले भी चेक कर कर आया हूं, यस और नो, सैंपल निकालने से पहले। तो अगर मैंने आईपी चेकिंग कर रखी है तो मैं बोल सकता हूं कि कंप्लीटनेस मैंने अच्छे से वेरीफाई कर लिया। लेकिन स्टिल अगर किसी क्लाइंट पे बहुत ज्यादा रिस्क है, आपको लग सकता है कि कुछ परचेज के ट्रांजैक्शन हो सकता है रिकॉर्ड ना हुई हो, तो उसके लिए आपको लगता है कि टीओडी के अलावा मुझे कोई दूसरा काम भी कर लेना चाहिए। तो अभी के लिए हम सिर्फ लिखेंगे अप्लाई अदर ऑडिट प्रोसीजर। क्या बोला मैंने? देखो हमने क्या बोला, नंबर को चेक करना, उसका टेक्निकल भाषा में नाम क्या है? Substantive audit procedure. अब सब्सटैंटिव के अंदर ना दस तरीके से काम होता है भाई। गुड़गांव, दिल्ली से गुड़गांव जाने के तीन अलग-अलग आपके पास ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है। आप बाइक से भी जा सकते हो, कार से भी जा सकते हो, मेट्रो से भी जा सकते हो, बस से भी जा सकते हो। हमने कहा जी हम मेट्रो से जाएंगे, टीओडी मतलब मेट्रो, हमें एक तरीके से हमने हमारा, लेकिन मेरे को ना दूसरी चीजों का भी मजा लेना है, I just want to make sure कि कुछ रह ना जाए। तो मैंने कहा ठीक है जी, एक काम करो, अदर ऑडिट प्रोसीजर भी लगा लो ताकि डबल मेक श्योर हो जाए कि वो कंप्लीट है। बात समझ आई? दूसरा आपने कहा एग्जिस्टेंस, कि जो भी खरीदा है वो एग्जिस्ट करता हो। आप मुझे बताओ, आपने 700 सैंपल चेक किए हैं, क्या एग्जिस्टेंस वेरीफाई हो जाएगा? Now you it's your own judgement, आप दिल खोल के जवाब दो, क्या एग्जिस्टेंस वेरीफाई हो जाएगा? Yes sir. एग्जिस्टेंस का मतलब क्या है? क्या ये ग्लास एग्जिस्ट करता है? करता है। क्या ये मोबाइल एग्जिस्ट कर रहा है? ठीक है, ये मोबाइल एग्जिस्ट करता है। एक सेकंड बेटा, पांच मिनट मेरे को सिर्फ बोलने दो। ये मोबाइल एग्जिस्ट करता है, आपने देखकर बताया, आपने सैंपल चेक किए, आपने सैंपल में मतलब उसका इनवॉइस मांगा होगा। बेटा एक पेज दे दे प्लीज।
मैंने आपको, क्लाइंट ने आपको एक, आपने एक परचेज में मोबाइल निकला, क्लाइंट ने आपको मल्टीपल डॉक्यूमेंट आपकी टेबल पे रखवाए हैं, जिसके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट आ रहे होंगे? PO, request, approval, invoice, quotations, payment की डिटेल्स, जनरल एंट्री का वाउचर। आपने सबको वेरीफाई कर लिया, पीओ ये रहा, इनवॉइस ये रहा, ओहो कोटेशन भी है, जनरल एंट्री भी पास हुई है, पेमेंट भी लगा हुआ है, आपने सारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लिए, कंप्लीट है जी। एग्जिस्टेंस वेरीफाई हुआ? हाँ क्यों बोल रहे थे आप? एग्जिस्टेंस वेरीफाई हुआ? एग्जिस्टेंस के लिए तो भाई साहब मोबाइल को देखना पड़ेगा, बिना कागज पे देख के मैं क्या, मोबाइल तो आया, इसकी गर्लफ्रेंड यूज कर रही है, एग्जिस्टेंस कहाँ है? एग्जिस्टेंस तो, तो क्या 700 सैंपल जो हमने चेक किए वो एग्जिस्टेंस बता पाएगा? इसका मतलब एग्जिस्टेंस के लिए तो कोई दूसरा काम ही करना, और यहां पे इससे वेरीफाई आपको यहां पे क्या लगाना पड़ेगा? अदर ऑडिट। और ये अदर ऑडिट प्रोसीजर पता है कौन सा लगता है यहां पे? पता है? यहां पे आपको फिजिकल करना पड़ेगा, फिजिकल वेरिफिकेशन। आपको क्लाइंट का परचेज के सैंपल देखने पड़ेंगे कि वो सामान फिजिकली वेरीफाई कर, एग्जिस्ट करता है। तो मतलब 700 सैंपल भी चेक करो, फिर अलग से कुछ सैंपल और निकालूंगा किसके लिए? फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए। तो अपने को दोबारा चेकिंग करनी पड़ेगी किसकी? फिजिकली सामान जाके देखना। सर सारा 3,70,000 का फिजिकल करेंगे? ना ना ना, उसका भी बेटा फिजिकल वेरिफिकेशन हमेशा क्लोजिंग इन्वेंट्री का होता है। जो इन्वेंट्री कंजम्पशन हो चुकी है उसका तो फिनिश गुड्स बन चुका, तो साल के आखिरी में जो क्लोजिंग इन्वेंट्री होगी उसको उसमें से सैंपल निकाल के क्या करेंगे? फिजिकल वेरिफिकेशन। एक्यूरेसी पता चलेगी, प्लस माइनस जीएसटी कैलकुलेशन सब सही है, हाँ सर वो इससे पता चल जाएगी। वैल्यूएशन पता चलेगा। देखो ये एक मोबाइल की ट्रांजैक्शन है, तो sir if you will talk about at transaction level तो तो पता चल जाएगा, लेकिन ईयर एंड पे जो क्लोजिंग बैलेंस है क्या उसका पता चलेगा क्या? उसके लिए नहीं पता चलेगा। क्यों? क्योंकि AS2 बोलता है inventory will be valued at cost और एनआरवी व्हिचएवर इज। सर अगर मैं सिर्फ इनवॉइस के बेस पे टोटल कर दूंगा तो ये तो वैल्यूएशन ही गलत हो गई, मेरे को एनआरवी भी निकालनी, तो इसके लिए अपने को अदर ऑडिट प्रोसीजर लगाना। यस और नो? सिर्फ 700 से आप वैल्यू नहीं कर सकते, वो तो परचेज प्राइस हो गया, आया ना, एनआरवी निकालना पड़ेगा। और एक और मजे की बात, अगर ये रॉ मटेरियल है तो ठीक है परचेज प्राइस, और अगर ये डब्ल्यूआईपी है तो, तो डब्ल्यूआईपी में तो सर ओवरहेड भी आ गए, आया ना, तो अलग से वैल्यूएशन तो करना पड़ेगा, अदर ऑडिट प्रोसीजर। बेटा राइट एंड ऑब्लिगेशन पता चलेगा 700 सैंपल देखने से?
पता चलेगा ना बाबू, ये इनवॉइस है कंपनी के नाम पे, तो मेरा है ना, मतलब यस और नो, मैं इसका ओनर हूं ना, तो राइट आपको पता चल जाएगा। प्रेजेंटेशन पता चलेगा 700 सैंपल को देखकर कि फाइनेंशियल में सही से प्रेजेंट किया है, कैसे पता चलेगा? घंटा पता चलेगा। 700 सैंपल साइड में रखो, उसके लिए क्या उठाना पड़ेगा? फाइनेंशियल, और उसमें जाके देखना पड़ेगा कि स्केड्यूल 3 में पीपीएनई को जैसे दिखाते हैं क्या उसी तरह से पीपीएनई को डिस्क्लोज किया या नहीं किया। तो यहाँ पे सैंपल से प्रेजेंटेशन नहीं पता चलेगा, उसके लिए आपको क्या लगाना पड़ेगा? अदर ऑडिट। ओ, तो इसका मतलब ये है कि अगर मुझे परचेज का ऑडिट करना पड़े तो सबसे पहले तो एक रिस्क मैं कंपनी लेवल का निकालूंगा, उसको क्या बोलते हैं? इनहेरेंट रिस्क। फिर मैं दूसरा रिस्क निकालूंगा, उसे क्या बोलते हैं? Control risk. फिर मैं एक, एक और चीज निक-, सो अब आप ना, अभी तक हम आए हैं ऊपर से नीचे, एक एक चीज समझते हुए, अब हम चलते हैं नीचे से ऊपर। हमें सैंपल निकालने हैं परचेस के, तो हम सैंपल मैनुअली निकालेंगे, सॉफ्टवेयर यूज करेंगे। सॉफ्टवेयर का नाम क्या है? सॉफ्टवेयर को चाहिए कुछ इनपुट। पहला input data, population, transaction, ledger. लेकिन इनपुट देने से पहले चेकिंग कर लेना। कौन सी checking? IPE checking. Full form क्या है? इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस बाय एंटिटी। और उसके अंदर क्या चेक करते हैं? Completeness, relevant, accuracy, reliable. भाई डेटा कंप्लीट है, एक्यूरेट है, रेलेवेंट है, तो ये हमारे लिए इनपुट है। फिर वो कहता है आप मुझे तीन चीजें और दो, तो मतलब उसने इनपुट में हमसे चार चीजें मांगी है। एक डेटा, फिर वो कहता है इनहेरेंट रिस्क दो, कंट्रोल रिस्क दो और मटेरियलिटी दो। आया ना? हमने पहले इनहेरेंट रिस्क निकाला। कैसे? कैसे निकाला इनहेरेंट रिस्क? कंपनी को पूरा समझकर। कौन सा रिस्क निकला? फिर हमने कंट्रोल रिस्क निकाला। कंट्रोल रिस्क में अपने आप में ही मल्टीपल स्टेप्स हैं। पहला स्टेप क्या है? कंट्रोल चेकिंग डायरेक्टली नहीं करेंगे, पहले समझना पड़ेगा। तो क्या step? Walk through. Walk through में तीन स्टेप थे, कौन कौन से? Understanding the process, risk and controls to mitigate those risk. फिर हम एक डिसीजन मेकिंग करते हैं, कंट्रोल रिस्क कम है या ज्यादा है। फिर हम सॉफ्टवेयर को क्या देते हैं? Control risk. इनहेरेंट रिस्क गया, कंट्रोल रिस्क गया, डेटा गया। वो कहेगा भाई इस क्लाइंट के लिए सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शन कौन सी है, तो आपको क्या देना पड़ेगा? मटीरियलिटी। कौन से स्टैंडर्ड से निकाल कर लाए? एसए नंबर 320, मटीरियलिटी भी दे दिया। फिर मेरा चॉइस, चॉइस है, अगर मुझे कुछ मिनिमम सैंपल वगैरह देना है, या फिर मैं ये भी बोल सकता हूं जितना सॉफ्टवेयर देगा अपन उतना ही। ओके बटन प्रेस किया, सॉफ्टवेयर ने हमें क्या दे दिए? 700, 700 सैंपल दे दिए। अब इन 700 सैंपल को चेक करना है। जैसे ही चेक होगा हमारा परचेज का ऑडिट खत्म। नहीं, 700 सैंपल मैनेजमेंट की, ध्यान से सुनना, 700 सैंपल मैनेजमेंट की कुछ अजर्शन को सेटिस्फाई करेंगे और कुछ को नहीं करेंगे। हम अपना ऑडिट तब बोलेंगे परचेज का कंप्लीट हो गया जब मैं सभी अजर्शन को क्या करूँगा, सेटिस्फाई करूँगा या चेक करूँगा। अजर्शन कौन सी है? सीवॉप। कौन सी अजर्शन है? सीवॉप। आपका सैंपल कंप्लीटनेस वेरीफाई कर देगा, लेकिन हो सकता है कुछ अनरिकॉर्डेड हो तो अदर ऑडिट प्रोसीजर भी लगाएँगे। एग्जिस्टेंस वेरीफाई, क्या आपको मेरा एग्जिस्टेंस वेरीफाई हो रहा है आगे वालों को छोड़कर? नहीं हो रहा है, आपको मेरे को फिजिकली देखना पड़ेगा, हाँ या ना? तो कागज से आपको एग्जिस्टेंस पता नहीं चलेगा, एक्यूरेसी प्लस माइनस पता चल जाएगा, वैल्यूएशन ट्रांजैक्शन लेवल का तो पता चलेगा, बैलेंस का 31 मार्च के बैलेंस का वैल्यूएशन अलग से करेंगे, राइट एंड ऑब्लिगेशन पता चलेगा सर क्योंकि बिल आपके नाम पे है, प्रेजेंटेशन नहीं, उसके लिए अपने को फाइनेंशियल देखना। तो हम सैंपल की चेकिंग करेंगे 700 प्लस उसमें क्या लगाएँगे, अदर ऑडिट। जब ये सारा काम हो गया तो परचेज का ऑडिट क्या हो गया, खत्म। हम बोल देंगे परचेज क्या है, डन। इसके आखिरी में एक लाइन लिखना होता है, ओपिनियन फ्रेम करना होता है। सर ओपिनियन तो फाइनेंशियल पे फ्रेम होएगी, बेटा पहले आइटम पे फ्रेम होएगी, एक एक आइटम की ओपिनियन फ्रेम करेंगे और आखिरी में जाके सबको इकट्ठा करके फाइनेंशियल की फ्रेम करेंगे। तो यहाँ पे मैं ओपिनियन में क्या लिखूँगा, परचेज आर फ्री फ्रॉम किससे, मटीरियल मिसस्टेटमेंट। कि परचेज जो है वो फ्री है किससे, मटेरियल मिसस्टेटमेंट से। डेफिनेटली और भी काफी चीजें आएँगी बाय the flow. ऐसे हमारा ऑडिट क्या हो गया परचेज का। अब हम क्या करेंगे, सेल्स उठाएँगे, उसमें भी क्या करेंगे, सबसे पहले इनहेरेंट रिस्क बार बार निकालेंगे, एक बार निकल गया इनहेरेंट रिस्क सर एक निकल गया कंपनी लेवल का। अब दोबारा से क्या करेंगे, वॉक थ्रू। अब समझ रहे हो, दोबारा से क्या करेंगे, दोबारा से प्रोसेस के अंडरस्टैंड। अब कौन सा प्रोसेस अंडरस्टैंड कर रहे हैं, उसके अंदर, उसके अंदर फिर क्या निकालेंगे, कंट्रोल रिस्क। फिर लेंगे कौन सा डेटा, परचेज का डेटा नहीं, इस बार डेटा सेल्स का डेटा लेंगे और उस डेटा को कहाँ डालेंगे, आइडिया में। लेकिन आइडिया में डालने से पहले चेक कर लेना आईपीई टेस्टिंग। आईपी टेस्टिंग की फुल फॉर्म क्या चेक करते हो, कंप्लीटनेस, एक्यूरेसी, रेलेवेंस, रिलायबिलिटी। चार चीजें चेक करेंगे। ये सारे इंटरव्यू के क्वेश्चन है, ध्यान रखना। चार चीजें चेक कर ली, सब सही है तो उसको दे दो तीन चीजें और। क्या क्या आपने डेटा दिया आइडिया को, अब क्या दोगे, इनहेरेंट रिस्क, दूसरे नंबर पे कंट्रोल रिस्क, तीसरे नंबर पे मिनिमम सैंपल देना चाहो आपकी चॉइस, अदरवाइज मैंडेटरी। फिर आप ओके दबाओगे, वो क्या निकाल के देगा, फिर उस सैंपल को चेक करोगे, ऑडिट खत्म नहीं सर, कुछ अजर्शन सेटिस्फाई होंगी, कुछ अदर ऑडिट प्रोसीजर लगाएँगे, जब वो भी सेटिस्फाई होगी तो सेल का एरिया भी ऐसे करके one by one, one by one, one by one हम फाइनेंशियल का हर एक कैप्शन का ऑडिट करेंगे। और CA Kapil Goyal ने आपको मात्र सिक्स आर के अंदर ऑडिटर बना दिया है। सिक्स आर में now you know the Ladakh जाने का रास्ता क्या है, स्टेप क्या रहेंगे, कहीं से भी चले जाओ। बेटा ईमानदारी से बताना, मैंने आपको रटवाया, मैंने आपको बताया ऑडिट बोरिंग है, प्रैक्टिकल है, ये बहुत प्रैक्टिकल है, आपको बस इसके लिए बनना पड़ेगा ऑडिटर। बनना क्या पड़ेगा? लास्ट चीज देख के जाइएगा ताकि आप क्लियर रहें। ये आपके लिए मैंने जो चीजें बहुत डिटेल में बताई है, बहुत डिटेल डिस्कशन किया है, अब मैंने उसको आपके सामने समराइज्ड वे में प्रेजेंट किया है। हमने कौन सा एग्जांपल डिस्कस किया है? यहां नंबर 6000 करोड़ है, आपके यहां नंबर अलग रहा होगा। तीन चीजें चाहिए हमको भाई, आउटपुट निकालेंगे सैंपल, लेकिन उसके लिए इनपुट चाहिए तीन। कौन कौन से? इनहेरेंट रिस्क, कंट्रोल रिस्क और मटीरियलिटी का स्टैंडर्ड बताओ बेटा। आज मैं इन दोनों का भी आपको स्टैंडर्ड बता देता हूं। एसए नंबर 315, कौन सा स्टैंडर्ड है? 315, एसए नंबर 315। नाम नहीं ले रहा, घबरा जाओगे। नाम लेके दिखाऊं एक बार, एक बार सुन लो सिर्फ। Identify and assess the risk of material misstatement to understanding the entity and its environment including internal control. ये स्टैंडर्ड का, ये स्टैंडर्ड का सिर्फ नाम है बेटा, तो नाम को रहने दो अभी, सिर्फ नंबर, एसए नंबर three one three one five. बेटा इनहेरेंट रिस्क कैसे निकालते हैं हम लोग? सर इसके अंदर हम प्रीवियस रिजल्ट देखेंगे, दूसरे अगर कोई एक्स ऑडिटर है तो उससे बात कर सकते हैं, मैनेजमेंट को चेक करेंगे, बिजनेस को चेक करेंगे, और एक बच्चे ने बताया रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, उस तरह की ट्रांजैक्शन को भी देख सकते हैं। बेटा कंट्रोल रिस्क कैसे निकालेंगे? सर स्टेप नंबर 1 क्या रहेगा? उसके अंदर हम अंडरस्टैंड करेंगे प्रोसेस, रिस्क एंड, और जब हम जाएंगे सेकंड स्टेप पे उसको क्या बोलते हैं? कंट्रोल। और उसके अंदर हम देखेंगे क्या? Continuity, इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी। एक और मजे की बात जो मैंने नहीं बताई, जितनी भी चेकिंग के अंदर आपने जो सामान चेक किया है ना, उनको अजर्शन बोलते हैं ऑडिट में। जैसे नंबर की चेकिंग पे जब मैनेजमेंट ने अजर्ट किया, अजर्शन थी कौन सी? सीवोप। कंट्रोल में भी हम तीन बातें चेक कर रहे हैं, क्या क्या? कि कंट्रोल इंप्लीमेंटेड है, कंटिन्यू है, इफेक्टिव है। तो ये क्या हो गई? कंट्रोल की अजर्शन। क्या हो गई भाई? मैनेजमेंट ने जब कोई कंट्रोल डिजाइन किया होगा तो जब डिजाइन करते टाइम ये बोला होगा ना ये कंट्रोल कंटिन्यू रहेगा, ये कंट्रोल इंप्लीमेंट करेंगे, या उसने बस ऐसा सोचा होगा कि हम डिजाइन तो करेंगे, एंगेजमेंट तो करेंगे, शादी नहीं करेंगे, ऐसा बोला होगा क्या? नहीं ना। तो मैनेजमेंट ने इंटेंशन रहा होगा ना, तो मैनेजमेंट ही बोल रही है ना, तो वो कौन सी अजर्शन थी? कंट्रोल की अजर्शन। कंट्रोल की अजर्शन कौन कौन सी है? इंप्लीमेंटेशन, कंटिन्यू, एफिशिएंट, इफेक्टिव। अच्छा, ऐसे तो फिर हमने आईपी टेस्टिंग भी की थी। कब की थी आईपी टेस्टिंग? कब की थी हमने?
जब आपने क्लाइंट का डेटा यूज किया तो जब भी क्लाइंट का डेटा यूज करोगे एक चेकिंग कर लेना, कौन सी? आईपी। जब भी, सिर्फ ये मत बोलना जब भी आइडिया को डेटा देंगे ना, कभी-कभी बिना आइडिया के भी डेटा यूज करेंगे। तो जनरल रूल क्या है, जब भी डेटा यूज करोगे जो आपने कहां से लिया है, क्लाइंट से लिया है, तो आप एक चेकिंग करोगे। चेकिंग करना, आईपी में क्या चेक करते हो? कंप्लीटनेस, एक्यूरेट, रेलेवेंट। तो ये भी क्या हो गई? अजर्शन। किसकी? आईपी की, आया ना। फिर हमने क्या फाइनेंशियल स्टेटमेंट की चेकिंग की, तो वो अजर्शन किसकी थी? फाइनेंशियल की। क्या नाम था, मैं भूल गया क्या नाम, सीवोप, सीवोप, सीवोप। ठीक है, यहां तक आ गया समझ। वॉक थ्रू में हमने क्या बनाया था, आपको एक प्रोसेस बताया था, वहां पे मैंने मल्टीपल रिस्क मल्टीपल कंट्रोल दिए थे। यहां पे रिस्क था एक, जब परचेज की रिक्वेस्ट बनी तो एक कंट्रोल था। फिर क्या आई थी बेटा? कोटेशन। कोटेशन में भी क्या था? रिस्क, और वहां पे भी क्या थे? कंट्रोल। फिर क्या हुआ था? कोटेशन फाइनल, वहां पे भी क्या थी? रिस्क। और फिर हमने पीओ बनाया, पीओ को अप्रूव करवा दिया। फिर क्या हुआ? मटेरियल रिसीव हुआ, वहां पे भी कुछ क्या थे? कंट्रोल और कुछ रिस्क। फिर फाइनली पेमेंट हुई। तो ये मैंने आपको दिखाया सारा एक सिंपल वे में, एक एक रिस्क और एक एक कंट्रोल। आपने क्या करना है? अंडरस्टैंड करना है वॉक थ्रू पे क्या process, risk and checking word use मत करना इंटरव्यू में, आउट हो जाओगे अदरवाइज। ठीक है, सेकंड स्टेप पे आपने उन कंट्रोल को क्या किया? देखो ये चार्ट ना अपने आप में इनकम्प्लीट है, क्योंकि यहाँ पे एक चीज नहीं लिखी हुई कि जब आप वॉक थ्रू कर लेते हो तो एक डिसीजन मेकिंग लेनी होती है किसके ऊपर? डिजाइन पे। अगर डिजाइन कंप्लीट है तो आप सेकंड स्टेप पे जाओगे। फिर आपने क्या किया? 25 सैंपल सेलेक्ट किए। क्या हमेशा 25 करेंगे? नहीं सर, दो चीजें देखनी पड़ेंगी, क्या? नेचर ऑफ और फ्रीक्वेंसी ऑफ कंट्रोल। उसमें फिर कंट्रोल को चेक करेंगे। कंट्रोल की असर्शन कौन कौन सी थी बेटा? इफेक्टिवनेस, एफिशिएंसी, यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन भी लिख सकते हो। फाइनल डिसीजन क्या निकालोगे? कंट्रोल रिस्क या तो हाई है या मीडियम है या फिर लो है। समझ आया? फिर उसके बाद फाइनल हम आ जाएंगे कहाँ पे? नंबर चेकिंग पे। नंबर चेकिंग का सबसे पहला स्टेप क्या था? हम क्लाइंट से क्या लेंगे? डेटा, जिसको क्या बोल सकते हो? पॉपुलेशन। उसके बाद एक क्या करेंगे? सॉफ्टवेयर यूज, जिसका नाम क्या बताया? आइडिया। उसमें क्या डालेंगे? मटीरियलिटी। उसमें क्या डालेंगे? इनहेरेंट रिस्क और कंट्रोल रिस्क। और क्या निकल के आ जाएंगे? अब यहाँ पे भी एक चीज मिसिंग है, बताओ क्या? कि जो आपने डेटा डाला है उसमें क्या करेंगे? आईपीई टेस्टिंग। हाँ या ना? एट दिस स्टेज हमने, हमें क्या मिल गए? सैंपल में क्या चेक करेंगे? Assertion, completeness, existence, accuracy, valuation, right and obligation. और क्या सिर्फ सैंपल से अजर्शन वेरीफाई हो जाएगी? नहीं, हम इसमें लगाएंगे क्या? अदर ऑडिट प्रोसीजर्स। ऐसे करके one by one, one by one will complete all the areas, और इस तरह से हमारा ऑडिट क्या हो जाएगा? Complete. I will be very happy if you have any queries in your mind. जो भी पूछना है दिल खोल के पूछे, मैं आपको आराम से रिप्लाई करूंगा। कैसा लगा? अगर आप लोगों ने एंजॉय किया हो इस पूरे सेशन को तो I really want a clapping from your side. अगर आपने एंजॉय किया हो तो मैं लाइव वाले सभी स्टूडेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको ये 5 से 6 घंटे में मैंने आपको पूरा ऑडिटिंग जो आप अगले पचास दिन पढ़ोगे, बस यही पढ़ेंगे हम। आपको पता है, अभी तक मैंने सिलेबस डिस्कस नहीं किया आप लोगों के साथ, पता है आपको? आईसीआई के सिलेबस में 11 चैप्टर है और मैं आपसे वादा करता हूं मैं नौ का कंटेंट आपको डिस्कस कर चुका हूं, नाइन चैप्टर का। चैप्टर वन हम डिस्कस कर चुके हैं, चैप्टर नंबर टू हम डिस्कस कर चुके हैं, चैप्टर नंबर थ्री हम डिस्कस कर चुके हैं, ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट हम डिस्कस कर चुके हैं जिसमें मैंने कंट्रोल के नेचर की बात की है, सैंपलिंग अपने आप में एक अलग चैप्टर है वो मैंने डिस्कस कर लिया है। तो नौ चैप्टर का मैंने आपको ज्ञान दिया है छह घंटे के अंदर, नाइन डिफरेंट चैप्टर्स। तो ऑडिट ऐसा नहीं है सब्जेक्ट ही मैं आपको डेफिनेशन से स्टार्ट करूं, पहली ही डेफिनेशन में देखना, कल जब मैं रीड करूंगा मैं रुक जाऊंगा और वापस मुझे किसी दूसरे चैप्टर में जाना पड़ेगा एक तीन घंटे के डिस्कशन के लिए। तो प्लीज जरूर बताइएगा सेशन कैसा लगा आप लोगों को। सर कैसे बताएं, आप डेफिनेटली क्लास में मुझे बता सकते हैं या यूट्यूब पे ये लाइव चल रहा है session, please spare your 15 to 20 seconds और आपको जो भी आपका फीडबैक है उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। और जितने भी फेस टू फेस में बैठे हैं आप भी उस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। सर लाइक क्यों करना है, मेरे को पैसे मिलते हैं उस चीज के। बेसिकली लाइक इसलिए करना है, आप लोग मुझसे ज्यादा ऑटोमेशन समझते हो, आप लोग मुझसे ज्यादा बेटर मैं मानता हूं एल्गोरिदम समझते हो। आज के दिन जो यूट्यूब है उस पे अगर यूजर वीडियो को लाइक करता है तो यूट्यूब को लगता है कि ये वीडियो कुछ यूजफुल वीडियो है and candidate same like you. बेटा एआई का जमाना है, आप जिन वीडियोस को देखते हो ना, एक दूसरा सीए स्टूडेंट भी उसी को देखता होगा, तो यूट्यूब वो वीडियो उस यूजर को रिकमेंड करता है, रिकमेंडेशन में जाता है, तो वो बाकी सीए स्टूडेंट तक भी पहुंच जाएगा, जिससे हमारा धंधा और बढ़ेगा। तो प्लीज वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। कोई क्वेरी है तो पूछो। लाइव वालों मैं आपकी क्वेरी का भी इंतजार कर रहा हूं, और लाइव स्टूडेंट लाइव चैट के साथ साथ कमेंट सेक्शन में भी जरूर बताइएगा। मिलेंगे दोबारा से, thank you. सभी स्टूडेंट क्वेरी फुल स्क्रीन ले आना भाई। ये दोनों नोट्स आज मैं Telegram पे डालूंगा, हैंड रिटन नोट्स। एक चीज देख लो यारो, परेशान होते हैं बच्चे, इस चार्ट का एक नंबर दिख रहा है आपको 43, और नाम क्या है, फ्लो ऑफ। आप एक Telegram चैनल है CA inter audit notes by CA Kapil Goyal, अभी भी आप देख लो। मैं एक काम करता हूं, मेन Telegram चैनल पे उस Telegram का लिंक शेयर करता हूं। मैं आज आपको सारे हैंड रिटन नोट्स एक जगह दिखा देता हूं, हालांकि आपके Google ड्राइव पे भी मिलेंगे, लेकिन फिर भी ये मैंने लिंक को किया कॉपी और ये मैंने आपके मेन Telegram पे इस लिंक को कर दिया पेस्ट। और जो भी स्टूडेंट क्लासेस लेना चाह रहा है, आप डोमिनोज के ऊपर लक्ष्मी नगर में जाकर क्लासेस लीजिएगा, you will definitely get get a surprise gift और एडिशनल डिस्काउंट। ये मेरा वादा है, जितने भी स्टूडेंट ये क्लासेस देख रहे हैं। फेस टू फेस के ऊपर ही अप्लाई नहीं होता है। बेटा इस लिंक पे क्लिक करो जो Telegram पे अभी आया है, मैं दिखा देता हूं साथ साथ नोट्स। आ गया, Telegram पे हो, उस पे लिंक पे क्लिक करो और सबसे ऊपर चले जाओ।
आपको सीरीज से मेरे हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे वन से लेके। आज हमने कौन सा चार्ट डिस्कस किया है? 43 नंबर। तो मैं नीचे आ जाता हूं 43 नंबर पे। 43, 43 ये रहा, मुझे मिल गया। आप लोगों को मिला? मिल गया सबको? Google Drive, pen drive, live. Google Drive का लिंक बेटा जब यूट्यूब सेशन बंद होंगे उसके बाद आएगा। चलो जी, कोई क्वेरी नहीं है, कोई क्वेरी नहीं है बेटा। चलो जी guys, bye bye, take care, keep enjoying Audit with Kapil. जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले लेक्चर के अंदर। एंजॉय करते रहिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा, क्योंकि बिना पढ़ाई किए हुए या बिना मेहनत किए हुए इस जीवन में कुछ नहीं मिलेगा। तो मौज मस्ती बहुत जरूरी है, लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है कि आप सही टाइम पर सही डिसीजन मेकिंग करें। ऐसा ना कीजिएगा कभी भी कि जब आपका पढ़ाई का टाइम है, जब आपका कोर टाइम है, जिस पॉइंट ऑफ टाइम पे आपको सबसे ज्यादा मेहनत करनी है, उसी पॉइंट ऑफ टाइम पे आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं किसी भी चीज में। This should be avoided and you should focus on the studies and only on the CA examination. नाम के साथ सीए लगाना आपका मेरे हिसाब से सबसे प्राइम ऑब्जेक्टिव और सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होना चाहिए, क्योंकि वही आपको जिंदगी में सब कुछ प्रोवाइड करेगा बेटा। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि सीए के साथ किसी भी दूसरी चीज को मत रखना। हमेशा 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 CA should be your priority and definitely this will change your life. इसी के साथ सभी बच्चों को जो रिकॉर्डेड में देख रहे हैं, bye, take care, keep enjoying Audit with Kapil. जय हिंद दोस्तों।